हेलो, नमस्ते, नमस्कार doctors, most welcome in Utkarsh classes. सबका हार्दिक स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं टैक्सोनॉमी की। क्या टैक्सोनॉमी की बात कर रहे हैं? यानी living world, biological classification, plant kingdom और एनिमल किंगडम। बड़े बड़े चैप्टर है जिनसे सबको डर लगता है, पर ज़्यादातर इस बार भी ये देखो एनिमल किंगडम इस बार वेटेज बहुत ज़्यादा। मैं फिर कह रहा हूँ जूलॉजी पार्ट में चैप्टर कम है तो वेटेज ज़्यादा रहेगा। प्लांट किंगडम के सेगमेंट ज़्यादा होते हैं तो लगभग इसमें तीन चार क्वेश्चन तो रहता ही है, और एनिमल किंगडम में भी तीन चार का क्वेश्चन है, लगभग दस बारह क्वेश्चन ये टैक्सोनॉमी लेकर जाएगी, राइट। चलिए शुरू करते हैं टैक्सोनॉमी का सफर। तो देखिए टैक्सोनॉमी में सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे लिविंग वर्ल्ड के बारे में। अगर बच्चों हम बात करते हैं लिविंग वर्ल्ड में जो क्वेश्चन बनता है, एक तो नॉमेनक्लेचर, नामकरण से एक क्वेश्चन बनता है, दूसरा क्वेश्चन टेबल से बनता है, तीसरा क्वेश्चन या टैक्सोनॉमिक एड जो साधन है वर्गीकी के वहां से बनता है। तीन सवाल ही बनते हैं और यही आए हैं और यही आते हैं। अगर हम बात करते हैं इसमें जो पहला क्वेश्चन बनेगा वो क्या है भाई, इसके अंदर नामकरण से पूछा जाएगा। क्या नामकरण से पूछा जाएगा? तो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं जो बनेगा नॉमेनक्लेचर से। जी हाँ, पहला प्रश्न बनेगा इस चैप्टर से, वो बनता है नामकरण से। क्या नामकरण से बनेगा? अगर नामकरण की बात करते हैं तो ये नियम देने के लिए हम बात करते हैं, देखो आईसीबीएन होता है, आईसीजेडएन होता है। तो नामकरण के लिए हम बात करते हैं, यहां पर आईसीबीएन को फॉलो किया जाता है और आईसीजेडएन को फॉलो किया जाता है। International code of botanical nomenclature और international code of zoological nomenclature, ये प्लांट के नाम देती और ये जंतुओं के नाम देने वाली संस्था है, ठीक है। तो ये बात करेंगे आईसीबीएन और आईसीजेडएन। सेकेंड नॉमेनक्लेचर में जो प्रश्न बनता है बच्चों वो ध्यान रखना, इसके अंदर जो फॉलो किया जाता है वो है बाइनोमियल सिस्टम को। क्या? बाइनोमियल सिस्टम को। और इस बाइनोमियल सिस्टम को देने वाला साइंटिस्ट था लीनियस। कौन था? लीनियस। कौन था? लीनियस। याद रखिएगा लीनियस का नाम। और जब नाम लीनियस का चला है, जब नाम लीनियस का चला है तो फादर ऑफ बाइनोमियल सिस्टम, द्विनामी पत्ती का जनक, father of two kingdom, father of taxonomy. याद रखिएगा जो लीनियस है वो तीनों के फादर की बात करते हैं, ठीक है ना। ये लीनियस है जिसको हम कहते हैं इसको टैक्सोनॉमी का फादर। जी हाँ, टैक्सोनॉमी का फादर भी कहते हैं, जिसे टू किंगडम का फादर भी कहते हैं। क्या? दो जगत, प्लांटी और एनिमेलिया देने वाला यही वैज्ञानिक था। टैक्सोनॉमी शब्द कैंडोले ने दिया था, पर पिता के रूप में हम किसको? लीनियस को जानते हैं। बाइनोमियल सिस्टम भी इसी ने दिया था। और ये अब हम बात करेंगे नियम की। जी हाँ, नियम की, जो एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो नियम क्या कहते हैं? जैसे मैं मैंजीफेरा इंडिका की बात करूंगा क्योंकि सबसे कॉमन नाम है मैंजीफेरा इंडिका, और इसको नाम दिया था भाई लीनियस ने दिया था। तो वैज्ञानिक नाम क्या कहते हैं, साइंटिफिक नाम का जो नियम है वो है कि इसमें जो पहला वर्ड है वो जीनस होता है, दूसरा जो होता है वो स्पीसीज होता है। याद रखिएगा, पहला जो होता है वो जीनस होता है, वंश होता है, दूसरा जो होता है वो स्पीसीज का आता है या स्पीसीज एपिथेट, स्पेसिफिक एपिथेट भी कहते हैं, जाति का आता है। ये लीनियस साइंटिस्ट का नाम है जो शॉर्टकट में लिखा जाता है, इसे अंडरलाइन नहीं करते हैं। तो न, जो नियम है, पहला पहला जीनस आएगा, फिर स्पीसीज आएगा, वंश और जाति। यहां देखिए पहला जो लेटर है वो कैपिटल होगा, दिख रहा है आपको, एम बड़ा होता है, आई छोटा होता है, फिर साइंटिस्ट का नाम आता है। और साइंटिस्ट की बात करते हैं उसे अंडरलाइन नहीं किया जाएगा। वैज्ञानिक नाम को अंडरलाइन करते हैं, अगर प्रिंट होगा तो इसे इटैलिक लिखा जाएगा। याद रखना, अगर हैंड रिटन होगा, हाथ से लिखेंगे तो अंडरलाइन करेंगे, प्रिंट होगा तो उसे इटैलिक या तिरछा लिखा जाएगा। ठीक है, ये जो ncert में दे रखा वो याद रखें। और लैटिन भाषा का उपयोग किया जाता है, ग्रीक भाषा का उपयोग किया जाता है क्योंकि ये मृत भाषा है। जी हाँ, मृत भाषा है। ठीक है, और अगर बाउंसर क्वेश्चन पूछा जाए, अगर बाउंसर क्वेश्चन पूछा जाए तो फिर क्या होगा, आपको ध्यान रखना है। चलिए, टोटोनिम्स क्या होता है, क्वेश्चन आएगा, टोटोनिम्स क्या होता है। टोटोनिम्स के अंदर हम बात करते हैं इसके अंदर, ठीक है ना, सेम नाम की, जैसे रेटस रेटस, क्या भाई रेटस रेटस की बात करते हैं, चूहे का जो नाम है रेटस रेटस है। ठीक है, मछली कतला कतला की बात करूं, नाजा नाजा की बात करूं, क्या है ना, कोबरा का नाम नाजा नाजा। तो ये दो एग्जाम्पल जो मैंने लिखे हैं यहां पर, है ना, ये कोबरा का नाम है, ये चूहे का नाम है, पर ये नाम केवल ICZN के हिसाब से वैलिड है, ICBN के हिसाब से वैलिड नहीं है। तो आप देख सकते हैं जब जीनस और जो स्पीसीज है दोनों समान होने चाहिए, जब दोनों के नाम समान हो, वंश और जाति के, इसे टोटोनिम्स कहा जाता है। और ये नाम केवल, ये नाम केवल ICZN के द्वारा ही वैलिड होते हैं, है ना। तो कौन वैलिड है भाई, ICZN के हिसाब से ही वैलिड होंगे, ICBN ऐसे नामों को वैलिड नहीं मानता है। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको ध्यान रखना है, जो ncert में दे रखा है। चलिए आगे बात करते हैं, इसके अंदर जो दूसरा प्रश्न बनेगा इसके अंदर, जी हाँ, जो दूसरा प्रश्न बनेगा बच्चों, जो आपको ध्यान रखना है, हायरार्की सिस्टम, पदानुक्रम पर सवाल बनता है। Species, genus, family, order, class, division, kingdom. तो आप देख सकते हैं इसके अंदर जो क्रम देखिए, ये अवरोही भी हो सकता है, आरोही भी हो सकता है, डिसेंडिंग या असेंडिंग दोनों हो सकता है। इसमें से जो टैक्सोनॉमिक कैटेगरी कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, वर्गीकरण की श्रेणियों की बात कर सकते हैं, जिसमें सबसे छोटी जाति होती है, स्पीसीज होती है। ठीक है, याद रखना जॉन रे ने इसके बारे में बताया था।
अगर बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट की बात करते हैं तो रॉबर्ट मायर का नाम जाता है। अगर स्पीसीज कॉन्सेप्ट की बात करता हूं तो जॉन रे का नाम याद रखना, और जाति को परिभाषित किसने किया था तो रॉबर्ट मायर का नाम याद रखना, ठीक है। स्पीसीज की अगर बात चलिए तो NEET का एक क्वेश्चन था, रॉबर्ट मे के अनुसार 1.7 से 1.8 मिलियन जातियां उपलब्ध है धरती पर। ये NEET में आया हुआ प्रश्न है, 2020 में ही आया था, ठीक है। अब देखिए जाति, वंश, कुल, गण, वर्ग, प्रभाग और जगत की बात की जा रही है। अच्छा सवाल क्या है भाई, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसके पीछे क्या चीज लगती है, किंगडम के पीछे कुछ भी नहीं लगता, इसे प्लांट किंगडम दे रखा है ये, ठीक है ना। जैसे प्लांट किंगडम की ही बात कर रहे हैं अपन इसमें, तो डिवीजन के अंदर देखिए स्पर्मेटोफाइटा, फाइटा पीछे लगता है। क्लास की बात करते हैं पीछे ऑप्सिडा लग सकता है, फाइसी लग सकता है, ए लग सकता है। जैसे ब्रायोप्सिडा, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, रोडोफाइसी, जैसे डाइकोटिलिडनी, मोनोकोटिलिडनी, ए ही लग सकता है। तो याद रखना सवाल पूछा जा सकता है, क्लास के पीछे ऑप्सिडा, फाइसी, ए ही लगते हैं, और ऑर्डर या गण के पीछे एल्स लगता है, और फैमिली के पीछे एसी लगती है। क्या भाई, एसी लगती है, और जीनस के पीछे कुछ नहीं लगता है, ध्यान रखिएगा। तो ये अच्छा सवाल है, इसे गण कहेंगे, बाकी तो आपको पता ही है, है ना, ये वर्ग है। और अगर हम बात करते हैं एनिमल्स के लिए, अगर एनिमल्स के लिए बात करते हैं तो यहां पर क्या आ जाएगा, फाइलम वर्ड आता है। क्या, फाइलम, जिसे कहते हैं संघ, ये जंतुओं के लिए होता है, ध्यान रखना। ये हम बात करते हैं किसके लिए है, एनिमल्स के लिए होगा। बस छोटी सी चीज याद रखना। और हर पद, एक छोटा सा पद कुछ भी ले लो, चाहे फैमिली ले लो चाहे क्लास ले लो, उसे टैक्सोन कहा जाएगा। क्या, जिसे टैक्सोन कहा जाएगा, याद रखना। कोई भी एक रैंक होगी उसे टैक्सोन कहा जाएगा, याद रखना। किसी भी पद को, एक रैंक को, एक कैटेगरी को हम टैक्सोन कहेंगे। ये हायरार्की सिस्टम या पदानुक्रम कहलाता है, जहां से प्रश्न बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और ncert की एक टेबल दे रखी है भाई, एक ncert की टेबल दे रखी है, वो क्या कहती है, wheat Triticum aestivum, Poaceae, Poales, class Monocotyledonae और डिवीजन एंजियोस्पर्मी प्लांट है। Mango Mangifera indica, Anacardiaceae, Sapindales, Dicotyledonae, angiosperm. तो क्वेश्चन मैच द कॉलम का बन सकता NEET में, क्या इन पे ध्यान रखना, मैंगो का ध्यान रखना। तो मैंगो में याद रखना मैन गो, मैन गो, आदमी भाग जाता, किसको देखकर, एनाकोंडा सांप को देखकर, एनाकोंडा सांप को देखकर आदमी भाग जाता है। मैन गो, आदमी गो हो जाएगा, मैन गो, एनाकोंडा, एनाकार्डिसी, हमें तो याद रखना है, एनाकार्डिसी सांप, सेपेंडेस, मतलब याद हो गया। और देखकर डाइकॉट, और मैंगो डाइकॉट ही होता है, कम से कम एक दो तो याद होना ही चाहिए। हाउस फ्लाई, देखो नाम से मस्का डोमेस्टिका, मसीडी, आराम से याद होगा, है ना। डिप्टेरा तो पता ही है, बायोटेक में पढ़ते हैं सब। इंसेक्ट है, कोई नई चीज नहीं है, आर्थ्रोपोडा का मेंबर है। होमोसेपियंस, होमिनिडी मैच कर रहा है वैसे भी, प्राइमेट्स, मैमेलिया, कॉर्डेटा। तो ये चीजें ध्यान रखनी जो ncert में टेबल है, मैच द कॉलम में क्वेश्चन बन सकता है। इसके अलावा जो ncert कहती है कुछ चीजें हैं जो एक्स्ट्रा में आपको याद रखनी है। जैसे अगर मैं बात करता हूं एक चीज, can dog feel cat, क्या डॉग कैट को फील कर सकते हैं? क्या याद रखेंगे? कैनिस किसका नाम है? डॉग का। फील से याद रखना फेलिस किसका नाम है? कैट का। ठीक है, इसी से आप चुरा सकते हैं कैनेडी, क्या चुरा सकते हैं? कैनेडी। ठीक है, इससे क्या चुरा सकते हैं? फेलिडी। क्या चुरा सकते हैं? फेलिडी। ये फैमिली हो गई भाई, कार्निवोरा ऑर्डर के अंदर आएंगे सब। ठीक है, तो आप कह सकते हैं ये कैनिस है, कैनेडी बन गया, और यहां हम बात करते हैं फेलिडी बन गया। तो याद रखना बिल्लियों का परिवार जो है इसमें ध्यान रखना फेलिडी से है, और डॉग, वुल्फ, भेड़िया सब कैनेडी से आते हैं, ncert में दे रखा है, ध्यान रखिएगा इसके अंदर। सही है, तो ये चीजें, डॉग का नाम कैनिस है, कैट का फेलिस है, फेलिडी से ताल्लुक रखते हैं, ये कैनेडी के अंदर आते हैं, कंफ्यूज मत होना, इसलिए मैंने चीज लिखवाई है। ठीक है, इसके अलावा ncert की और खूबसूरत लाइन जो है वो याद रखिएगा, इसके अंदर पॉलीमोनियल्स दे रखा है। क्या पॉलीमोनियल्स एक ऑर्डर दे रखा है जिसमें कॉन्वॉल्वुलेसी की बात की जाती है और सोलेनेसी फैमिली की बात की जाती है। देखो पॉलीमोनियल्स, एल्स मतलब ऑर्डर है, उस ऑर्डर के अंदर सोलेनेसी आता है और है ना कॉन्वॉल्वुलेसी शंखपुष्पी परिवार आता है। ये भी एक अच्छा सवाल बनता है ncert का। चलिए आगे बात करते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक और चीज मेरी ध्यान रखना, तो जातियों के अंदर जो है, स्पीसीज के अंदर जो है वो ज्यादा कैरेक्टर मैच करते हैं। जैसे जैसे अपन किंगडम की तरफ जाएंगे वो कैरेक्टर कम मैच होते जाएंगे। ठीक है, जो ncert हर लाइन में ये देखने को मिलती है भाई लाइन। ठीक, टैक्सोनॉमिक एड की बात करते हैं, साधन की बात करेंगे। क्या साधन? ncert इन साधन की बात करती है। चलिए देखते हैं। हर्बेरियम, मैच द कॉलम का ही क्वेश्चन बना neet में। हर्बेरियम, म्यूजियम, बॉटनिकल गार्डन है ना, की, और इसमें फ्लोरा, फोना, मैनुअल, इस तरह का मैच द कॉलम क्वेश्चन बनेगा। हर्बेरियम की बात की जाती है तो हर्बेरियम है क्या? हर्बेरियम एक store house of collected plant specimen है। स्पीसीमैन की बात करते हैं, कोई प्लांट है उसे हमने क्या किया, तोड़ा, दबाया, प्रेस किया, है ना, तोड़ा, सुखाया, दबाया, प्रेस किया और उसकी एक शीट बना देते हैं जिसे हर्बेरियम शीट कहा जाता है। क्या? हर्बेरियम शीट कहा जाता है। तो यही लिखा है store house of collected plant specimen है। की पॉइंट याद रखना, मैच द कॉलम में यही लिखे आएंगे, आपको टिक लगाना होगा। ठीक है, तो लिखिए ड्राई किया, प्रेस किया और है ना प्रिजर्व किया, शीट पर चिपका दिया। हर्बेरियम शीट के अंदर देखो एक क्वेश्चन आ चुका neet में, उसमें डेट लिखी होगी, है ना, स्थान प्ले, है ना, प्लेस लिखा होगा, इंग्लिश नाम, लोकल नाम लिखा होगा, उसका बॉटनिकल नाम लिखा होगा, फैमिली लिखी होगी और किसने उसको कलेक्ट किया उसका नाम भी लिखा होगा, पर पादप की ऊंचाई के बारे में कोई जानकारी नहीं होगी। ये neet में सवाल बन चुका है। ठीक है, सारी जानकारियां होगी। ठीक, और इसका जो यूज होता है वो रेफरेंस के लिए किया जाता है। भाई क्या रेफरेंस या संदर्भ के लिए किया जाएगा। म्यूजियम की बात करते हैं तो सिंपल सी बात है, कलेक्शन ऑफ प्रिजर्व प्लांट और एनिमल्स होते हैं, पर वो नॉन लिविंग होंगे, लिविंग नहीं होते हैं, राइट। तो याद रखना म्यूजियम के अंदर जो है प्लांट और एनिमल्स स्पेसिमेन को रखा जाएगा, रेफरेंस का काम करेंगे, ठीक है भाई। तो ये टेक्निकल चीजें याद रखना बेटा। हर्बेरियम को हिंदी में हर्बेरियम ही कहेंगे, सही है। तो ये चीजें याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए इसमें बॉटनिकल गार्डन क्या होता है। सिंपल, जो जीवित पादपों का संग्रहण होता है। क्या जीवित पादपों का संग्रहण होता है? कलेक्शन ऑफ लिविंग प्लांट। क्या कलेक्शन ऑफ लिविंग प्लांट है? इसको भी रेफरेंस के लिए यूज किया जाता है, याद रखना। अब ncert क्या कहती है? Botanical garden Kew England. Question आ सकता है, सबसे बड़ा जो बॉटनिकल गार्डन है क्यू इंग्लैंड में है। और इंडिया की बात करते हैं, Indian botanical garden Howrah Kolkata के अंदर है। National botanical research institute Lucknow India के अंदर है। देखिए एनबीआरआई है ना, इसे शॉर्टकट में कहते हैं एनबीआरआई, याद रखना है ना, कंफ्यूज कर सकते हैं। नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात करूंगा तो वो लखनऊ में है, और इंडियन बॉटनिकल गार्डन की बात करेंगे वो हावड़ा इंडिया में है, याद रखिएगा। फिर हम बात करते हैं की कुंजी की बात करते हैं भाई, क्या कुंजी की बात करते हैं, याद रखिएगा बेटा, ठीक है ना, बिल्कुल। तो कुंजी क्या होती है? कुंजी की अगर बात करते हैं इसके अंदर, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि आइडेंटिफिकेशन किया जाता है प्लांट और एनिमल्स के बारे में, समानताओं विषमताओं के आधार पर किया जाता है, क्या सिमिलर है क्या डिसिमिलर है। जैसे अगर हम बात करते हैं कुछ चीजें देखी जाती है सिमिलर है और ये डिसिमिलर है, और उनको एक हम बात करते हैं जोड़े में लेते हैं, है ना, पेयर फॉर्म में लिया जाता है। तो ध्यान रखना, अच्छी चीज लिखिए, कॉन्ट्रास्टिंग करेक्टर, विपर्यासी गुणों का उपयोग किया जाएगा और इनको जोड़ों को क्या कहते हैं, कपलेट कहा जाता है। की पॉइंट याद रखना है, की के अंदर जो है विपर्यासी जोड़े लिए जाते हैं, है ना, ऑपोजिट पेयर लिए जाते हैं जिन्हें कपलेट कहते हैं, ठीक है। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि यहां पर एक को सिलेक्ट करेंगे दूसरे को रिजेक्ट किया जाएगा, और हर स्टेटमेंट को, हर कथन को लीड कहा जाता है, मार्गदर्शन कहा जाता है। क्या मार्गदर्शन कहा जाता है, याद रखिएगा, लीड कहा जाता है। की पॉइंट याद रखना है, की के अंदर जो भी करेक्टर है तो सिमिलर और डिसिमिलर के हिसाब से उनको अलग-अलग करेंगे, जोड़े में लेंगे, कपलेट कहेंगे, हर कथन हर स्टेटमेंट को लीड कहा जाएगा। ये एक एनालिटिकल डिवाइस है, ठीक है, और हर अलग-अलग क्लास के लिए, फैमिली के लिए अलग-अलग बनाई जाती है, ठीक है भाई। ncert की लाइनें याद रखनी होगी, फैमिली के लिए, वंश के लिए, जाति के लिए, सबके लिए अलग-अलग बनाई जाती है, क्योंकि विश्लेषणात्मक प्रकृति की होती है, एनालिटिकल नेचर की होती है। लास्ट चीज चैप्टर की, फ्लोरा, फ्लोरा का मतलब क्या होता है? सिंपल सा याद रखना, प्लांट, दिमाग में प्लांट आना चाहिए, है ना। प्लांट का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, वितरण होता है, तो फ्लोरा कहलाता है। अगर इसके भाई की बात करते हैं, इसका भाई कौन हो गया? फोना। क्या हो गया? फोना। फोना किससे रिलेटेड होगा बेटा? रिलेटेड टू एनिमल। क्या भाई? जंतुओं से संबंधित होगा तो उसे फोना कहेंगे, और पादपों से संबंधित होगा तो फ्लोरा कहा जाएगा। देखो ये छोटी-छोटी चीजें बहुत कंफ्यूज करती है। मैनुअल का मतलब है description of the plant in given area. किसी भी एक एरिया के अंदर हम बात करते हैं, कोई भी हो सकता है, चाहे जाति हो चाहे वंश हो, उसके बारे में जानकारी होगी तो मैनुअल कहा जाएगा। अगर किसी एक टैक्सोन की बात करेंगे, ध्यान रखना की पॉइंट, अगर एक टैक्सोन की जानकारी की बात की जाएगी तो मोनोग्राफ होगा, किसी एक टैक्सोन की बात की जाएगी तो मोनोग्राफ कहेंगे, और अगर किसी एरिया के अंदर कोई भी हो सकता है तो मैनुअल कहा जाएगा। और कैटलॉग तो क्या है, जो हम रेस्टोरेंट में जाते हैं सारी सूची होती है, अल्फाबेटिकल याद रखना, अल्फाबेटिकल अरेंजमेंट है जातियों का, सूची होती है जिसे कैटलॉग कहा जाएगा। तो ये चैप्टर है, बहुत ही इजी चैप्टर है, इस तरह के क्वेश्चन हैं वो यहां से पूछे जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चैप्टर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। भाई क्या भाई बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन? बेटा देखो इंग्लिश टर्म से फिर हिंदी में बोल देता हूं, है ना, काफी बच्चों को होगा क्योंकि हिंदी लिखेंगे तो इंग्लिश वाले समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि बाई लैंग्वेज चल रहा है, तो मैं बोल हिंदी में लूंगा, ठीक है, थोड़ा सा है ना हेल्प कीजिए आप भी। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन अब दूसरा बड़ा टॉपिक है, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगस और वायरस, मेन ये टॉपिक है, क्योंकि प्लांट किंगडम अलग हो जाता है, एनिमल किंगडम अलग हो जाता है। तो यहां अगर बात करते हैं क्वेश्चन की, तो जो पहला क्वेश्चन बनता है वो विटेकर क्लासिफिकेशन पे बनता है। क्या? विटेकर क्लासिफिकेशन पे बनता है। अगर हम बात करते हैं इस है ना क्लासिफिकेशन सिस्टम के अंदर, तो आप देख सकते हैं इसमें टू किंगडम, टू किंगडम लीनियस ने दिया था। किसने दिया था? लीनियस ने दिया था, है ना, प्लांटी और एनिमेलिया। फिर हम बात करते हैं थ्री किंगडम, थ्री किंगडम के अंदर बात करते हैं कौन आता है थ्री किंगडम में? हैकल। कौन आता है? हैकल। प्रोटिस्टा के बारे में बताया था, है ना, हैकल। फिर हम बात करते हैं फोर किंगडम, जिसमें कॉपलैंड आता है। क्या आता है? कॉपलैंड, मोनेरा के बारे में। फिर हम बात करते हैं फाइव किंगडम, और फाइव किंगडम है ना Whittaker, R H Whittaker. Six kingdom Carl Woese आया था, पर नहीं पूछा जाएगा, कार्ल वूज। थ्री डोमेन दिया था इसने। क्या? थ्री डोमेन, आर्किया, यूकेरिया, बैक्टीरिया की बात करते हैं, थ्री डोमेन, सिक्स किंगडम भी कहते हैं, थ्री डोमेन भी कहते हैं। तो ये चीजें याद रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो फाइव किंगडम विटेकर का है। क्या? फाइव किंगडम विटेकर की बात करेंगे जो एग्जाम में पूछा जाएगा। चलिए अगर हम बात करते हैं इसमें फाइव किंगडम विटेकर की, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो neet में बन चुका है। फाइव किंगडम यानी विटेकर के क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, 1969 में आया था।
Monera, Protista, fungus, Plantae, Animalia के बारे में है। क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है, ये वर्गीकरण किस पर आधारित है, क्या किस पर आधारित है, ठीक है भाई। सेल स्ट्रक्चर, कोशिका संरचना पर, थैलस ऑर्गेनाइजेशन, थैलस संगठन पर, है ना, न्यूट्रिशन, पोषण के आधार पर, रिप्रोडक्शन और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इन बात करते हैं इन चीजों पर ये क्या था, आधारित था, याद रखिएगा। तो जो ncert की लाइन है वो आपको याद रखनी है, ठीक है, और डिपेंड करेगा ऑप्शन पे कैसा ऑप्शन दे रखा है, क्लियर। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन बनता है जहां से सवाल पूछा जा चुका है, किस पर आधारित है, किस पर आधारित है, ठीक है। और इस चीज को हम चार्ट में पढ़ते हैं, जो ncert का चार्ट दे रखा है इस पर हम बात करते हैं। अगर बात करते हैं इसमें Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia की, सवाल देखिए टेबल से क्या पूछा जाएगा। अगर बात करते हैं कोशिका के प्रकार की तो देखिए प्रोकैरियोट्स है, बाकी सारे यूकैरियोट्स है। तो पहला सवाल बन गया आपका, कौन प्रोकैरियोट्स होते हैं? मोनेरा। कौन प्रोकैरियोट्स होते हैं? मोनेरा। पहला सवाल बस ये, आपको बस इतना याद रखना है कि क्वेश्चन क्या बनेगा, क्या क्वेश्चन क्या बनेगा, ठीक है। कोशिका भित्ति की सेल वॉल की बात कर रहे हैं, नॉन सेलुलर, पॉलीसेकेराइड और अमीनो एसिड। याद कीजिए बैक्टीरिया के अंदर जो है वो पेप्टिडोग्लाइकेन होता है, म्यूकोपेप्टाइड जिसे कहते हैं, अमीनो एसिड भी साथ में होता है, ठीक है। तो पॉलीसेकेराइड प्लस अमीनो एसिड लिखा है, ठीक है भाई। तो यहां बात करते हैं पेप्टिडोग्लाइकेन की होगी, प्रोटिस्टा के अंदर कुछ में प्रेजेंट होगी, देखेंगे आगे। फंगस के अंदर विदाउट सेलुलोज काइटिन होता है, क्या है लिख सकते हैं, काइटिन और पॉलीसेकेराइड की बनी होती है। प्लांट के अंदर सेलुलोज होता है और यहां तो एब्सेंट है, तो ये क्वेश्चन बन सकता है सेल वॉल पर। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, केंद्रक झिल्ली की बात करते हैं, अच्छा सवाल, एब्सेंट, बाकी सब में प्रेजेंट है। तो किसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है? मोनेरा के अंदर, बैक्टीरिया के अंदर केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती है, याद रखना, क्योंकि उसमें न्यूक्लियोइड होता है। क्या? क्योंकि वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस होता ही नहीं है, केंद्रक विकसित नहीं होता है प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर, केंद्रक झिल्ली का अभाव होता है, याद रखना। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन देखिए, इसमें शरीर का संगठन, कोशिकीय, सेलुलर, सेलुलर, मल्टीसेलुलर, टिश्यू और टिश्यू ऑर्गन है। उसके बाद देखिए इसमें न्यूट्रिशन की बात करें, ऑटोट्रॉफ है, है ना, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, हेटरोट्रॉफ विषमपोषी हो सकते हैं, सब प्रकार का देखने को मिलता है मोनेरा में, है ना। ऑटोट्रॉफ भी हो सकते हैं, हेटरोट्रॉफ भी हो सकते हैं, स्वपोषी, विषमपोषी, सब तरह के, पैरासाइट फॉर्म में हर तरह, सेप्रोफाइट यानी हम कैसे मृतोपजीवी, है ना, मरी सड़ी गली चीजों पर निर्भर करते हैं, हर तरह का न्यूट्रिशन मोनेरा। इसलिए कहते हैं मेटाबॉलिज्म के आधार पर मोनेरा सबसे वास्ट है, सबसे विस्तृत है, फैले हुए, ठीक है।
प्रोटिस्टा की बात करते हैं, ऑटोट्रॉफ फोटोसिंथेटिक है और ये भी हेटेरोट्रॉफ विषमपोषी हो सकते हैं। ध्यान रखना, आगे देखेंगे कौन कौन होगा। फंगस केवल केवल हेटेरोट्रॉफ होंगे, ध्यान रखना विषमपोषी होंगे। और ये प्लांट तो ऑटोट्रॉफ और ये हमेशा हेटेरोट्रॉफ्स ही होंगे। होलोजोइक का मतलब कंप्लीट, हर तरह का खाना खा सकते हैं भाई ये, ठीक है। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन जो मैं कहूंगा, देखो यहां से चुराओ चीजों को, बहुत इंपॉर्टेंट है। यूकैरियोटिक है, क्या है ये? यूकैरियोट्स की बात करते हैं, ठीक है। तो ये जो बात करते हैं यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स है, देखो यूनिसेलुलर यूनिसेलुलर है, तो ये प्रोटिस्टा के मेंबर यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स होते हैं। अच्छा क्वेश्चन बनता है, क्या यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स होते हैं, ये यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट्स होते हैं। तो ये क्वेश्चन बनेंगे यहां पर। आगे बढ़ते हैं मोनेरा की तरफ, और जो ncert में दे रखा है बैक्टीरिया की स्ट्रक्चर पे जो क्वेश्चन है भाई, कॉकस गोलू गोलू बैक्टीरिया है, गोलाकार दिख रहा है आपको, राउंड शेप बैक्टीरिया, ठीक है। बेसिलस जो दिख रहे हैं रोड शेप है ना, छड़ाकार के जो हम बात कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद देखो स्पाइरिलम की बात करते हैं, जो दिख रहे हैं आपको सर्पिलाकार, स्पाइरल फॉर्म में, क्या है स्पाइरल फॉर्म में, यानी सर्पिलाकार। और विब्रियो की बात करते हैं कोमा शेप में होते हैं। कैसे होते हैं ये? कोमा शेप होता है, यानी विब्रियो कॉलेरी हैजा जो फैलाता है। तो ये ncert के अंदर आ सकता है, मैच द कॉलम में क्वेश्चन बनेगा, इजी बनेगा, है ना। कॉकस को राउंड शेप, गोलू गोलू, बेसिलस रोड शेप, छड़ाकार, ये स्पाइरल फॉर्म में है, ठीक है ना, सर्पिलाकार, और ये कोमा आकार के होते हैं। अब जो पहला क्वेश्चन बनता है यहां पर आर्की बैक्टीरिया से काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया। जी हाँ, मोनेरा के अंदर देखो हर सेगमेंट से क्वेश्चन चुराया जाएगा, ठीक है ना। मोनेरा के अंदर जो पहला प्रश्न बनता है वो आर्की बैक्टीरिया से बनता है। आर्की बैक्टीरिया का मतलब जो बहुत पुराने प्रकार के बैक्टीरिया है। अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन क्या बनेगा, तो क्वेश्चन मेरे ध्यान रखना हेलोफाइल्स, हेलोफाइल्स, ठीक है। जो दूसरी बात करते हैं थर्मोएसिडोफाइल, और तीसरी जो बात करते हैं इसमें मिथेनोजन। तीन कैटेगरी है भाई, क्या तीन कैटेगरी से सवाल, और मिथेनोजन तो फेवरेट क्वेश्चन होता है neet का। हेलोफाइल का मतलब क्या होता है, जो सॉल्ट एरिया के अंदर भाई, क्या सॉल्ट एरिया के अंदर तो लवणीय जल के अंदर रहते हैं उन्हें हेलोफाइल्स कहा जाता है। जो गर्म पानी के झरनों में रहते हैं थर्मोएसिडोफाइल कहते हैं। जी हाँ, थर्मोएसिडोफाइल जो दो पीएच तक और गर्म पानी के झरनों में मिलेंगे, हॉट स्ट्रीम में मिलेंगे, थर्मोएसिडोफाइल कहेंगे। और जो मिथेनोजन है वो कहां मिलते हैं भाई, मार्शी एरिया में, दलदली एरिया में, मवेशियों कैटल के स्टमक में मिलते हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि ध्यान रखना मार्शी एरिया में कौन मिलता है, मार्शी यानी दलदली क्षेत्रों में कौन मिलता है, मिथेनोजन मिलता है। और जो मवेशियों कैटल के स्टमक में कौन मिलता है, मिथेनोजन मिलता है। एन एरोबिक होता है, गोबर गैस या बायोगैस के प्रोडक्शन में मीथेन गैस के उत्पादन में इसकी भूमिका रहती है। ये नीचे लाइन दे रखी है, बहुत प्यारी लाइन है भाई, मीथेन गैस के प्रोडक्शन के अंदर इनकी भूमिका रहेगी मिथेनोजन की। फेवरेट क्वेश्चन होगा, मैं फिर कह रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। उसके बाद एक जो क्वेश्चन पूछा जाता है, आर्की बैक्टीरिया नॉर्मल बैक्टीरिया से अलग कैसे? जनरल बैक्टीरिया के अंदर जो होता है पेप्टिडोग्लाइकेन होता है, आर्की बैक्टीरिया के अंदर जो होता है वो याद रखना सूडो पेप्टिडोग्लाइकेन होता है। ठीक, कोशिका भित्ति सेल वॉल अलग हटकर होती है। आर्की बैक्टीरिया के अंदर सेल वॉल थोड़ी कठोर होती है, रिजिड होती है, मजबूत होती है। ये चीज ncert में लिखी है, सेल वॉल कोशिका भित्ति के आधार पर अलग होते हैं। ठीक है, दूसरी बात, आर्की बैक्टीरिया के अंदर जो सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है, वो ब्रांच होती है, शाखित होती है। हम हमारी बात करें, बैक्टीरिया की बात करें, एस्टर बंध होते हैं हमारे अंदर, एस्टर बॉन्ड पाए जाते हैं, जबकि आर्की बैक्टीरिया के अंदर ध्यान रखना फॉस्फोलिपिड की सिंगल लेयर होती है और उसमें ईथर बॉन्ड होते हैं और ईथर मजबूत होता है, स्ट्रांग होता है। यही कारण है कि आर्की बैक्टीरिया विषम परिस्थितियों में एक्सट्रीम कंडीशन के अंदर सर्वाइव कर सकते हैं। चलिए अब जो बात करेंगे you bacteria की, ncert क्या कहती है? You bacteria के अंदर साइनोबैक्टीरिया का नाम बड़ा फेमस है। क्या? साइनोबैक्टीरिया, जिसे कॉमन हम लफ्जों में कहते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी। क्या कहते हैं? नील हरित शैवाल। क्या भाई? नील हरित शैवाल कहते हैं। याद रखना, ये एक कोशिकीय हो सकते हैं, कॉलोनी में हो सकते हैं और तंतुमय हो सकते हैं, फिलामेंटस हो सकते हैं। अगर ncert की बात करते हैं, एक डायग्राम दे रखा है, आपने देखा होगा ncert के अंदर एक डायग्राम दे रखा है इस तरह का, और इसके ऊपर हम बात करते हैं इस तरह से, ठीक है ना, जिलेटिनस जो लेयर दे रखी है ये वाली ऐसे, ठीक है ना, तो आप देख सकते हैं नॉस्टॉक एनाबिना का जो एक डायग्राम दे रखा है। क्या नॉस्टॉक की बात करते हैं, और ये जो एक स्पेशल सेल्स होती है, क्या एक स्पेशल सेल्स होती है जिसे ध्यान रखना हेट्रोसिस्ट कहा जाता है। इसी हेट्रोसिस्ट के अंदर नाइट्रोजन स्थिरीकरण, नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है। बहुत प्यारा सवाल पूछा जाता है, इसे हेटेरोसिस्ट कहा जाता है। क्या हेटेरोसिस्ट कहा जाता है, जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण फिक्सेशन में रोल प्ले करती है। तो ध्यान रखना, इसमें मैंने लिख दिया है नॉस्टॉक और एनाबिना बहुत इंपॉर्टेंट है, और हेट्रोसिस्ट पर सवाल पूछा जाएगा। क्या हेट्रोसिस्ट पर सवाल पूछा जाएगा, और ये एल्गल ब्लूम भी बनाते हैं। ध्यान रखना, पानी को गंदा करते हैं, एल्गल ब्लूम, काई छा जाती है पानी में, ये भी दे रखा है। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप में ncert की लाइन बड़ी खूबसूरत है, ये ऑक्सीडाइज करते हैं इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को, किसमें? नाइट्रेट है, नाइट्राइट है, अमोनिया, और, और ध्यान रखना रिलीज एनर्जी है ना एटीपी प्रोडक्शन के अंदर। और ध्यान रखना इनका जो रोल होता है रिसाइकलिंग, यानी मैं कह सकता हूं नाइट्रोजन चक्र में भूमिका है, क्योंकि आपने पढ़ा होगा नाइट्रिफिकेशन, मिनरल न्यूट्रिशन में पढ़ते हैं नाइट्रिफिकेशन, अमोनिया नाइट्राइट है ना, नाइट्राइट फिर नाइट्रेट में बदलती है, नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोसोकॉकस, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोसिस्टिस, ये क्या है? ये कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया है। क्या कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया है जो नाइट्रोजन चक्र के अंदर भूमिका निभाते हैं। यही लाइन ncert की यहां लिखी गई है, याद रखना।
नाइट्रिफिकेशन में किस प्रकार के बैक्टीरिया भाग लेते हैं? कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ, रसायन संश्लेषी स्वपोषी बैक्टीरिया भाग लेते हैं, याद रखना बेटा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए हेट्रोट्रॉपिक बैक्टीरिया की बात कर रहे हैं बेटा, विषमपोषी की बात कर रहे हैं। क्या भाई? विषमपोषी बैक्टीरिया की बात कर रहे हैं। और एनसीईआरटी कहती है सबसे ज्यादा, एनसीईआरटी की लाइनें बड़ी खूबसूरत है भाई, ध्यान रखना। हेट्रोट्रॉपिक का मतलब क्या हो गया? विषमपोषी हो गया, और ये सबसे ज्यादा मोस्ट अबंडेंट है। अगर पूछे प्रकृति में सबसे ज्यादा किस प्रकार के बैक्टीरिया पाए जाएंगे, कौन से पाए जाएंगे? विषमपोषी प्रकार के। क्या? विषमपोषी प्रकार के पाए जाएंगे, हेट्रोट्रॉप प्रकार के पाए जाएंगे। और इनका उपयोग क्या है? दही बनाने वाले बैक्टीरिया लैक्टोबैसिलस कह सकता हूं, एंटीबायोटिक बनाने वाले बैक्टीरिया आ सकते हैं, राइजोबियम की बात कर सकते हैं जो लेग्यूम की जड़ों के अंदर पाई जाते हैं, ठीक है। और एनसीईआरटी के अंदर पता आपने पढ़ा होगा, बैक्टीरिया डिजीज को प्रोड्यूस करते हैं, रोग में पढ़ते हैं, पर अलग हटकर नाम ध्यान रखना सिट्रस कैंकर। बैक्टीरिया से पादपों में कौन सा रोग होता है? सिट्रस कैंकर याद रखना भाई। क्या? सिट्रस कैंकर याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, सिट्रस कैंकर पर सवाल बन सकता है, ठीक है। और लास्ट जो एनसीईआरटी की लाइन है, बैक्टीरिया के अंदर जो होता है वो फीजन होता है। क्या? बाइनरी फीजन होता है, द्विविखंडन याद रखना जनन का सबसे सामान्य विधि है बाइनरी फीजन। क्या? बाइनरी फीजन होता है, द्विविखंडन सबसे कॉमन टाइप माना जाता है। अच्छा सवाल है, मैं फिर कह रहा हूं ये चैप्टर प्योर एनसीईआरटी बेस पूछे जाएंगे, इसलिए मैं लाइनें लेकर आया ताकि ज्यादा फास्ट रिवीजन अपन कर सके, ठीक है। सुनो आप लोग, रिवाइज हो जाएगा। प्रोटिस्टा की बात की जाएगी भाई, क्या? प्रोटिस्टा की बात की जाएगी बेटा, ठीक है ना बेटा। हाइपेंथोडियम प्रकार अभी नहीं पढ़ना है, ये फाइकस में मिलता है बेटा। क्या? हाइपेंथोडियम प्रकार होता है वो फाइकस के अंदर देखने को मिलता है, ठीक। आ जाओ, प्रोटिस्टा की बात की जा रही है तो इसमें अगर बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो ध्यान रखना, ये मेनली एक्वाटिक होते हैं, एनसीईआरटी कहती है। मेनली ये एक्वेटिक होते हैं, जलीय होते हैं, एनसीईआरटी कहती है, समुद्र में ज्यादा देखने को मिलते हैं। ये एक कोशिकीय यूनिसेलुलर है ना यूकैरियोट्स होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। इनमें प्लांट जैसे, एनिमल जैसे, फंगस जैसे करेक्टर मिलते हैं, इसलिए कोई इसकी बाउंड्री नहीं, नो लिमिट नो बाउंड्री है ना, इसकी कोई बाउंड्री नहीं है, एनसीईआरटी कहती है। प्रोटिस्टा के अंदर जो है कुछ कैटेगरी पढ़ेंगे, क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। क्राइसोफाइट्स की अगर हम बात करते हैं, क्राइसोफाइट्स के अंदर ध्यान रखना इसमें प्लैंकटॉन्स आते हैं। क्या आते हैं? प्लैंकटॉन्स आते हैं। प्लैंकटॉन जल धारा के साथ बहते हैं, ठीक है। और इसमें ध्यान रखना बच्चों, डाइटम्स और गोल्डन एल्गी का नाम आता है, दो एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। और डाइटम्स की जहां बात की जाती है तो मेरी बात याद रखना, यहां पर सोप बॉक्स की बात करते हैं। सिलिका की कोशिका भित्ति होती है, साबुनदानी बनाने का काम करती है। तो देखिए डेस्मिड में नहीं मिलेगा, डायटम्स के अंदर जो है सिलिका की सेल वॉल पाई जाएगी, याद रखना, ठीक है। जब इनकी डेथ होती है तो सिलिका डिपॉजिट हो जाता है और ये क्या बनाता है, डाई एटमियस अर्थ बनाता है, और ये थोड़ा कणिकीय प्रकृति का होता है। डाई एटमियस अर्थ डाइटम्स याद रखना, है ना, सिलिका की कोशिका भित्ति याद रखना, सेल वॉल याद रखना। मरेंगे जब ये डाई एटमियस अर्थ बनाएंगे, ये थोड़ा कणिकीय प्रकृति का होगा, इसका उपयोग पॉलिश करने में, फिल्ट्रेशन के अंदर उपयोग किया जाता है। और ncert की लास्ट लाइन बच्चों, ये मुख्य उत्पादक होते हैं, चीफ प्रोड्यूसर इन ओशियन माने जाते हैं, ठीक है, मुख्य उत्पादक माने जाते हैं क्राइसोफाइट्स। चलिए उसके बाद डायनोफ्लेजिलेट्स की बात करते हैं बेटा। बिल्कुल डायनोफ्लेजिलेट्स में ध्यान रखना, नाम में ही है दो फ्लेजिला, क्या दो फ्लेजिला, ये भी फोटोसिंथेसिस करेंगे। यहां ncert कहती है स्टीव सेलुलोज प्लेट, यहां कठोर कोशिका बात करते हैं, सेलुलोज की कठोर प्लेटें बनी होगी, याद रखिएगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट है दो फ्लेजिला है, एक जो होता है इस तरह से, एक होता है ऐसे। अगर हम बात करते हैं इसके अंदर फ्लेजिला के अंदर, तो आप देख सकते हैं इसमें एक जो फ्लेजिला है, ठीक है भाई, इसमें जो हम बात करते हैं एक फ्लेजिला ऐसा, एक फ्लेजिला ऐसा, देखिए एक लंबा होता है, एक अनुप्रस्थ होता है, ये चीज याद रखना। दूसरी चीज सबसे इंपॉर्टेंट जो सवाल पूछा जाता है वो गोनियोलेक्स का है। क्या गोनियोलेक्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा। गोनियोलेक्स की बात करते हैं और इसकी वजह से रेड टाइड्स आते हैं बेटा। क्या आते हैं? रेड टाइड्स की बात की जाएगी, है ना। रेड डाइनोफ्लेजिलेट्स भी कह सकते हैं क्योंकि ये क्या करते हैं, लाल तरंगे उत्पन्न करते हैं, थोड़ा सा पॉइजनस होता है और उसकी वजह से फिश वगैरह उनकी डेथ हो जाती है। तो अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा, गोनियोलेक्स ही याद रखना, इसमें से रेड टाइड्स के लिए जाना जाता है। यूग्लिनॉइड्स की बात की जाती है जिसमें युगलिना आता है। युगलिना फ्रेश वाटर में रहेगा, पड़े हुए पानी में रहता है बच्चों, स्टेगनेंट वाटर में रहता है। खास बात, सेल वॉल नहीं होती है, प्रोटीन की पतली परत होती है, इसे पेलिकल कहा जाता है। क्या ध्यान रखना, लिखा है कि सेल वॉल नहीं होती, instead of cell wall protein की एक लेयर होती है जिसे पेलिकल कहा जाएगा। क्या पेलिकल कहा जाएगा। इसकी वजह से ये थोड़ा लचीला होगा। और ध्यान रखना यहां भी दो फ्लेजिला होते हैं, पर एक छोटा होता है और एक बड़ा होता है, एक छोटा होता है और एक बड़ा होता है। याद रखना मिक्सोट्रॉप न्यूट्रिशन, मिश्रित पोषण पाया जाता है। क्या कह सकते हैं, इनके अंदर मिश्रित पोषण होता है। मिश्रित पोषण का मतलब है अगर प्रकाश संश्लेषण होगा तो ये, जी हाँ, क्योंकि लाइट होगी तो फोटोसिंथेसिस करेंगे, अगर लाइट नहीं होगी तो ये दूसरों को खा जाएंगे, है ना। हेटेरोट्रॉप भी है, ऑटोट्रॉप भी है, दोनों तरह का इसमें न्यूट्रिशन मिक्सोट्रॉप कहलाता है, याद रखना। और इनके अंदर जो वर्णक होते हैं, पिगमेंट्स होते हैं, वो हायर प्लांट जैसे होते हैं, इसलिए हम कहते हैं युगलिना प्लांट और एनिमल के बीच की कड़ी होती है। यूग्लीना को प्लांट और एनिमल के बीच में लिंक मानते हैं, कड़ी मानते हैं, क्योंकि दोनों के करेक्टर इसमें देखने को मिलते हैं। ठीक है भाई, तो ये चीजें याद रखनी है। लिखा है एनसीईआरटी में, pigment of euglenoids identical to those present in higher plants. Euglena में ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन होगी, इसलिए प्लांट और एनिमल के बीच की कड़ी कहा जाएगा। स्लाइम मोल्ड, आभासी बात कर सकते हैं इसमें, जो अपंग कवक, शुद्ध हिंदी में कहते हैं अपंग कवक। क्या बोलते हैं इसे? अपंग कवक। पहला सवाल बनेगा, ये सेप्रोफाइट है, मर्तोपजीवी होते हैं। क्या होते हैं ये? मर्तोपजीवी होते हैं, मरी सड़ी गली पत्तियों पर निर्भर करते हैं, याद रखिएगा। पहली बात, इनके अंदर दो अवस्थाएं होती भाई। अगर हम बात करते हैं सूटेबल कंडीशन है, फेवरेबल कंडीशन है, तो ये प्लाज्मोडियम बनाएंगे। याद रखना, स्थितियां सामान्य है, पानी वगैरह भोजन सब है, तो ये बनाते हैं प्लाज्मोडियम। क्या? प्लाज्मोडियम जो कई फीट तक वृद्धि करता है। अगर हम बात करते हैं मौसम सही नहीं है, अनफेवरेबल कंडीशन आ गई है, तो क्या होगा? तो ये क्या करेंगे? फ्रूटिंग बॉडी बनाएंगे। क्या? फ्रूटिंग बॉडी, फलन काय बनाएंगे। क्या? फलन काय बनाएंगे, याद रखना। उनके अंदर क्या बनेंगे? स्पोर बनेंगे। स्पोर के अंदर बात करते हैं क्या होगी? सेल वॉल होगी। अरे देखो, इसमें प्लाज्मोडियम एनिमल का करेक्टर है, फ्रूटिंग बॉडी फलन काय फंगस का, कवक का कैरेक्टर है, याद रखना। और जो स्पोर के अंदर सेल वॉल की बात करेंगे वो पादप का, सेलुलोज की बनी होगी, पादप का, अर्थात स्लाइम मोल्ड अपंग कवक पादप जैसे गुण रखते हैं, ध्यान रखना, पादप जैसे गुण रखते हैं, कवक जैसे गुण रखते हैं, जंतु जैसे गुण रखते हैं, इसलिए इनको अपंग कवक कहते हैं, आभासी कवक कहा जाता है। ठीक है, तो ये इसमें छोटा सा प्रश्न बनेगा। सेप्रोफाइट होते हैं, मृतोपजीवी होते हैं, ये चीज बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। ठीक है, चलिए प्रोटोजोआ की बात की जा रही है भाई। प्रोटोजोआ के अंदर ज्यादातर सदस्य हेटेरोट्रॉफ्स होते हैं, विषम पोषी माने जाएंगे। क्या विषम पोषी माने जाएंगे? ये परभक्षी की तरह, परजीवी की तरह काम करते हैं, पैरासाइट की तरह काम करते हैं। एनसीईआरटी कहती है अमीबॉइड, जिसमें अमीबा आता है, जिसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है, इसे जंतु जगत का जोकर कहा जाता है। और सूडोपोडिया द्वारा ये गमन करता है। क्या? सूडोपोडिया जो कूटपाद होते हैं उसके द्वारा ये गमन करता है, लोकोमोशन करता है। याद रखना, ये अच्छा सवाल है। सूडोपोडिया जो फॉल्स फीट के नाम से जानते हैं अमीबा के अंदर, और ये अमीबा एक एनसीईआरटी की लाइन दे रखी है कि जो समुद्री होते हैं उनमें सिलिका हो सकता है। क्या? समुद्री जो अमीबा है उनमें सिलिका पाई जाती है। और जो बात करते हैं एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका, जो बड़ी आंत्र में रहता है, अमीबिएसिस, अमीबीय पेचिस रोग पैदा करता है, याद रखिएगा, कुछ हटकर बात है।
फ्लेजिलेटेड प्रोटोजुआ यानी फ्लेजिला जिसमें होते हैं, कशाभिका की बात करते हैं, ठीक है। तो यहां पर फ्लेजिला जिसमें होगा तो उसमें याद रखना ट्रिपेनोसोमा गैबियंस, अफ्रीकन निंद्रा रोग। जी हाँ, अफ्रीकन निंद्रा रोग के लिए जाने जाते हैं, आपने रोगों में पढ़ा होगा अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस। क्या अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस के नाम से जानते हैं, इनमें याद रखिएगा, ठीक है। एक ही एनसीईआरटी, प्योर एनसीईआरटी पढ़ना बेटा आपको, ठीक है। सीलेटेड के अंदर कौन आता, केवल नाम नाम याद रखना, पैरामीशियम। कौन भाई? पैरामीशियम आता है। सवाल neet में आया था, इस पैरामीशियम के अंदर दो न्यूक्लियस होते हैं, बाई न्यूक्लिएट होता है, याद रखना बाई न्यूक्लिएट होता है। neet में सवाल आ चुका है, ये neet में सवाल आ चुका है कि इसमें दो केंद्रक होते हैं, कौन द्विकेंद्रकी होता है? बाई न्यूक्लिएट बेटा। क्या बाई न्यूक्लिएट की बात करेंगे? हाँ बिल्कुल, अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस, ठीक है, नींद बहुत आती है, अभी नहीं आनी चाहिए बेटा, ठीक है। पैरामीशियम बाई न्यूक्लिएट होता है, द्विकेंद्रकी होता है, neet का सवाल बन चुका है। अब एक इंटरेस्टिंग चीज सुनो, पैरामीशियम के अंदर, यूग्लिना के अंदर, हम बात करते हैं अमीबा के अंदर कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, संकुचनशील धानी होती है, फूड वैक्यूल होती है। ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है वो ऑस्मो रेगुलेशन का, परासरण नियमन का काम करती है। जो भी फ्रेश वाटर में रहते हैं उनके अंदर ये संकुचनशील धानी यानी कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है, ठीक है। लास्ट स्पोरोजोआ जिसमें प्लाज्मोडियम का नाम आएगा और सब जानते हैं ये मलेरिया, और मलेरिया के लिए हम बात करते हैं या प्लाज्मोडियम की जो संक्रमित अवस्था है उसे स्पोरोजोइट कहा जाता है। क्या? उसे स्पोरोजोइट कहा जाता है, याद रखिएगा। चलिए, तो ये छोटी-छोटी बातें थी और इसी के साथ चलते हैं फंगस की तरफ, कवक की तरफ। बिल्कुल कवक की तरफ चलते हैं और कवक की बात करते हैं। आ जाओ, एक क्लोरोफाइलस मतलब हरे नहीं होते, सिंपल सी बात है, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट नहीं है। यूकैरियोट्स है, सिंपल सी बात है। हेटेरोट्रॉपिक है, पैरासाइट परजीवी हो सकता है, मर्तोपजीवी हो सकता है और क्या हो सकता है, सहजीवी हो सकता है। परजीवी के रूप में हो सकते हैं सेप्रोफाइट्स, मर्तोपजीवी के रूप में हो सकते हैं, सिम्बायोट सहजीवी के रूप में हो सकते हैं। काइटिन की cell wall very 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 important, chitin plus polysaccharide के बने होंगे। जी हाँ, cell wall chitin plus polysaccharide लिख सकते हैं, काइटिन प्लस पॉलीसेकेराइड याद रखिएगा, अच्छा सवाल है और आ चुका सवाल है, ठीक है। काइटिन मल्टीसेलुलर फिलामेंटस बहुकोशिकीय तंतुमय होते हैं, पर अच्छा सवाल क्या बनेगा, अपवाद है। यीस्ट, यीस्ट अपवाद होता है, यीस्ट कवक है पर एक कोशिकीय होता है और जो बात करते हैं तंतु रहित होता है, याद रखना। सारे के सारे कवक जो होते हैं बहुकोशिकीय होते हैं, तंतुमय होते हैं, फिलामेंटस होते हैं, एक्सेप्ट यीस्ट।
ये किसके बने होंगे? हाइफा के। और ये आगे चलकर ये क्या बनाते हैं? जाल बनाते हैं, जिसे माइसीलियम कहा जाता है। कवक के अंदर छोटे छोटे खंड हाइफी कहलाएंगे, जो आगे जाल बनाएंगे जिसे माइसीलियम कहा जाएगा, ठीक है। और सिम्बायोंट का एग्जाम्पल आपको पता है लाइकेन है। कवक और जो शैवाल का जो संबंध होता है याद रखना लाइकेन कहलाता है। क्या? लाइकेन कहलाता है। और अगर हम बात करते हैं, मैंने फिर कहा एक्सेप्शन, अच्छा सवाल है ये, अच्छा सवाल है। यीस्ट जो होता है वो यूनिसेलुलर होता है और हम बात करते हैं नॉन फिलामेंटस होता है, फेवरेट क्वेश्चन है। अगर कवक की बात की जाती है वेजिटेटिव यानी कायिक जनन की, भाई क्या कायिक जनन की बात की जाती है तो इसमें खंडन फ्रेगमेंटेशन हो सकता है, फिजन, ठीक है ना, विखंडन की बात कर सकते हैं, बडिंग मुकुलन की बात कर सकते हैं, ये इनके अंदर देखने को मिलता है। अगर अलैंगिक जनन की बात करते हैं बच्चों तो जूस्पोर द्वारा, स्पोरेंजियोस्पोर द्वारा, ओइडिया, क्लेमाइडोस्पोर के द्वारा हो सकता है। और अगर इंपॉर्टेंट की बात की जाए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोनिडिया ध्यान रखना, ये फेवरेट क्वेश्चन बनता है, ये अच्छा सवाल बनता है कि कोनिडिया किसमें मिलता है? पेनिसिलियम के अंदर कोनिडिया मिलते हैं। ये बारहवीं कक्षा के पहले चैप्टर रिप्रोडक्शन ऑर्गेनिज्म में भी बनता सवाल। और ये एक्सोजीनस होते हैं, बहिर्जात होते हैं। क्या बहिर्जात होते हैं? याद रखना, कोनिडिया जो बाहर की तरफ बनते हैं। सेक्सुअल के अंदर ncert कहती है एस्कोस्पोर बनेंगे एस्कोमाइसिटीज में, बेसिडियोस्पोर बनेंगे बेसिडियोमाइसिटीज में। देखो ये भी याद रखना, एस्कोस्पोर अंदर की तरफ बनेंगे, एस्को अंदर की तरफ बनेंगे, बेसिडियो बाहर। देखो बी से याद रखना बाहर, बेसिडियो बाहर, एक्सो बेसिडियो बाहर बनते हैं, एक्सोजीनस होते हैं, ठीक है। और प्रोसेस की बात करते हैं, सबसे पहले दोनों कोशिकाएं आपस में जुड़ेगी, ठीक है, उसके बाद कैरियोगेमी होगी, केंद्रक जुड़ेंगे, उसके बाद मियोसिस होगा। ncert कहती है दो कोशिकाएं कवक की पास पास आएगी, प्लाज्मोगेमी, उनके प्लाज्मा का फ्यूजन होगा, उसके बाद न्यूक्लियस का फ्यूजन होगा, केंद्रक का फ्यूजन होगा, फिर उसमें जाइगोट बनेगा, युग्मनज बनेगा, उसमें मियोसिस होगा। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, ठीक है, याद रखना। इसके अंदर एस्कोस्पोर, एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोस्पोर, बेसिडियोमाइसिटीज, सवाल यहां फंसाया जाएगा। बेसिडियो में बाहर कहां बनते हैं? एक्सो बनते हैं। प्लाज्मोगेमी याद रखना, फिर कैरियोगेमी आता, फिर मियोसिस आता। ये लैंगिक जनन की बात करते हैं, प्रक्रिया है, प्लाज्मोगेमी के बाद कैरियोगेमी होगा, फिर मियोसिस होगा, याद रखना, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, इसमें एक और क्वेश्चन जो है वो है डाइकैरियोफेज। क्या भाई? डाइकैरियोफेज। डाइकैरियोफेज का मतलब हो गया जब एक ही के अंदर दो केंद्रक होंगे, एक कोशिका के अंदर दो न्यूक्लियस होंगे, यानी एन प्लस एन कंडीशन होगी, दो न्यूक्लियस होंगे तो डाइकैरियोफेज या डाइकैरियन कहलाएगा। क्या डाइकैरियन कहलाएगा? तो एग्जाम्पल याद रखना, जी हां, एस्को और बेसिडियोमाइसिटीज। क्या एग्जाम्पल में एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज याद रखिएगा, ठीक है।
तो ये दो एग्जाम्पल है, ठीक है। एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में डाइकैरियोफेज स्टेज मिलती है। फेवरेट क्वेश्चन है भाई, आ सकता है, ध्यान रखिएगा, जहां एक ही के अंदर दो केंद्रक पाए जाएंगे। चलिए भाई, हाँ हाँ, फाइकोमाइसिटीज में नहीं होता, एस्को और बेसिडियो के अंदर ही देखने को मिलेगा। चलिए फेवरेट क्वेश्चन, कवक का वर्गीकरण बात करते हैं। जी हाँ, अच्छा सवाल है, क्लासिफिकेशन की बात कर रहे हैं, एक एक करके देखते हैं। फाइकोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज, सही है। आ जाओ मेरी बात। अगर मैं बात करता हूं यहां पर फाइकोमाइसिटीज को हम क्या कहते हैं, एल्गल फंगाई कहते हैं, शैवाल जैसे होते हैं। एस्कोमाइसिटीज को अपन कहते हैं सैक फंगाई, यानी थैले जैसे होते हैं। बेसिडियोमाइसिटीज को बच्चों हम कहते हैं मशरूम, क्योंकि इसमें मशरूम आते हैं, है ना, क्लब बॉल, पफ बॉल कहा जाता है। ड्यूटेरो को इम्परफेक्ट है। neet का सवाल, neet का सवाल, अपूर्ण कवक किसे कहा जाता है? अपूर्ण कवक किसे कहा जाता है? neet का फेवरेट क्वेश्चन है, इससे सवाल जरूर बनेगा भाई। तो इसे एल्गल फंगी, एस्को को सैक फंगी, देखो फाइको का मतलब ही प्लांट होता है, इसे नाम एल्गल फंगी पड़ा, शैवाल जैसे, थैले जैसे, मशरूम जैसे, अपूर्ण क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता, इसलिए इनको इम्परफेक्ट कहा जाता है। माइसीलियम की बात करते हैं, माइसीलियम जो नेटवर्क होता है, ठीक है, एसेप्टेट है, यानी कोई पट नहीं होगा, पट रहित। एसेप्टेट का मतलब पट रहित, क्या भाई, पट रहित, कोई पट नहीं है, तो सीनोसाइटिक होगा, बहुकेंद्रकी हो जाएगा, मल्टी न्यूक्लिएट हो जाएगा। कैसा हो जाएगा ये? बहुकेंद्रकी एक ही है, बाकी में सेप्टेट सेप्टेट सेप्टेट, सबके अंदर पट होंगे। जी हाँ, क्या होंगे? पट उपस्थित होंगे। याद रखिएगा, बहुत आसानी से एक टेबल है, इजीली याद हो जाएगी। और उसके बाद देखिए इसके अंदर डाइकैरियोफेज, डाइकैरियोफेज मैंने अभी समझाया आपको, केवल दो चीजों में ही मिलेगी। क्या? दो चीजों में, किसमें? एस्को और बेसिडियो के अंदर, एस्को और बेसिडियो के अंदर ही देखने को मिलेगी। ए सेक्शन में देखिए, मैं यहां लिख देता हूं, फाइकोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज, ठीक है ना, बेसिडियोमाइसिटीज और ये ड्यूटेरोमाइसिटीज है, ठीक है। जूस्पोर, एप्लोस्पोर, ncert की बात है। कोनिडिया एस्को में मिलेगा, ड्यूटेरो में कोनिडिया मिलेगा। और यहां पर हम बात करते हैं, ncert कहती है कायिक जनन होता है केवल। क्या होता है? कायिक जनन, यानी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होगा। क्या? वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगा, याद रखना। सेक्सुअल में जाइगोस्पोर, एस्कोस्पोर, बेसिडियोस्पोर, देखो बड़ा आसान है, एस्को में एस्को, बेसिडियो में बेसिडियो और ड्यूटेरो में एब्सेंट होगा, ध्यान रखना, बड़ा अच्छा है, ठीक है भाई। बेटा हिंदी में यही कहेंगे ना, जूसपोर को जूसपोर, चल बीजाणु, कोनिडिया को कोनिडिया बोला जाएगा, ठीक है। ये कायिक जनन हो गया, कोनिडिया को कोनिडिया बोला जाएगा।
जाइगोस्पोर को जाइगोस्पोर हिंदी में कहेंगे, एस्कोस्पोर को एस्कोस्पोर ही कहा जाएगा। देखो नाम से ही पता चल रहा है, एस्कोमाइसिटीज एस्कोस्पोर, बेसिडियोमाइसिटीज बेसिडियोस्पोर, ड्यूटेरो में कोई नहीं बनता है। ध्यान रखना, लैंगिक जनन की बात कर रहे हैं, है ना, यहाँ लैंगिक जनन की बात की जा रही है, ये अलैंगिक जनन की बात की जा रही है, ठीक है भाई। ये अलैंगिक, ये लैंगिक जनन से संबंधित है, ये फलन काय है, क्या ये फलन काय है, फ्रूटिंग बॉडी जिसे कहा जाता है। और ये केवल यहां देखो बड़ा आसान है, एस्को एस्कोकार्प, बेसी से देखो बेसिडियो से बेसिडियम होता है और वहां पर भी नहीं होगा। तो सवाल पूछा जाएगा किसमें लैंगिक जनन नहीं होता, जिसमें फलन काय नहीं बनता, वो है ड्यूटेरोमाइसिटीज, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, इसे कहते हैं इम्परफेक्टाई, क्या अपूर्ण कवक कहा जाता है ड्यूटेरोमाइसिटीज को। कुछ ऐसे मेंबर खोजे गए थे, जी हाँ मैं अगली लाइन लिखना चाहूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है इसके अंदर जो हम पढ़ेंगे, ठीक है। आ जाओ एग्जाम्पल बेटा, क्या एग्जाम्पल की बात करेंगे। फाइकोमाइसिटीज के अंदर ncert ने चार एग्जाम्पल दे रखे हैं। क्या? Phytophthora, late blight of potato, Irish famine. Phytophthora की बात करते हैं, पछेती अंगमारी, आलू में पछेती अंगमारी रोग होता है, इसे आयरलैंड का अकाल कहा जाता है। राइजोपस को ब्लैक ब्रेड मोल्ड कहा जाता है, यही राइजोपस है बेटा ब्लैक फंगस के अंदर जो बात कर रहे थे मोल्ड की, ठीक है। राइजोपस ब्लैक ब्रेड मोल्ड है, है ना। Albugo candida, white rust, favourite question, favourite question बच्चों neet के लिए, ऐसे क्वेश्चन मैच द कॉलम में पूछे जाएंगे। सरसों की पत्तियों पर जो श्वेत कीट रोग होता है, क्या श्वेत कीट रोग होता है, याद रखिएगा श्वेत कीट रोग की बात की जाएगी। तो ये श्वेत कीट रोग कहां, सरसों की पत्तियों पर एल्बिगो कैंडिडा की वजह से होता है, जो फाइकोमाइसिटीज का सदस्य है। ये अच्छा सवाल बस एक ही मिलता है यहाँ पे। एस्कोमाइसिटीज के अंदर मोरेल आता है, जिन्हें खाना है ना, एडिबल है, है ना, खाद्य, खाद्य रूप में, एडिबल का मतलब फूड सोर्स के रूप में हम यूज करते हैं भाई इसको, मोरेल। पेनिसिलियम इंपॉर्टेंट है, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक मिलेगी, है ना, बिल्कुल है ना, पेनिसिलियम एंटीबायोटिक मिलेगी बेटा। तो राइजोपस बेटा मोल्ड है, कवक है, है ना, जहां हिंदी आएगा मैं लिख दूंगा। उसके बाद देखिए Aspergillus niger, citric acid, microbes के अंदर भी पढ़ते हैं आप, माइक्रोब्स में भी पढ़ा जाता है। एस्परजिलस नाइगर से सिट्रिक एसिड मिलता है, बाकी तो एक्स्ट्रा है, अगर याद रख सकते हैं तो एफ्लाटॉक्सिन जो लीवर कैंसर के लिए होता है। न्यूरोस्पोरा जिसे कहते हैं प्लांट किंगडम की ड्रोसोफिला, प्लांट किंगडम की ड्रोसोफिला कहा जाता है न्यूरोस्पोरा को, याद रखना अच्छा सवाल है। किसे प्लांट किंगडम की ड्रोसोफिला कहा जाता है? ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम, क्या बोलते हैं? ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम के नाम से जानते हैं। पादप जगत की ड्रोसोफिला न्यूरोस्पोरा कवक, ठीक है।
आगे मेरी बात समझ में, जेनेटिक इंजीनियरिंग में यूज करते हैं इसको भाई। क्या जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसको यूज किया जाता है? यीस्ट इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा गया है। सैक्रोमाइसिस सेरेवाइसी ब्रेड और बियर, यीस्ट का जो यूज होता है ब्रेड और बियर में किया जाता है। ये सब क्वेश्चन है, नीट 19 का भी लिखा है मैंने। देखो क्लेविसेप्स परपुरियस की बात करते हैं, ये क्लेविसेप्स परपुरियस जो है इर्गोट ऑफ राई, इर्गोटिज्म है ना, L S D like property, lysergic acid diethyl amide, hallucinogen है, विभ्रामक औषधि है। ये हम ह्यूमन हेल्थ और डिजीज में पढ़ते हैं, जहां से क्वेश्चन पूछा गया था, है ना। ध्यान रखना, Claviceps ergot of rye ergotism के लिए है, और एलएसडी ड्रग मिलती है इससे, ये भी याद रखिएगा। ट्रफल भी खाने योग्य माना जाता है। क्या भाई ट्रफल भी क्या होता है? खाने योग्य माना जाता है, ठीक है, याद है, याद है, लिसर्जिक एसिड डाइथाइल एमाइड, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, बेसिडियोमाइसिटीज, मशरूम की बात करेंगे। एगेरिकस, क्या नाम है मशरूम का? एगेरिकस खाया जाता है। पक्सीनिया इंपॉर्टेंट है, मैच द कॉलम में बनेगा। ब्लैक रस्ट है, क्या ब्लैक रस्ट वीट है, इसे कंफ्यूज किया जाएगा मस्टर्ड के अंदर, सरसों के अंदर व्हाइट रस्ट के साथ। ब्लैक रस्ट वीट गेहूं के अंदर काला कीट रोग, क्या भाई काला कीट रोग गेहूं के अंदर, काला कीट रोग, काला कीट रोग गेहूं के अंदर जो होता है वो पक्सीनिया से होता है। श्वेत कीट रोग जो है एल्ब्यूगा कैंडिडा से होता है। स्मट अस्टिलेगो, टॉर्ड स्टूल की बात कर रहे हैं, ये भी क्वेश्चन आ चुका है। हेलुसिनोजन विभ्रामक औषधि की बात करें, क्या विभ्रामक औषधि होती है, दिन में सपने आते हैं, और ये भी नीट में आ चुका क्वेश्चन है। एमनीटा मस्केरिया पॉइजनस मशरूम होता है, क्या पॉइजनस मशरूम माना जाता है, याद रखिएगा। माइकोराइजा आपने पढ़ा होगा, ठीक है, पाइनस के साथ बेटा, रूट्स ऑफ पाइनस के साथ कवक का संबंध जो होता है, ठीक है, जिम्नोस्पर्म की रूट्स के साथ हम बात करते हैं जो कवक होते हैं, फंगस, ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, माइकोराइजा। कवक और जिम्नोस्पर्म पाइनस की जड़ों को हम बात करते हैं माइकोराइजा कहा जाता है। क्या माइकोराइजा कहा जाता है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें बेटा ध्यान रखिएगा। और नेक्स्ट जो लास्ट कैटेगरी है ड्यूटेरोमाइसिटीज। क्या ड्यूटेरोमाइ, बेटा नाम बेटा हिंदी में यही रहेंगे, इंग्लिश में भी यही रहते हैं। Colletotrichum red rot of sugar cane के लिए, Alternaria early blight in potato के अंदर करता है बच्चों। ट्राइकोडर्मा की बात करते हैं, ये पैथोजन का दे रखा माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर के अंदर, याद रखिएगा। ट्राइकोडर्मा जो है प्लांट रोगों को पहचानने में इसका उपयोग करते हैं, ट्राइकोडर्मा का। ट्राइकोडर्मा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पर्म का उपयोग साइक्लोस्पोरिन ए किडनी ट्रांसप्लांटेशन के लिए, जी हाँ, पति रक्षा को कम करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, आपने पढ़ा होगा। और लास्ट जो नोट देखिए, Only asexual reproduction present, conidia होता है ड्यूटेरोमाइसिटीज में, केवल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी अलैंगिक जनन कोनिडिया मिलेंगे, ड्यूटेरोमाइसिटीज में लैंगिक जनन नहीं पाया जाता बेटा। क्या ध्यान रखना, इसके अंदर ड्यूटेरोमाइसिटीज के अंदर लैंगिक जनन नहीं पाया जाता है। अगर कुछ खोजे भी गए हैं तो इनको हम बात करते हैं एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में शिफ्ट कर दिया गया। अच्छी लाइन है, अगर कुछ लैंगिक जनन वाले जीवों की खोज की गई थी तो उन्हें एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में शिफ्ट कर दिया गया था, इसलिए ड्यूटेरोमाइसिटीज में एक भी लैंगिक जनन करने वाला सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कवक फंगस नहीं है, याद रखिएगा। ठीक है, बिल्कुल अच्छी लाइन है ये, बिल्कुल यहां ध्यान रखना, केवल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कोनिडिया होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यहां पर नहीं मिलता है। ठीक है, और ज्यादातर सदस्य डीकंपोजर होते हैं, अपघटक होते हैं, और इनका उपयोग मिनरल साइक्लिंग के अंदर किया जाता है, खनिजों के प्रवण है ना, जो चक्रण होता है वहां इसकी भूमिका रहेगी। चलिए लास्ट टॉपिक हम बात करते हैं इस चैप्टर का, वायरस है बेटा। क्या है बेटा? वायरस है बेटा। ठीक है बेटा, बेटा डिजीज के नाम इंग्लिश में ही रहते हैं ना, इंग्लिश में ही वो सेम रहता है बेटा, ठीक है ना। वायरस की बात करते हैं, वायरस के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, इस बार क्वेश्चन बनने की उम्मीद ज्यादा क्योंकि चल रहा है ये वायरस का टाइम। वायरस शब्द देने वाला साइंटिस्ट याद रखना लुइस पाश्चर। कौन था? लुइस पाश्चर ने शब्द दिया था। ठीक है बेटा। इवानोवस्की, ऐसा क्वेश्चन मैच द कॉलम में आ चुका है। इवानोवस्की ने टोबैको मोजेक वायरस की खोज की थी बेटा। क्या? इवानोवस्की ने टोबैको मोजेक वायरस की खोज की थी। तो सबसे पहले वायरस की खोज किसने की थी? इवानोवस्की ने टोबैको मोजेक वायरस की खोज की थी। बेजेरिंक ने क्या कहा था? कंटाजियम वाइवम फ्लूइडम, यानी वायरस एक संक्रमित द्रव है। क्या है? एक वायरस जो होता है वो संक्रमित द्रव होता है। क्या भाई? वायरस एक संक्रमित द्रव माना जाता है, याद रखना, ठीक है। और स्टेनले साहब ने क्या कहा कि वायरस को क्रिस्टल रूप में हम बात करते हैं प्राप्त कर सकते हैं। तो सिंपल सा मैच द कॉलम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ध्यान रखना, virus Louis Pasteur, Ivanovsky tobacco mosaic virus, बिल्कुल। और बेजेरिंक ने कहा था संक्रमित द्रव होता है, कंटाजियम वाइवम फ्लूइडम। स्टेनले ने क्या कहा था? ये कहा था क्रिस्टल रूप के अंदर वायरस को प्राप्त किया जा सकता है। अगर हम बात करते हैं वायरस के अंदर, अगर वायरस की बात की जाती है, इसमें दो चीजें ही है सबसे महत्वपूर्ण। वायरस के अंदर देखें तो एक जो होता है इसके अंदर न्यूक्लिक एसिड है ना, क्या होता है? न्यूक्लियोप्रोटीन कह सकते हैं, न्यूक्लियोप्रोटीन। वायरस न्यूक्लियोप्रोटीन होते हैं जिसके अंदर हम बात करते हैं न्यूक्लिक एसिड होगा और प्रोटीन होगा।
न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन, दो चीजें ही देखने को मिलेगी, ठीक है। प्रोटीन वाले भाग को कैप्सिड कहा जाता है। क्या प्रोटीन वाले भाग को हम जो है वो क्या कहते हैं? कैप्सिड कहते हैं। क्या कहते हैं? कैप्सिड कहते हैं। और जो संक्रमित पदार्थ होता है, न्यूक्लिक एसिड जो होता है, इनका संक्रमित पदार्थ माना जाता है, इन्फेक्शियस सब्सटेंस बेटा। क्या इन्फेक्शियस जो है या संक्रमित पदार्थ जो होता है वो यही होता है, ठीक है। ध्यान रखना, न्यूक्लिक एसिड ही होता है, ठीक है। यहां कैप्सिड है, याद रखना, प्रोटीन वाले भाग को क्या कहते हैं? कैप्सिड। एकल भाग को कैप्सोमियर कहते हैं। किसी किसी में एनवेलप पाया जाता है जिसे एचआईवी होता है। बाकी वायरस के अंदर न्यूक्लियोप्रोटीन ही मानते हैं। वायरस को हम कहते हैं ऑब्लिगेट पैरासाइट। बिल्कुल सही बोला आपने, ऑब्लिगेट पैरासाइट की बात करते हैं। केवल परजीवी रूप में रह सकते हैं वायरस, केवल परजीवी रूप में रह सकते हैं बच्चों। एक क्रिस्टल की तरह है, जैसे ही हमारी बॉडी में जाएंगे, बाकी इनका खुद का कोई शोषण है ना उत्सर्जन है ना कुछ भी सिस्टम नहीं होता है, सब हमारा ही ये उपयोग में करते हैं। इनके अंदर केवल जो बात करते हैं न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन ही होता है, याद रखना, मोटी मोटी बात यही है। तो इसलिए हम बात करते हैं कि ये नॉन सेलुलर और होते हैं, सेल है ही नहीं है ना, ए सेलुलर है, ऑब्लिगेट पैरासाइट है, केवल परजीवी के रूप में रह सकते हैं, बिना पोषी के ये कभी जीवित नहीं रह पाएंगे, ठीक है। <coughs> चलो इसकी कुछ और खास बातें कर लेते हैं, सवाल जो आएगा। प्लांट वायरस, ncert क्या कहती है बेटा? प्लांट वायरस की बात करते हैं, प्लांट वायरस की बात करते हैं तो इसमें प्लांट वायरस के अंदर ध्यान रखना एसएसआरएनए वाले जो है वो क्या रहते हैं, ज्यादा रहते हैं। एनिमल वायरस की बात करते हैं बच्चों, तो एनिमल वायरस में ncert कहती है इसमें एसएस आ सकता है, या हम बात करते हैं डीएस आरएनए आ सकता है। ध्यान रखना वायरस में कभी भी आरएनए और डीएनए एक साथ नहीं होंगे बेटा, ध्यान रखना दोनों कभी एक साथ नहीं होंगे। हमारे अंदर हो सकते हैं पर वायरस में डीएनए और आरएनए कभी एक साथ नहीं होंगे, कोई एक होगा, है ना। प्लांट वायरस में ज्यादातर बात करें एसएसआरएनए, एनिमल वायरस में एसएस और डीएसआरएनए, और ncert कहती है डीएसडीएनए, क्या या डीएनएस डीएनए, डीएसडीएनए, कोई एक होगा, कोई एक होगा, या तो ये होगा, ये होगा या ये होगा, याद रखना। और ncert कहती है बैक्टीरियोफेज, क्या बैक्टीरियोफेज की बात करती है, डीएसडीएनए होता है, क्या होता है? डीएसडीएनए होता है, इसमें याद रखिएगा डीएसडीएनए होता है। इस बैक्टीरियोफेज के अंदर बात करते हैं, इसमें हेड पार्ट है, ठीक है ना, कॉलर है, शीथ है, पूंछ भाग होता है जिसके अंदर लाइसोजाइम देखने को मिलता है।
<coughs> ये क्या करते हैं बेटा? बैक्टीरियोफेज क्या करते हैं? जो वायरस पर अटैक करते हैं, किस पे? बैक्टीरिया पर अटैक करते हैं। Attack on bacteria, attack on bacteria. तो ये जीवाणु पर हमला करते हैं, अटैक करते हैं, संक्रमित करते हैं, उन्हें बैक्टीरियोफेज कहा जाता है। ठीक है भाई, तो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन चीजें जो ncert की लाइन है। वायरस को हम सजीव और निर्जीव के बीच की क्या कहते हैं? कड़ी कहते हैं। क्या बेटा? सजीव और निर्जीव के बीच की क्या कहते हैं? कड़ी कहा जाता है। ठीक है, तो ये चीजें सबसे इंपॉर्टेंट होगी भाई, है ना। S S R N A, S S या D S R N A या डी एस डी एन ए होगा। ठीक है, ज्यादातर हम बात कर रहे हैं, है ना। और D S D N A bacteriophage के अंदर देखने को मिलेगा। ncert वाला याद रखना, बिल्कुल अलग है। बैक्टीरियोफेज और अलग है बेटा। बैक्टीरियोफेज जो होता है वो टैडपोल जैसा होता है, ncert में दे रखा है ना इसका। अगर मैं डायग्रामेटिक व्यू की बात करता हूं तो आप देखोगे इसके अंदर ये है फोटो, इसके अंदर देख रहे हैं आपको, ये टेल फाइबर है, पूंछ है, ठीक है ना, टेल फाइबर जिसमें लाइसोजाइम एंजाइम होता है। क्या होता है इसके अंदर? लाइसोजाइम एंजाइम होता है, जो बैक्टीरिया को बात करते हैं तभी तो कोशिका भित्ति को तोड़ता है, है ना, अटैक करता है बैक्टीरिया के ऊपर। ये बैक्टीरियोफेज है, इसके अंदर तो ये डीएस डीएनए होता है। ये प्रोटीन का हेड पार्ट है, ये हेड पार्ट है, ये कॉलर कहलाती है, शीथ कहलाती है, टेल फाइबर पूंछ, है ना, जो बात करते हैं रेशे होते हैं इनके अंदर, ठीक है। और ncert क्या कहती है? ncert कहती है अगर टोबैको मोजेक वायरस की बात की जाए, टोबैको मोजेक वायरस में सिर्फ इतना सा याद रखना, एस एस आर एन ए होता है, है ना, एस एस आर एन ए होता है, याद रखना इसके अंदर, ठीक है। बाकी तो कोई नई चीज ने बताई नहीं है ncert ने। और डिजीज कौन सी करेंगे? टोबैको मोजेक वायरस, है ना, टोबैको मोजेक वायरस भी इसका नाम हो गया। और एक कोरोना वाला याद रखना, कोरोना वायरस की बात करते हैं तो कोरोना वायरस में भी एस एस आर एन ए ही होता है। क्या है ये डिजीज में पढ़ लेते हैं आप, मैं पूरी लिस्ट नहीं लिखवाने वाला हूं, एस एस आर एन ए ही होता है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन डिजीज में बात करें ना, जो यहाँ सार्स, पूरा नाम क्या होता है बेटा? सार्स यूवी टू वायरस की बात करते हैं, सार्स यूवी टू की बात करते हैं, कोरोना वायरस एस एस आर एन ए ही होता है, सार्स यूवी टू, क्लियर है। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको क्या करना है बेटा, याद रखनी है इस वायरस के अंदर जो पूछी जा सकती। वायरस कई आकृति के हो सकते हैं, ठीक है ना, कई अलग अलग है। जैसे टोबैको मोजेक वायरस है वो हेलिकल शेप का होता है, रॉड शेप का होता है, कोई गोल गोल हो सकता है बच्चों, है ना, ठीक है। कोई हम बात करते हैं जियोमेट्रिक टाइप का होता है, बहुभुजी हो सकता है, कोई षटभुजी हो सकता है। तो ncert की लाइन है। और अंत में जो ncert कहती है बच्चों, इसमें याद रखना क्या वायरोइड्स पे सवाल आएगा, ठीक है, प्रियॉन पर सवाल पूछा जाएगा। क्या दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है जहां से प्रश्न पूछे जाएंगे। जी हां, वायरॉइड्स की बात की जाएगी। क्या वायरॉइड्स की बात की जाएगी, प्रियॉन की बात की जाएगी। याद रखना जो जुड़े हुए नई चीजें हैं वायरॉइड्स और प्रियॉन। वायरॉइड्स के अंदर याद रखना एस एस आर एन ए ही होता है, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होगा, कम भार वाला। ये क्वेश्चन आ चुका है, लो मॉलिक्यूलर मास, कम भार वाला, ऐसा सवाल पूछा जा चुका है। और प्रियॉन में केवल प्रोटीन होता है, क्या इन्फेक्टिव प्रोटीन ही होता है, ओनली प्रोटीन, और ये प्रोटीन जो है वो इन्फेक्शन करता है। तो देखिए इसके अंदर ये अंतर देखिए, तो वायरोइड्स में केवल एस एस आर एन ए होगा, प्रियॉन में केवल प्रोटीन होगा और यही बीमार करेगा। वायरोइड्स जो होते हैं पादपों में बीमारियां पैदा करते हैं, प्रियॉन जो है जंतुओं के अंदर रोग पैदा करते हैं, ये भी याद रखिएगा। डाइनर साइंटिस्ट ने खोज की थी, याद रखना रेंडल साइंटिस्ट ने इसकी खोज की थी। वायरोइड्स के अंदर जो एग्जाम्पल की बात करते हैं, पटेटो है ना, एग्जाम्पल लिखते हैं डिजीज का, potato spindle tuber disease, shortcut में लिखा मैंने डिजीज का नाम, पटेटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज की बात करेंगे। ये रोग का नाम है भाई, ये रोग का नाम है, याद रखना, जो पूछा जा सकता है, वायरोइड्स की वजह से होता है। Potato spindle tuber disease PSTD के नाम से। प्रियॉन के अंदर हम बात करते हैं डिजीज के अंदर जो ncert ने दे रखी है, डायरेक्ट पूछा जाएगा। जी हाँ, मनुष्य के अंदर हम बात करते हैं कुरु डिजीज होती है, लाफिंग डिजीज, हंसने लग जाते हैं बेटा, क्या हंसने लग जाते हैं आदमी, ठीक है। कुरु की बात करते हैं, मैड काउ, क्या मैड काउ की बात करते हैं, है ना, बोविन स्पॉन्जीफॉर्म एनसेफेलोपैथी, स्क्रिपी की बात करते हैं, ठीक है। इसके अलावा बच्चों है ना, जिसमें क्रूट्स जैकब डिजीज की बात करते हैं, सी जेड डी, क्रूट्स जैकब है ना, फेल्ड डिजीज, सी जेड डी याद रखना। ये सब है प्रियॉन की वजह से बीमारियां, kuru, mad cow, scrapie, C Z D, ये सब प्रियॉन की वजह से होगी और ये वायरस की वजह से होगी, जो सवाल पूछा जा सकता है। सही है भाई, आगे मेरी बात, चलो तो आगे बात करते हैं इसे वायरस के बाद अब जो बात करेंगे प्लांट किंगडम की। बेटा क्या प्लांट किंगडम की बात करें, बेसिक बेसिक याद रखना है, मैच द कॉलम में ही क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखिएगा, है ना। प्रियोन, वायरस, वायरस, साइंटिस्ट के नाम पर ऐसा जो ncert की लाइन है वो ही याद रखनी है आपको, जहां से प्रश्न पूछा जाएगा। अब है प्लांट किंगडम की बात करेंगे। प्लांट किंगडम के अंदर हम बात करते हैं, जो प्रश्न बनता है इसमें एल्गी है, ब्रायो है, टेडो है, जिम्नो है। एनजीओ नहीं पढ़ना क्योंकि एनजीओ जो है वो आपके प्लांट रिप्रोडक्शन से पूछ लिया जाता है। तो प्लांट किंगडम के अंदर जो पहला प्रश्न है जिसमें हम कह सकते हैं आगे कुछ इंट्रोडक्शन दे रखा है, जैसे आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन, कृत्रिम वर्गीकरण की बात करते हैं, लीनियस ने दिया था, वो हम बात करते हैं बाह्य आकार की के आधारित आधार पर था, ठीक है। फिर आया नेचुरल क्लासिफिकेशन, प्राकृतिक वर्गीकरण, जिसे बैंथम और हुकर ने दिया था, जो पुष्पों पर है ना, फ्लावर्स पर आधारित है भाई, ठीक है, क्योंकि फ्लावर के जो करेक्टर होते हैं वो दूसरी करेक्टर की तुलना में ज्यादा स्टेबल और स्थायी माने जाते हैं, ठीक है।
उसके बाद बात करते हैं फाइलोजेनिक आया, यानी उद्विकास के आधार पर जातिवर्ती वर्गीकरण आया, जिसे ज्यादा मान्यता मिली। जी हां, जिसे ज्यादा मान्यता मिली थी, ठीक है। अब यहां जो क्वेश्चन है वो है एल्गी से, क्या शैवालों की बात की जाएगी, किसकी? पहले शैवालों की बात की जाएगी। चलिए एल्गी की बात करते हैं और फेवरेट क्वेश्चन रहा, अगर पुराने पेपर्स उठा के देखें तो शैवालों के अलग-अलग आकार पर या हम बात करते हैं उनके अंदर जनन पर सवाल काफी ज्यादा पूछे गए हैं बेटा, क्या काफी ज्यादा पूछे गए हैं, ठीक है। चलिए देखो भाई, इसमें क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, माइक्रोस्कोपिक यूनिसेलुलर एक कोशिकीय शैवाल, ध्यान रखना एक कोशिकीय शैवालों में क्लेमाइडोमोनास आता है। यह सवाल अभी आ चुका है, neet 2020 में पूछा गया था। एक कोशिकीय शैवालों के अंदर हम बात करते हैं क्लेमाइडोमोनास का नाम आता है। कॉलोनी में कौन रहता है? वॉलवॉक्स रहता है, है ना। तंतुमय फिलामेंट्स, फिलामेंट का मतलब होता है तंतु रूप में, क्या तंतुमय कॉलोनी के अंदर समूह में एक कोशिकीय क्लेमाइडोमोनास, कॉलोनी के अंदर वॉल्वो खड़ी है, वॉल्वॉक्स, फिलामेंटस में यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगायरा आएगा। ये क्वेश्चन आ चुका है। जनन की बात करते हैं, कायिक जनन जो होता है वो फ्रेगमेंटेशन या खंडन द्वारा होता है। याद रखना शैवालों के अंदर खंडन द्वारा कायिक जनन देखने को मिलता है। और अलैंगिक जनन की बात करते हैं वो बीजाणुओं के द्वारा देखने को मिलता है, जिसमें जूस्पोर, याद रखना चल बीजाणु सबसे कॉमन होते हैं। ये चल बीजाणु, क्या चल बीजाणु की बात की जाएगी, सबसे महत्वपूर्ण भाग है, सबसे कॉमन पूछ लिया जाए तो जूस्पोर याद रखिएगा। और अगर हम बात करते हैं इनके अंदर लैंगिक जनन के अंदर आइसोगेमस, क्या लिखा है? आइसोगेमस। आइसोगेमस का मतलब समयुग्मकी, क्या भाई समयुग्मकी की बात करते हैं। फ्लेजिला वाले, कशाभिका वाले क्लेमाइडोमोनास में मिलेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब है कि यहां पर जो है बराबर प्रकार के होंगे और उनकी कशाभिका होगी, पूंछड़ी होगी। क्लेमाइडोमोनास के अंदर जो दिख रहे हैं गैमेट्स वो समयुग्मकी होंगे, आइसोगैमी कहते हैं Chlamydomonas. Non flagellate very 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 important आ चुका है स्पाइरोगायरा, केवल गोलू गोलू होंगे, इनके पूंछड़ी नहीं होगी, कशाभिका नहीं होगी, फ्लेजिला नहीं होगी। तो ये स्पाइरोगायरा में देखने को मिलेंगे ऐसे। अगर दिख रहे हैं कि सेम होना चाहिए आकार में और कशाभिका फ्लेजिला है तो क्लेमाइडोमोनास। और अगर बात करते हैं फ्लेजिला नहीं है, नॉन फ्लेजिलेटेड है, नॉन मोटाइल है तो स्पाइरोगायरा याद रखना। क्या स्पाइरोगायरा याद रखना है, बिल्कुल। और एन आइसोगेमी, एन आइसोगेमी का मतलब मेल छोटा होगा, ठीक है, फीमेल बड़ी होगी और दोनों के फ्लेजिला होंगे। मेल छोटा होता है, फीमेल जो होती है वो मोटी होती है, फ्लेजिला होंगे। ncert ने चेंज किया एग्जाम्पल, पहले यूलोथ्रिक्स और क्लेमाइडोमोनास की था।
अब यहां यूडोराइना आ चुका है, याद रखना अच्छा सवाल है। ऊगैमस का मतलब क्या होता है कि मेल बेचारा छोटा होगा, ठीक है, और फीमेल बड़ी होगी पर फ्लेजिला नहीं होगा। मेल को फीमेल के पास जाना पड़ेगा, ध्यान रखिए, ये कहलाता ऊगैमस। वॉलवॉक्स फ्यूकस के अंदर ये देखने को मिलेगा। कहां? जी हां, वॉलवॉक्स और फ्यूकस के अंदर ऊगैमस प्रकार देखने को मिलता है। मेल छोटा फीमेल बड़ी, यहां फ्लेजिला यहां नहीं होता है, इसे कहते हैं ऊगेमी। और जहां मेल छोटा फीमेल बड़ी पर दोनों में फ्लेजिला तो एन आइसोगेमी। तो ये कुछ फेवरेट एग्जाम्पल है जो पुराने पेपर्स में बहुत ज्यादा देखने को मिला है। अब एल्गी करती क्या है, ये क्वेश्चन भी अभी दो साल पहले आया था। हम बात करते हैं CO2 की बात करते हैं, फोटोसिंथेसिस क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट रोल है प्रकाश संश्लेषण के अंदर भूमिका। क्या प्रकाश संश्लेषण में इनकी भूमिका रहती है। ये मेनली प्रोड्यूसर होते हैं, उत्पादक होते हैं। और ये चीज भी आ चुकी है, सत्तर जातियां जो हम बात कर, सेवेंटी स्पीसीज की बात कर सकते हैं फूड के अंदर, है ना, खाने के सोर्स के लिए हम बात करते हैं। समुद्री भोजन की बात करते हैं जिसमें पोरफायरा का नाम, लेमिनेरिया का नाम, सरगासम का नाम आता है ना। तो फूड प्लस याद रखना, क्या फूड प्लस याद रखना, क्या याद रखना, food plus, P Porphyra, L Laminaria, S Sargassum, ठीक है, फूड प्लस याद रखना। तो ये ncert के एग्जाम्पल होंगे। अगार अगार अच्छा सवाल है, जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया से मिलता है और इसका उपयोग हम बात करते हैं माइक्रोब्स, है ना, सूक्ष्म जीव प्रवर्धन के अंदर, बहुत इंपॉर्टेंट है, सूक्ष्म जीव प्रवर्धन में इसका इस्तेमाल किया जाता है भाई, सूक्ष्म जीव प्रवर्धन के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाएगा, याद रखना। इसके अंदर आइसक्रीम वगैरह तो एक्स्ट्रा है, सवाल तो यही पूछा जाएगा अगार किससे मिलता है, जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया लाल शैवालों से मिलता है। ब्राउन और रेड एल्गी की बात करते हैं, इससे hydrocolloids, water holding substance, substance मिलते हैं, जल धारण करने वाले, जो जल को धारण कर कर रखते हैं। जी हाँ, एल्जीन ब्राउन एल्गी से मिलेगा, कैरेजिन रेड एल्गी से मिलेगा। अच्छे सवाल है, एल्जीन ब्राउन एल्गी से, कैरेजिन रेड एल्गी से मिलेगा। ये सब हाइड्रोकोलॉइड्स कहलाते हैं। क्या जल को धारित करके रखते हैं, जल को है ना उसमें स्टोर कर कर रख सकते हैं। प्रोटीन रिच बात करते हैं भाई, इसमें ध्यान रखना, इसमें प्रोटीन सबसे ज्यादा मिलता है, क्लोरेला स्पाइरुलिना है और इसका उपयोग अंतरिक्ष यात्री करते हैं। क्या स्पेस ट्रेवलर करते हैं, याद रखिएगा। अंतरिक्ष यात्री किन शैवालों को साथ लेकर जाते हैं, क्लोरेला और स्पाइरुलिना, दो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जी हाँ, अब बहुत इंपॉर्टेंट टेबल, बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, रोडोफाइसी, जो तीन क्लास दे रखी है, जी हाँ, अगर तीन क्लास की बात करते हैं इसमें, जी हाँ, हम एल्गी के अंदर क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, रोडोफाइसी के अंदर ग्रीन एल्गी, फियो का मतलब ब्राउन एल्गी, रोडो का मतलब रेड एल्गी है। मेजर पिगमेंट याद रखना, देखो याद करने का तरीका ए ए ए, क्या ए ए ए, और यहां क्या हो जाएगा B C D, A A A फिर बी सी डी, याद करने का तरीका ए ए ए फिर बी सी डी, तो ए और बी, यहां ए और सी और यहां ए और डी। एक्स्ट्रा जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, फ्यूकोजेंथिन भूरे शैवालों में, फाइकोइरिथ्रिन लाल शैवालों में पाया जाएगा। अगर भोज्य पदार्थ की बात करते हैं, स्टोर फूड, संग्रहित भोजन, क्या भाई संग्रहित भोजन की बात की जाए, संग्रहित भोजन की बात की जाएगी तो यहां पर स्टार्च होगा, मैनिटोल होगा, लेमिनेरिन होगा। ये NEET में आया हुआ सवाल है। जी हाँ, फ्लोरिडिन स्टार्च क्या होता है, NEET में पूछा गया था। फ्लोरिडिन स्टार्च क्या होता है, एमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन को कहा जाता है। ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट तो ले ही सकते हैं, याद करने के तरीके अच्छे हैं, वो आप पे डिपेंड करता है आप कैसे पढ़ते हो। तो फ्लोरिडिन स्टार्च की बात करते हैं, एमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन की बात करें, क्या फ्लोरिडिन स्टार्च क्या है, एमाइलोपेक्टिन और ग्लाइकोजन रहेगा। सेल वॉल की बात करते हैं, पैक्टिन बाहर की तरफ, सेलुलोज अंदर की तरफ, क्लोरोफाइसी के अंदर, यहां सेलुलोज और एल्जीन होगा फियोफाइसी में, सेलुलोज, पैक्टिन और पॉलीसल्फेट एस्टर। तो आप देख सकते हैं कॉमन चीजें यहां तो सवाल नहीं पूछा जा सकता, कॉमन चीजें ज्यादा आ गई। सेलुलोज पैक्टिन, सेलुलोज पैक्टिन आ गया। नई चीज देखिए, एल्जीन देखिए, ये पूछा जाएगा एल्जीन कहां पाई जाती है, भूरे शैवालों के अंदर। पॉलीसल्फेट एस्टर कहां पाया जाता है, लाल शैवालों के अंदर। अब एक और खूबसूरत चीज है, फ्लेजिला कशाभिका की बात करते हैं। दो से आठ होंगे, बराबर होंगे, शीर्ष पर होंगे। दो से आठ इक्वल साइज के और शीर्ष पर होंगे, दो ही होंगे, अलग अलग होंगे और पार्श्व भागों में, जैसे ये मान के चलिए कि एक ऐसे मान के चलो, देखो पार्श्व भागों में और छोटे बड़े हैं। यहां अच्छा सवाल है कि किसके अंदर कशाभिका नहीं पाए जाते हैं, लाल शैवालों में, याद रखना। उसके बाद पायरेनॉइड बहुत इंपॉर्टेंट है। पायरेनॉइड का मतलब क्या होता है, स्टार्च और प्रोटीन की संरचना होती है। जो क्लोरोप्लास्ट के अंदर बच्चों बात करते हैं, प्रोटीन को घेरने वाला जो स्टार्च होता है, बीच में प्रोटीन होता है, चारों तरफ से स्टार्च होता है, उसे पायरेनॉइड कहा जाता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर। एक अच्छी लाइन दे रखी है ncert के अंदर। भूरे शैवालों के अंदर तीन नाम ध्यान रखना, होल्ड फास्ट जो किसी, अ, नीचे पदार्थ से चिपका हुआ रहता है सबस्ट्रेटम, सबस्ट्रेटम से। स्टिप का मतलब क्या है, वृंतनुमा, स्टॉक, वृंत, स्टॉक का मतलब क्या हो गया, वृंत, ठीक है। सबस्ट्रेटम का मतलब सतह, सबस्ट्रेटम का मतलब क्या हो गया, सतह से चिपकने के लिए अंदर कौन काम करेगा, होल्ड फास्ट। स्टिप का मतलब वृंत हो गया, फ्रंट का मतलब लीफ जैसा, पत्ती जैसा होगा। और कॉम्प्लेक्स पोस्ट फर्टिलाइजेशन किसके अंदर जो बात करते हैं, पश्च निषेचन सबसे जटिल होता है रेड एल्गी के अंदर भाई, क्या रेड एल्गी के अंदर होगा, ठीक है ना, बिल्कुल।
चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं कायिक जनन। कायिक जनन के अंदर बात करते हैं बेटा, इसके अंदर खंडन, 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 तीनों के अंदर खंडन देखने को मिलेगा। क्या कॉमन चीज आ गई है? अलैंगिक जनन के अंदर ध्यान रखना जूस्पोर है। और यहां एक क्वेश्चन आ चुका neet में अभी आया है, ये neet में बहुत बारीकी वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे टफेस्ट जो क्वेश्चन है वो प्लांट किंगडम से ही आते हैं, क्योंकि भाषा बड़ी जटिल है इसकी। बाईफ्लेजलेट द्विकशाभिकी की बात करेंगे, भूरे शैवालों में द्विकशाभिकी होते हैं, ध्यान रखना, जबकि यहां पर हम बात करते हैं नॉन मोटाइल, है ना, ध्यान रखना अचल, क्या है अचल, ध्यान रखना यहां पर हम बात करते हैं कि कशाभिका नहीं पाई जाएगी रेड, है ना, एल्गी के अंदर। सेक्सुअल के अंदर देखिए समयुग्मकी, है ना, असमयुग्मकी, उ गैमी, सेम चीज है। अच्छी चीज मैंने वापस बता देता हूं यहां पर, नॉन मोटाइल है, अचल है। कुल मिला के मोटी मोटी बात समझ में ये आई कि लाल शैवालों के अंदर जो भी है कशाभिका फ्लेजिला बिल्कुल नहीं होंगे, चाहे युग्मक होंगे तो वो भी अचल ही होंगे। याद रखना, एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और लास्ट देखिए एग्जाम्पल की बात करते हैं, क्लेमाइडोमोनास, वॉलवॉक्स, यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा, कारा, ये सब क्या है भाई, एग्जाम्पल है किसके, किसके, ग्रीन एल्गी के। क्लेमाइडोमोनास, वॉलवॉक्स, यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा और कारा। और यहाँ भूरे शैवालों में याद रखना एक्टोकार्पस, डिक्टियोटा, लेमिनेरिया, सार्गेसम, फ्यूकस और लास्ट में पॉलीसिफोनिया, पोरफायरा, ग्रेसिलेरिया और जेलिडियम की बात है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बेटा, जल्दी जल्दी अब याद कर सकते हैं आप, ध्यान रखना है ना, यूट्यूब पे तो ले ही सकते हैं, ऐप में तो नहीं पॉसिबल है। तो ये चीजें हैं बच्चों एग्जाम्पल में, ठीक है, पॉलीसिफोनिया, पोरफायरा, ग्रेसिलेरिया और जेलिडियम की बात करेंगे। चलिए आगे बात करते हैं अब ब्रायोफाइट्स की। क्या ब्रायोफाइट्स की बात करेंगे बेटा, क्या है ब्रायोफाइट्स की। तो अभी सब शैवालों की बात की, एक तुलनात्मक जो चीज है वो आपको याद रखना है, कैसे कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं। ये टेबल, ये टेबल से याद करना जल्दी समझ में आएंगे आपको। ब्रायोफाइट्स के अंदर हम बात करते हैं, इन्हें कहते हैं पादप जगत के उभयचर। क्या कहते हैं? पादप जगत के उभयचर कहा जाता है। क्या पादप जगत के उभयचर कहा जाता है? क्योंकि उनको लैंगिक जनन को पूरा करने के लिए जल की आवश्यकता होती है, ठीक है, उनको वाटर चाहिए होता है अपना सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पूरा करने के लिए। फिर ब्रायोफाइट के अंदर खास बात है कि इनके अंदर जो है रूट जैसे, है ना, और स्टेम जैसे, लीफ जैसी संरचनाएं होती है, थैलोइड बॉडी होती है। यानी ब्रायोफाइट्स के अंदर जो बॉडी है वो थैलस जैसी है। क्या है? थैलस के समान ही मानते हैं, ठीक है। सेकंड, यहां पर ध्यान रखना एम्ब्रियो मिलेगा। क्या भाई, यहां पर हम बात करते हैं एम्ब्रियो मिलेगा, भ्रूण यहां पर आ जाता है, ध्यान रखना एम्ब्रियो होगा पर ये नॉन वैस्कुलर होंगे। क्या संवहन ऊतक नहीं होते, नॉन वैस्कुलर प्लांट है, असंवहनीय होते हैं। क्या? असंवहनीय होते हैं, याद रखना। तो एल्गी भी थैलस जैसा ही होता है, पर ध्यान रखना यहाँ रूट जैसी, स्टेम जैसी, लीफ जैसी संरचनाएं पाई जाती है, याद रखना। यहाँ भ्रूण आ जाएगा पर संवहन ऊतक नहीं होंगे ब्रायोफाइट्स के अंदर। इन्हें क्या कहा जाता है? एम्फीबियन। क्या कहा जाता है? एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाएगा। क्या? एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाएगा। ये इंपॉर्टेंट चीज है। ब्रायोफाइट के अंदर जो सवाल बनता है वो बनेगा मुख्य अवस्था क्या है। इनमें मुख्य अवस्था गैमेटोफाइट होती है, युग्मोद्भिद होती है। क्या है ना, युग्मोद्भिद ध्यान रखना। क्या अगुणित जो युग्मोद्भिद अवस्था है वो मुख्य अवस्था होगी, या स्पोरोफाइट भी होगा। पर एक चीज मैं अगर बात करूं इसमें आपको समझाने की, दो चीजें हैं इसमें, गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट। गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट की अगर हम बात करते हैं इसमें तो याद रखना ये हैप्लोइड होते हैं, स्पोरोफाइट जो होते हैं वो डिप्लॉइड होते हैं। ये जो गैमेटोफाइट है ये मुख्य अवस्था, मेन, मेन स्टेज है, मुख्य अवस्था मानी जाएगी, ध्यान रखना। स्पोरोफाइट जो है वो डिपेंडेंट है, क्या है? डिपेंडेंट होगी, ध्यान रखना। परजीवी कह सकते हैं, निर्भर। डिपेंडेंट का मतलब ये निर्भर अवस्था है। क्या है ये? निर्भर अवस्था रहेगी, है ना। ये जो बात करते हैं ये गैमेट्स बनाएंगे, क्या बनाएंगे? ये गैमेट्स बनाएंगे और ये स्पोर बनाएंगे। क्या बनाएंगे? स्पोर्स यानी बीजाणुओं का निर्माण करेंगे। तो ध्यान रखना गैमेटोफाइट जो होती है वो मेन स्टेज मानी जाती है, मुख्य अवस्था। स्पोरोफाइट निर्भर अवस्था मानी जाएगी, यानी यहाँ एन भी है, टू एन बी है। हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल को शो करते हैं, इसका मतलब ये हैप्लोडिप्लोन्टिक, ठीक है ना, अगुणित द्विगुणित जीवन चक्र को प्रदर्शित करते हैं। ये चीजें अच्छी है, इंपॉर्टेंट है। और यहां जो देखो, यहां मुख्य अवस्था ये है तो ये फोटोसिंथेसिस का काम करेगी भाई। क्या? फोटोसिंथेटिक ये है, क्या है? फोटोसिंथेटिक होगी, प्रकाश संश्लेषी होगी जो उसको खाना खिलाएगी, ठीक है, क्योंकि मुख्य अवस्था यही है, खाने का निर्माण यही करेगी, ध्यान रखना। ये डिपेंडेंट है खाने के लिए, इस पर निर्भर करेगी। ये कुछ बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको ध्यान रखनी होगी। और ब्रायोफाइट के अंदर अगर हम बात करते हैं स्टेज की, तो ब्रायोफाइट जो होते हैं हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो यहां पर अगुणित और द्विगुणित जीवन चक्र पाया जाएगा। आप देख सकते हैं मुख्य अवस्था ध्यान रखना युग्मोद्भिद होगी। क्या? युग्मोद्भिद होगी, बीजाणुभिद को इस पर निर्भर रहना पड़ेगा, ठीक है ना, बिल्कुल।
अब जो हम बात करते हैं इसके अंदर, यहां जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है भाई, ठीक है ना, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज की बात करते हैं, यहां आप देख सकते हैं ये ncert के अंदर जो दे रखे हैं आर्किगोनियोफोर, गेमा कप, ठीक है ना बेटा। अब आपको पहचाना एक फोटो किसका है, ये है मार्केंशिया का। क्या है? मार्केंशिया का है। क्या मार्केंशिया की बात की जा रही है? क्या मार्केंशिया की बात की जा रही है? और इस पे सवाल जरूर पूछा जाता है। क्या सवाल पूछा जाता है? अब देखिए यहाँ आर्किगोनियो और या एंथ्रीडियो दे रहे, तो एक मेल एक फीमेल है, तो आप देख सकते हैं आर्की का मतलब फीमेल है और एंथ्रीडियोफोर का मतलब ये कौन है? मेल पार्ट है, और ये कौन है भाई? फीमेल पार्ट है। क्या है? फीमेल पार्ट है, सही है। तो प्लांट देख सकते हैं आप, ये मेल प्लांट हो गया, ये फीमेल प्लांट हो गया। आर्कीगोनियोफोर ये आर्कीगोनियम है और यहां एंथ्रीडियोफोर पर लगा क्या एंथ्रीडियम होता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा यहां पर ये जो सेक्स ऑर्गन की बात करेंगे एंथ्रीडियम, और यहां जो हम बात करेंगे इसके अंदर ये हो गए आर्कीगोनियम होते हैं, पुधानी और स्त्रीधानी, क्या बोलते हैं हिंदी में इसको? पुधानी, और यहां बात करते हैं स्त्रीधानी। ये तो स्त्रीधानी है ना, फीमेल वाला है, तो इसको ध्यान रखना बेटा, स्त्रीधानी कहते हैं और इसको हम कहते हैं पुधानी, ठीक है। गेमा कप, गेमा कप के अंदर बात करते हैं, यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है गेमी। क्या है? गेमी, जो हरी ग्रीन कलर की, ध्यान रखना बच्चों, है ना, ग्रीन कलर की, ठीक है। और हम बात करते हैं एसेक्सुअल बर्ड है, क्या? अलैंगिक कलिकाएं होती है, ठीक है, मल्टी सेलुलर होती है, ध्यान रखना, बहुकोशिकीय हरी, है ना, अलैंगिक जो कलिकाएं होती है उसे गैमी कहा जाता है, जो गेमा कप पर उपस्थित होती है। क्या? गेमा कप पर उपस्थित होती है, याद रखना। राइजोइड्स की बात करते हैं जो रूट के समान होते हैं, रूट्स लाइक, क्या? रूट्स लाइक होते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट एक कोशिकीय है, क्या है? यूनिसेलुलर होते हैं। क्या होते हैं? यूनिसेलुलर होते हैं, याद रखना। फ्यूनेरिया में ये बहुकोशिकीय होते हैं। तो ये कुछ मोटी मोटी बातें हैं। तो यहां एक सवाल बनेगा, अलैंगिक संरचनाएं क्या है? गेमी है, जो गेमा कप के अंदर मिलेगी, राइजोइड्स मूल की तरह काम करेंगे। और ये आप देख सकते हैं स्त्रीधानी, ये पुधानी, इसका मतलब मार्केंशिया में फीमेल और मेल जो प्लांट है वो अलग अलग होते हैं। क्या? अलग अलग होते हैं, याद रखिएगा। यानी ये डायोसियस प्लांट होता है। क्या? डायोसियस प्लांट होता है, ठीक है। इसके अलावा जो क्वेश्चंस की बात करते हैं, जो स्त्रीदानी होती है वो फ्लास्क जैसी होती है, जो मेल होते हैं वो गोलाकार होते हैं, अंडाकार होते हैं, ठीक है। इन पुधानी एंथ्रीडियम से हम बात करते हैं, एंथेरोजॉइड्स निकलते हैं। क्या एंथेरोजॉइड्स की बात करेंगे? क्या एंथेरोजॉइड्स की बात करेंगे?
याद रखना जो द्विकशाभिकी होते हैं, क्या द्विकशाभिकी होते हैं? NEET में सवाल आ चुका है, बाईफ्लेजिलेट होते हैं। क्या बाईफ्लेजिलेट्स होते हैं? याद रखना द्विकशाभिकी पुमणु जो इससे निकलेंगे और ये पानी में तैरते हुए मादा के पास पहुंचेंगे और जो निषेचन है वो पानी के भीतर, यानी हम बात करते हैं पानी के द्वारा होगा और ना फीमेल के भीतर होगा। क्या? फीमेल के भीतर होगा। तो ये जो इसमें एंथेरोजोइड्स जाएंगे, बाईफ्लेजिलेट्स होंगे, ये NEET में आ चुका क्वेश्चन, कैसे होते हैं? बाईफ्लेजिलेट्स होते हैं और पानी के द्वारा ये फीमेल के पास पहुंचेंगे और फीमेल के अंदर ही क्या होगा? निषेचन होगा, युग्मनज बनेगा, एम्ब्रियो बनेगा। ठीक है, ये चीजें वहां देखने को मिलेगी। उसके बाद ncert कहती है फ्यूनेरिया के बारे में। क्या भाई फ्यूनेरिया की बात करती है? क्या फ्यूनेरिया की बात करती है? और फ्यूनेरिया की अगर हम बात करते हैं, हटकर बात क्या है? फ्यूनेरिया किसमें आता है? मॉस में आता है। किसमें आता है? मॉस में आता है। जबकि मार्केंशिया की बात करते हैं, ये लीवर वर्ड का एग्जाम्पल है। क्या है? लीवर वर्ड का एग्जाम्पल है। टू द पॉइंट पूछा जाएगा। लीवर वर्ड का फेवरेट एग्जाम्पल मार्केंशिया, इसके अलावा रिक्शिया भी आता है, ठीक है ना। तो यहां जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये गैमी वाला सवाल ही बनेगा NEET के अंदर। क्या? गैमी वाला। और ये चीजें भी याद रख सकते हैं, ठीक है। एंथेरोजॉइड्स ये जाएंगे फीमेल के पास, ठीक है। हाँ, फ्यूनेरिया की बात की जाती है तो आप देख सकते हैं कैप्सूल, सीटा, लीव्स, ये स्पोरोफाइट वाला भाग है। मैंने अभी कहा था मुख्य जो संरचना वो गैमेटोफाइट युग्मोद्भिद होती है, मॉस की बात की जा रही है। और यहां आप देख सकते हैं राइजोइड्स जो है वो मल्टी सेलुलर है। क्या है बेटा? मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर है, बहुकोशिकीय संरचना है। क्या है? बहुकोशिकीय। जबकि मार्केंशिया के अंदर ये एक कोशिकीय होती है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज, गैमेटोफाइट पूरे पादप जगत में लीफ वाला होता ही नहीं है। पहली खास बात, मॉस के अंदर ही गैमेटोफाइट पत्तियों युक्त होता है, पूरे पादप जगत में ऐसा कहीं देखने को नहीं मिलता है। जी हां, पत्तियों वाला युग्मोद्भिद गैमेटोफाइट केवल मॉस की खास विशेषता मानी जाएगी। स्पोरोफाइट कैप्सूल के अंदर स्पोर मदर सेल होगी और ये आगे चलकर बच्चों स्पोर्स बनाएगी। क्या बनाएगी? स्पोर्स बनाएगी। और यहां स्पोर का बाहर निकलना सबसे ज्यादा विकसित माना जाता है। मोस्ट एडवांस मेथड है ये, मोस्ट डेवलप, ध्यान रखना ncert में दे रखा है, मोस्ट एलोबरेटेड स्पोरोफाइट के अंदर जो स्पोर मुक्त होते हैं, ठीक है ना, सबसे ज्यादा डेवलप माना जाता है मॉस के अंदर। जी हाँ, स्पोरोफाइट के अंदर जो ऊपर कैप्सूल दिख रहा है जिसमें स्पोर मदर कोशिकाएं होगी, सेल होगी, जो आगे स्पोर बनाएगी, मोस्ट डेवलप माना जाता है। जी हाँ, क्लियर है।
कैप्सूल, सीटा, नीचे फुट वाला पार्ट, तीन पार्ट होते हैं, कैप्सूल, सीटा और फुट, ठीक है। ये लीव्स वाला बाहर दिख रहा है, ये गैमेटोफाइट है, खाना ये बनाएगा, ठीक है। ये आंशिक रूप से निर्भर करता है, कुछ फोटोसिंथेसिस कर सकता है, आंशिक रूप से हम बात करते हैं ये युग्मोद्भिद पर निर्भर रहेगा। ये फ्यूनेरिया में मोटी मोटी बातें आपको ध्यान रखनी है। अगर पूछे स्पोर का जो बात करते हैं डिस्पर्जन होता है, जो बीजाणु मुक्त होते हैं वो सबसे ज्यादा विकसित कहाँ देखने को मिलता है, मॉस या फ्यूनेरिया के अंदर देखने को मिलेगा। और एक अच्छी चीज मॉस के अंदर है, मॉस के अंदर जो है प्रोटोनीमा, क्या प्रोटोनीमा जो है, क्या प्रोटोनीमा जो है अलैंगिक जनन का मेन है। वहां गैमी था और यहां प्रोटोनीमा संरचना होती है। यही प्रोटोनीमा आगे चलकर हम बात करते हैं भाई किसके, है ना, ये जो स्पोर से बनती है बेटा, ध्यान रखना, स्पोर से बनती है, है ना, यही स्पोर आगे चलकर प्रोटोनीमा बनाते हैं, ध्यान रखना। और प्रोटोनीमा आगे चलकर सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनाते हैं, क्या बनाते हैं, सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनाते हैं, जो एक श्यान अवस्था है, ठीक है, ग्रीन अवस्था है। और आगे चलकर ये लीफी गैमेटोफाइट बनाएगा, क्या बनाएगा, लीफी गैमेटोफाइट बनाएगा। ncert में लिखी हुई लाइन है, यानी जो पत्ती वाला युग्मोद्भिद है वो सेकेंडरी प्रोटोनीमा से बनता है और ये प्रोटोनीमा स्पोर या बीजाणु से बनता है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। समझ में आ गई चीजें। चलिए, और अब एक बेहतरीन सवाल जो है इसमें पूछा जाएगा, इसमें स्फैग्नम के बारे में। क्या स्फैग्नम के बारे में अच्छा सवाल है जो neet में पूछा जाता है, पीट फ्यूल कहां से मिलता है? जी हाँ, पीट फ्यूल कहां से मिलता है, पीट कोयला कहां से मिलता है, स्फैग्नम से मिलता है, ठीक है। और वाटर होल्डिंग की बात करते हैं, पैकिंग सब्सटेंस के अंदर इसकी भूमिका देखने को मिलती, क्या पदार्थों के पैकेजिंग के अंदर जो हम बात करते हैं वहां इसकी भूमिका मिलती है, है ना, शिपमेंट में हम बात कर सकते हैं। पर पीट फ्यूल के लिए स्फैग्नम का नाम सबसे इंपॉर्टेंट है, neet का फेवरेट क्वेश्चन रहा है, रहा है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है ब्रायोफाइट्स के अंदर। चलिए उसके बाद हम बात करते हैं इसमें, बाकी तो नॉर्मल चीजें हैं, मिट्टी को बांधना, मिट्टी का अपरदन रोकना, ये सब पता है आपको, ठीक है ना, ये सब पता है आपको। और एक जो चीज हम बात कर सकते हैं, जो मॉस होते हैं, क्या मॉस होते हैं, वो पारिस्थितिकी अंदर, इकोलॉजिकल सक्सेशन के अंदर भूमिका निभाते हैं, है ना। ये अच्छा सवाल हो सकता है, इकोलॉजिकल सक्सेशन, अनुक्रमण, क्या भाई, पारिस्थितिकी अनुक्रमण के अंदर, पारिस्थितिकी अनुक्रमण के अंदर याद रखना, पारिस्थितिकी अनुक्रमण के अंदर जो है इनकी भूमिका देखने को मिलेगी मॉस की। लाइकेन के बाद इन्हीं का नंबर आता है, ठीक है, ये चीजें अच्छी है।
उसके बाद टेरिडोफाइट्स की बात करते हैं तो टेरिडोफाइट्स में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, यहां भी वाटर की रिक्वायरमेंट रहती है। मोटी मोटी जो सवाल यहां से पूछे जाते हैं मैं बता देता हूं। यहां गैमेटोफाइट और जो क्वेश्चन बनेगा इसमें टेरिडोफाइट पे बहुत अच्छा सवाल है, तो मैं सीधी सटाक बात करूंगा। यहां पे पहला अच्छा है कि ये फर्स्ट वैस्कुलर प्लांट है। क्या भाई, यहां पर हम बात करते हैं सवन उत्तक आ जाते हैं तो इनको वैस्कुलर प्लांट कहा जाता है, ठीक है। ये यहाँ पे सीड नहीं होते हैं, पर पहली पहली बार जाइलम और फ्लोएम की बात की जाएगी, वैस्कुलर प्लांट पहले कौन से होते हैं, टेरिडोफाइट्स होते हैं, ठीक है। धरती पर जो सबसे पहले हम कह सकते हैं सफल पादप के रूप में वैस्कुलर प्लांट टेरिडोफाइट्स है। यहां जो हम बात करते हैं दो चीजों की और जो अच्छा सवाल बन सकता है, गैमेटोफाइट और हम बात करते हैं स्पोरोफाइट पे एक अच्छा और बेहतरीन सवाल माना जाता है। यहां भी हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल है, पर उसमें भी लोचा क्या है ध्यान से देखिएगा। यहां भी गैमेटोफाइट एन है, यहां स्पोरोफाइट भी टू एन है, कोई नई चीज नहीं है। पर यहां गैमेटोफाइट जो बात करते हैं मेन नहीं है, मतलब यहां पर यह प्रकाश संश्लेषी है, फोटोसिंथेटिक है, याद रखना ये फोटोसिंथेटिक है, प्रकाश संश्लेषी है। अरे भाई ये भी प्रकाश संश्लेषी है, क्या ये भी फोटोसिंथेटिक है? अरे ये भी फोटोसिंथेटिक है, तो इसका मतलब ये भी अपना खाना बना सकती है, ये भी खाना बना सकती है। ये जो हम बात करते हैं शॉर्ट टाइम के लिए होती है, क्या भाई शॉर्ट टाइम के लिए होती है। ncert कहती है जो ये बात करते हैं ये भी ग्रीन है और मल्टी सेलुलर होती है, है ना। और खास बात, इसे एक टेक्निकल नाम दिया ncert ने, प्रोथैलस। क्या? प्रोथैलस कहा जाता है। तो याद रखना टेरिडोफाइट के अंदर जो प्रकाश संश्लेषी संक्षिप्त काल की हरी बहुकोशिकीय संरचना गैमेटोफाइट है उसे प्रोथैलस कहा जाता है। ये भी फोटोसिंथेटिक है, पर बच्चों ध्यान रखना ये मेन स्टेज है। क्या है ये? मेन स्टेज होती है। मुख्य अवस्था कौन होगी अगर पूछ लिया जाए तो स्पोरोफाइट होगी, पर यहां गैमेटोफाइट निर्भर नहीं कर रहा है। ध्यान रखना किसके अंदर गैमेटोफाइट, यानी कोई भी निर्भर नहीं है, आपस में आराम से फ्री है, ये अपनी जिंदगी जी रहा है, ये अपनी जिंदगी जी रहा है, है ना, क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषी, ये भी प्रकाश संश्लेषी, इसका मतलब कोई किस पर निर्भर नहीं करता। मेरी बात याद रखिएगा, क्योंकि अगर पूछे मुख्य अवस्था क्या है, स्पोरोफाइट, पर निर्भर कोई नहीं कर रहा। ये खाना बना सकता है, ये खाना बना सकता है, पर ये संक्षिप्त अवस्था है। क्या संक्षिप्त अवस्था है? शॉर्ट टाइम होती है, इसे प्रोथैलस कहा जाता है। क्या? प्रोथैलस कहा जाता है। और लास्ट लाइन जो हम बात करेंगे, ये भी हैप्लोडिप्लोन्टिक होते हैं। क्या भाई? हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल, ठीक है, टेरिडोफाइट में भी यही होता है।
है ना, अगुणित द्विगुणित जीवन चक्र चलेगा। पर ध्यान रखना मेन स्टेज पूछ ली जाए तो उत्तर क्या होगा, स्पोरोफाइट। पर दोनों ही एक दूसरे पर निर्भर नहीं करते हैं, अलग अलग जिंदगी जिएंगे। और अच्छा सवाल, जी हाँ, जो टेरिडोफाइट से पूछा जाता है, जिसमें हम कहते हैं इसमें जो माइक्रोस्पोरोफिल है, माइक्रोस्पोरोफिल छोटी छोटी पत्तियां और मेगास्पोरोफिल बड़ी बड़ी पत्तियां, ये क्वेश्चन आ चुके हैं। तो हम बात करेंगे इसके अंदर जो पत्तियां हैं वो एक जटिल संरचना का निर्माण करती है जिसे कौन या स्ट्रोबिलाई कहा जाता है, ठीक है। लघुपर्ण और दीर्घपर्ण के उदाहरण पूछे जाते हैं, सम बीजाणु विषम बीजाणु के उदाहरण पूछे जाते हैं। टेरिडोफाइट में यही सवाल बना अभी तक, क्या यही सवाल बना है बेटा, ठीक है ना। तो यहां माइक्रोस्पोरोफिल और मेगास्पोरोफिल की बात की जा रही है। तो देखिए छोटी पत्तियां लघु है और बड़ी पत्तियों की बात की, पत्तियों की बात की जा रही है। तो माइक्रो का मतलब सेल याद रखना, माइक्रो सेल, माइक्रो सेल याद रखना, माइक्रो मतलब छोटा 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 सेल, S E L S है ना, सेलेजिनेला ई, यहां बात करेंगे इसके अंदर इक्विसिटम, एल लाइकोपोडियम, ये एनसीईआरटी की बात करेंगे। मेगास्पोरोफिल के अंदर बड़ी बड़ी फन, ध्यान रखना बच्चों, टेरिस, टेरिस इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यही पूछे जाएंगे, टेरिडियम, ड्रायोप्टेरिस है ना। तो ये सारी चीजें बेटा, मार्शिलिया, ये सब बड़ी पत्तियां होती है, मेगा या मैक्रोस्पोरोफिल कह सकते हैं, टेरिस, टेरिडियम, ये सब फर्न कहलाते हैं। एनसीईआरटी एक शब्द में कहती है फर्न्स। फर्न्स अगर हम बात करते हैं तो वो मेगास्पोरोफिल आएगी, बड़ी पत्तियां होगी, और माइक्रोस्पोरोफिल में सेल, छोटा cell, micro cell, S E L, Selaginella, Equisetum, Lycopodium, ठीक है ना। आ गई मैंने समझ में, टेरिस, टेरिडियम, ड्रायोप्टेरिस, मार्शिलिया, मेगास्पोरोफिल है, एनसीईआरटी के अंदर याद रखना बेटा, ठीक है। चलिए एक और बेहतरीन सवाल जो neet में पूछा जाता है, जी हाँ, वो है इसके अंदर दो तरह के स्पोर बनते हैं यहाँ पे, माइक्रोस्पोर और एक है इसके अंदर बात करते हैं इसमें, ठीक है ना, जिसे कहेंगे होमो और हेट्रो। पहले लिख देते हैं, एक अच्छा सवाल है होमोस्पोर सम बीजाणु, और दूसरा बच्चों में बात करते हैं हेटेरोस्पोर विषम बीजाणु। ये एग्जाम्पल ही पूछे जाते हैं neet के अंदर। सम बीजाणु और विषम बीजाणु की बात करेंगे। सम बीजाणु डायरेक्ट प्रश्न है, यही neet का सवाल बनता है। सम बीजाणु और विषम बीजाणु की बात की जाएगी। सम बीजाणु और विषम बीजाणु पर सवाल पूछे जाते हैं, ये neet के फिक्स क्वेश्चन है। होमो का मतलब एक जैसा, उसमें याद रखना एल पी ई डी, ठीक है ना। यहां देखिए इसके अंदर एल पी ई डी के अंदर जो है लाइकोपोडियम, टी पी साइलेंट है बेटा, टेरिस, टेरिडियम सब आ जाएंगे, इक्विसिटम और यहां पे ड्रायोप्टेरिस, ड्रायोप्टेरिस, ड्रायोप्टेरिस की बात करेंगे, ठीक है ना, एक जैसा, ठीक है ना, पेड़ है ना, लेपी या पेड़ जो भी कह सकते हैं इसके अंदर बेटा, ठीक है। और यहां जो हम बात करते हैं इसमें हेट्रो के अंदर ध्यान रखना मासी, क्या याद रखोगे? मासी याद रखना है। क्या मासी की बात कर सकते हैं बेटा? मासी याद रखना, मासी है ना, विषम के अंदर मासी याद रखना। मासी में कौन आ गया? मार्शिलिया। ए का मतलब बच्चों एजोला, क्या एजोला? एस का मतलब है सेलाजिनेला, ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, साल्विनिया और आइसोइटिस, आइसोइटिस, ठीक है ना, आइसोइटिस की बात करते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल है वो विषम बीजाणु के हैं जो ध्यान रखिएगा बेटा, ठीक है। तो ये चीजें सबसे इंपॉर्टेंट है जो neet में पूछी जा रही है। विषम बीजाणु जो होते हैं वो एक्वेटिक होते हैं, ध्यान रखना, जलीय होते हैं। क्या होते हैं बेटा ये सब? जलीय होते हैं, ध्यान रखिएगा, एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारे के सारे जो दिख रही है मासी की बात कर रहे हैं, ये ज्यादातर कैसे होते हैं? जलीय होते हैं, एक्वेटिक होते हैं। क्या होते हैं? मोस्टली एक्वेटिक होते हैं और ज्यादा डेवलप माने जाते हैं, मोर डेवलप कह सकते हैं बच्चों। क्या मोर डेवलप कह सकते हैं? अगर पूछा जाए ज्यादा विकसित कौन है, विषम बीजाणु है। इसलिए टेरिडोफाइट में एक लाइन आती है, सीड हैबिट, बीज प्रकृति की शुरुआत कौन करते हैं? जलीय एक्वेटिक टेरिडोफाइट करते हैं, याद रखना। बीज प्रकृति की शुरुआत हेटेरोस्पोरस से ही होती है, बीज प्रकृति की शुरुआत यहीं से होती है बच्चों, जो ध्यान रखना, ठीक है ना। सीड हैबिट की बात करते हैं, सीड हैबिट यानी बीज प्रकृति की शुरुआत यहीं से होती है। एक फेवरेट क्वेश्चन है जो पूछा जाता है और अभी neet में एक सवाल आया है जी, जी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बेटा याद करने के लिए आप लोग, ठीक है। और यहां जो अगर मैं बात करता हूं, यहां एक क्वेश्चन पूछा गया था, कौन कौन की बात करते हैं या स्ट्रोबिलाई की बात करते हैं बेटा, कौन या स्ट्रोबिलाई होते क्या है? जो पत्तियां होती है, स्पोरोफिल का एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर होता है। क्या जो हम बात करते हैं इसमें compact structure, compact structure of leaf of sporophyll कह सकता हूं, पत्तियों का, पत्तियों का जो एक जटिल संरचना है जिसे कौन कहा जाता है, जिसमें स्पोरेंजिया होंगे, माइक्रोस्पोरेंजिया, मेगास्पोरेंजिया, ये सब चलेगा। और ncert क्या कहती है? ncert कहती है इस कौन के अंदर इतना सितम कौन सहेगा, इतना सितम कब से कौन सहेगा भाई, कितना पढ़ा रहे हो तो कौन सहेगा, इतना सितम कौन सहेगा, है ना, इतना इक्विसिटम, इक्विसिटम, इतना सितम, इक्विसिटम, है ना, ठीक है ना। और एक याद रखना, सेलाजिनेला, शेला, शेले का शेला जो भी याद रख सकते हो आप। दो एग्जाम्पल है, इक्विसिटम और सेलेजिनेला, ठीक है। कौन में दो एग्जाम्पल दे रखे हैं ncert में और ये neet में सवाल आ चुका है, ध्यान रखना। तो ये मोटी मोटी बातें थी और ncert लास्ट में कहती है एग्जाम्पल बता दो भैया, एग्जाम्पल बता दो, जिसमें हम कहते हैं सिलोप्सिडा। क्या सिलोप्सिडा की बात करते हैं हम, बात करते हैं लाइकोप्सिडा की बात करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं इसके अंदर, ठीक है ना भाई, स्फिनोप्सिडा और लास्ट टेरी है ना, टेरोप्सिडा या फिलिकॉप्सिडा, टेरोप्सिडा या फिलिकॉप्सिडा की बात करते हैं, याद रखिएगा। और इसमें एग्जाम्पल सिंपल सा ncert की जो चीज दे रखी है वो याद रखें। सिलोप्सिडा में ncert कहती है सिलोटम, सिंपल सा याद रखने का है, सिलोटम याद रखना, सिलोटम बस। लाइकोप में like, I like Sheila, I like Sheila, देखो कोई भी नाम I like Sheila याद रख लो, I like Sheila, I like like lycopodium है ना, क्लब मॉस, क्लब मॉस, सेलाजिनेला, ठीक है, ये चीज याद रखना भाई, सेलाजिनेला, लिटिल क्लब मॉस, संजीवनी, स्पिनोप्सिडा, स्पिनोप्सिडा, इतना, सिर्फ इतना, इक्विसिटम, सिर्फ इतना सीतम, सिर्फ इक्विसिटम। और टेरोप्सिडा में टेरिस, ड्रायोप्टेरिस, फर्न सब यही आ जाते हैं बेटा, टेरिस, ड्रायोप्टेरिस, मुझे लिखने की जरूरत नहीं है, बाकी सारे यहाँ पे एजोला, साल्विनिया, सारे के सारे यहाँ पे आएंगे बेटा, सारे बच्चे हुए यहीं याद रखना है, ठीक है। ये ncert की एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है जो आपको याद रखना होगा बेटा, ठीक है ना। हाँ, तो ये सिलोप्सिडा याद रह जाएगा, मैच द कॉलम में क्वेश्चन बनेगा, है ना। I like Sheila, like lycopodium, Sheila, Selaginella, सिर्फ इतना सीतम, इक्विसीटम, और बचे हुए सारे यहां पर आएंगे, जितने भी बच गए हैं वो सब नीचे याद रखना, टेरोप्सिडा के अंदर, फिलिकॉप्सिडा में, एजोला धान के अंदर, एजोला पता है नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाला है, चावल के उत्पादन को बढ़ा देता है, एजोला यहीं आता है, ठीक है। जो बात करते हैं फर्न्स यहीं आते हैं, हॉर्स टेल जिसे कहते हैं इक्विसीटम को, क्या कहते हैं इक्विसीटम को? हॉर्स टेल के नाम से जानते हैं, ध्यान रखना, हॉर्स टेल के, घोड़े की पूंछ जैसा दिखता है इक्विसीटम, ठीक है। ये सारी चीजें जो है क्वेश्चन बनेगी। चलिए इसी के साथ इसको सकते हैं समाप्त, और लास्ट बच गया है जिम्नोस्पर्म। क्या जिम्नोस्पर्म की बात करते हैं बच्चों, क्या जिम्नोस्पर्म की बात करते हैं? और जिम्नो का मतलब क्या है? जिम्नो का मतलब है नग्न, है ना, यानी फ्रूट से जो कवर नहीं होते, seed is not covered by fruit, ठीक है। तो जिम्नोस्पर्म यानी अनावर्त बीजी, क्या है? अनावर्त बीजी की बात करते हैं, नेकेड, नेकेड सीड्स कह सकते हैं, है ना, नेकेड सीड्स कह सकते हैं, है ना, जिसे कहते हैं जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म में क्वेश्चन क्या बनेगा? जिम्नोस्पर्म में जो क्वेश्चन बनता है, ठीक है ना भाई, तो चीज ध्यान रखना, कॉरेलॉइड रूट्स क्या होती है, ठीक है। दूसरी जो हम बात करते हैं इसमें माइकोराइजा क्या होता है, और पाइनस पे सवाल पूछे जाते हैं। फिक्स क्वेश्चन है यहाँ जिम्नोस्पर्म से। अगर मैं बताऊं आप लोगों को, पहला जो क्वेश्चन बनता है इसमें कॉरेलॉइड रूट्स पे बनेगा। क्या बनेगा? कॉरेलॉइड रूट्स पे, है ना। तो साइना के बिना, एना के बिना, है ना, कोरा कागज। क्या भाई यहां याद रखना, एना के बिना, एना के बिना, एना बिना, साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया याद रखिएगा, साइनोबैक्टीरिया प्लस, है ना, साइकस। ध्यान रखना, साइकस और एनाबीना का जो रिश्ता है, ठीक है, एनाबीना और साइकस के बीच में बात करते हैं, वो कॉरेलॉइड रूट्स कहलाता है। अच्छा सवाल है, पहला अच्छा सवाल ये जो पूछा जा सकता है। एनाबीना और साइकस के संबंध को कॉरेलॉइड रूट्स कहा जाता है। दूसरा पूछा जाएगा माइकोराइजा, क्या माइकोराइजा की बात की जाएगी, और इसमें याद रखना माइकोराइजा का मतलब क्या है। जी हाँ, हम बात करते हैं फंगस, क्या भाई फंगस की बात करते हैं, और, और हम बात करते हैं रूट्स ऑफ पाइनस, पाइनस की जड़ों के साथ हम बात करते हैं जो संबंध है। पाइनस के बीजों का अंकुरण माइकोराइजा के बिना कभी नहीं हो सकता, neet का सवाल है। माइकोराइजा में कवक होगा, पाइनस की जड़ें होगी, और ये फास्फोरस के अवशोषण में बहुत जबरदस्त भूमिका निभाता है। वैसे ग्लोमस वंश जो है वो भी भूमिका निभाते हैं, ध्यान रखना फंगस के अंदर, ठीक है। तो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब पाइनस की बात छिड़ी है, जब पाइनस की बात छिड़ी है तो याद रखना इसमें विंग्ड पॉलन्स होते हैं, पंख वाले परागकण कहाँ पाए जाते हैं, ये भी neet का सवाल आ चुका है। पंख वाले परागकण कहाँ पाए जाते हैं? पाइनस में पाए जाते हैं। ये भी अच्छा सवाल है। तो ये दो चीजें अच्छी है। उसके बाद एक और तीसरी चीज पूछी जाती है, इनमें पत्तियां जो है बहुत नुकीली होती है, ठीक है, क्या होती है? नुकीली पत्तियां पाई जाती है। चलो देखो, तो अगर हम बात करते हैं इनके अंदर लीफ की बात करते हैं, needle like, needle like leaf होती है, पत्तियां जो होती है सुई जैसी होती है, पहली बात। दूसरी बात बच्चों याद रखना, इनमें जो स्टोमेटा होते हैं वो अंदर धसे होते हैं, संकन स्टोमेटा कहते हैं। स्टोमेटा यानी रंध्र अंदर की तरफ धसे होंगे। दूसरी बात। तीसरी बात हम बात करते हैं इसमें क्यूटीन का लेयर है ना, क्यूटीन लेयर की बात कर सकते हैं। क्या क्यूटीन लेयर होती है इनके अंदर भी। तो नीडल लीफ लाइक संकन स्टोमेटा, क्यूटिकल की बात कर सकते हैं, ठीक है ना, क्यूटीन लेयर की बात कर सकते हैं। तो ये सब क्या है? ये सब जो है ये एडेप्टेशन है। क्या है? एडेप्टेशन की बात करते हैं।
यानी अनुकूलन। तेज हवाएं चलती है, वहां भी तो पानी नहीं है, तो ये वाष्पोत्सर्जन ट्रांसपिरेशन को रोकने का एक बात करते जरिया है। ये सब अनुकूलन कह सकते हैं बेटा। क्या कह सकते हैं? अनुकूलन कह सकता हूं मैं। इनकी पत्तियां छोटी छोटी होगी, सुई के आकार की होगी, धसे हुए रंध्र होंगे, क्यूटिन की लेयर होगी। ये चीजें याद रखिएगा, ठीक है। ये सब अनुकूलन है इन पादपों का। उसके बाद ध्यान रखना जो सबसे लॉन्गेस्ट ट्री के बारे में भी दे रखा है, क्या भाई लॉन्गेस्ट ट्री के बारे में भी दे रखा है, रेडवुड ट्री। क्या दे रखा है? रेडवुड ट्री की बात करते हैं, सिक्वा है ना, दे रखा है। तो ये चीजें ध्यान रखना। सिक्वाया की बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट है, रेडवुड ट्री के अंदर जो दे रखा है, रेडवुड ट्री सबसे लॉन्गेस्ट माना जाता है। उसके बाद जो जनरल चीजें दे रखी है उसमें कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। जिम्नोस्पर्म के अंदर भी वो सेम चीज कौन बनता है, माइक्रोस्पोरोफिल, मेगास्पोरोफिल बनेगा। मोटी मोटी बात अगर मैं कहूं जिम्नोस्पर्म के अंदर तो यहां पर पॉलन सेक बनता है। जी हां, यहां पॉलन सेक बनता है, पर आर्किगोनियम भी पाया जाता है, एंथ्रीडियम नहीं पाया जाता है। जी हां, एंथ्रीडियम एब्सेंट होता है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, एंथ्रीडियम एब्सेंट होगा, यहां पर नहीं पाया जाएगा, है ना। पॉलन सेक होगा, क्या होगा? पॉलन सेक। और आर्किगोनियम भी पाई जाती, ज्यादा संख्या में होती है। आर्किगोनियम यानी मादा वाला भाग होता है, यानी मैनी, एक या दो ज्यादा हो सकता है, मैनी आर्किगोनियम, बहुत ज्यादा भाग देखने को मिलेगा। जिम्नोस्पर्म जो है वो हाँ बात करते हैं अगुणित, जी हाँ अगुणित एंडोस्पर्म भ्रूण होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, है ना, फॉसिल। अच्छा सवाल है, डायोसियस प्लांट का मतलब होता है एक लिंगाश्री पादप। क्या एक लिंगाश्री पादप होता है? अच्छा सवाल है ncert का, याद रखिएगा, याद रखिएगा। या एक पर ही दोनों हैं तो इसे मोनोइसियस कहा जाता है। क्या मोनोइसियस कहा जाता है? और हिंदी में इसे क्या कहेंगे? उभय लिंगाश्रयी। क्या उभय लिंगाश्रयी कहा जाएगा? क्या उभय लिंगाश्रयी कहा जाएगा? अच्छा सवाल है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं जो हटकर आपको ध्यान रखनी होगी। इसके अलावा जिम्नोस्पर्म में आपको ध्यान रखना है ना, जो बात करेंगे हैप्लॉइड एंडोस्पर्म, भ्रूणपोष अगुणित होता है। क्या? भ्रूणपोष अगुणित होता है। दूसरी जो चीज याद रखना, विंड पॉलिनेशन ही होता है इनमें। क्या होता है? हवा द्वारा परागण ही देखने को मिलता है, है ना। और तीसरी बात, जिम्नोस्पर्म के अंदर पॉली एम्ब्रियोनी भी देखने को मिलती है। क्या? बहुभ्रूणता, पॉली एम्ब्रियोनी। क्या? पॉली एम्ब्रियोनी भी देखने को मिलती है, बहुभ्रूणता भी देखने को मिलती है। ये सारे के सारे क्वेश्चन है, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है भाई, क्वेश्चन इसमें देखने को मिलेंगे।
जिंको बाइलोबा याद रखना इसका मेंबर है, जिसे जीवित जीवाश्म मेडन हेयर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। Cycas, Pinus, Cedrus, Ginkgo biloba, ये सब सारे सदस्य इसमें आते हैं। ये मोटी मोटी बातें हमने यहाँ कर ली है। अब एक और खास बात, लास्ट ncert में हैप्लोन्टिक, हैप्लोडिप्लोन्टिक और डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल दे रखा है, ठीक है, जिसमें से एक चीज की बात कर लेता हूं, मोटी मोटी अंतिम बात, जिम्नो और हम बात करते हैं बेटा, है ना। एल्गी की जहां बात की जाती है, एल्गी की जहां बात की जाती है, मेन स्टेज क्या है भाई, मेन स्टेज क्या है, हैप्लोन्टिक है। क्या है ये, हैप्लोन्टिक है, याद रखना। अपवाद क्या है, अपवाद क्या है, अपवाद एच डी पैक है। क्या, एच डी पैक याद रखना। क्या, एच डी पैक याद रखना। एच डी का मतलब हैप्लोडिप्लोन्टिक, हैप्लोडिप्लोन्टिक हो कौन, पॉलीसिफोनिया, याद रखना। अच्छा सवाल है, आ चुका है neet में, पॉलीसिफोनिया, एक्टोकार्पस, एक्टोकार्पस और कैल्प, ये अपवाद है एल्गी के अंदर। एल्गी हैप्लोन्टिक होती है, पर एच डी पैक याद रखना, हैप्लोडिप्लोन्टिक में पॉलीसिफोनिया, एक्टोकार्पस, कैल्प एग्जाम्पल है। इसके अलावा, इसके अलावा जो बात करूंगा डिप्लोन्टिक, यानी डिप्लोन्टिक एल्गी के अंदर फ्यूकस आता है। कौन आता है, फ्यूकस आता है। सारी की सारी एल्गी के जाइगोट में मियोसिस होता है, है ना, इसको छोड़कर एल्गी के अंदर ध्यान रखना, एल्गी का खास है जाइगोटिक मियोसिस। क्या भाई, जाइगोटिक मियोसिस होता है, यानी युग्मनज के अंदर अर्धसूत्री विभाजन होता है, पर यह अपवाद है, इन सब में नहीं होता है बच्चों। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये एक्सेप्शन है। क्या है ये, एक्सेप्शन है। ये सारी की सारी चीजें हैं एक्सेप्ट। ये जो दिख रहा है बॉक्स, ये एक्सेप्ट है, ये एक्सेप्ट है, ठीक है ना, समझ गए बॉक्स, एक्सेप्शन की बात की जाएगी। तो पहला सवाल तो ये आया। उसके बाद जो हम बात कर, याद रखना हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल है, ये अपवाद है, ये सब क्या है, अपवाद है, एक्सेप्शन की बात करेंगे। उसके बाद मैंने आपसे कहा, ठीक है ना, ब्रायो और टेरिडो। क्या बेटा, ब्रायो एंड टेरिडो की बात करते हैं। ब्रायो और टेरिडो के अंदर हम बात करते हैं, क्या है लाइफ साइकिल, हैप्लोडिप्लोन्टिक। क्या होती है, हैप्लोडिप्लोन्टिक, एच डी है, है ना। और हम बात करते हैं जिम्नो, जिम्नो एंड एनजीओ की। क्या, जिम्नो और एनजीओ की बात करेंगे, और ये सब कैसे हैं, डिप्लोन्टिक है। क्या है, डिप्लोन्टिक, यानी द्विगुणित लाइफ साइकिल है, है ना, समझ गए। बीज वाले जितने भी है, जिम्नो और एनजीओ बीज वाले हैं, डिप्लोन्टिक होगा, ठीक है। यहां पर जो है गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट पर निर्भर करता है, याद रखना। मुख्य अवस्था स्पोरोफाइट ही है, मुख्य अवस्था क्या है, स्पोरोफाइट होगी बेटा। मेन जो होती है वो स्पोरोफाइट होती है, इनके अंदर वो चीज याद रखनी है एल ई इसमें ना।
देख सकते हैं बेटा इसमें, तो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए बेटा आ गया, जिम्नो एंजियो की बात करते हैं, कैसा है लाइफ साइकिल, है ना, डिप्लॉन्टिक होगा। ब्रायोटाइडो के अंदर एच डी हैप्लो डिप्लॉन्टिक रहता है, तो दाग याद रखना, डी ए जी दाग, है ना, जो बात करते हैं इसके अंदर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, और अब जो हम बात करेंगे एनिमल किंगडम की। क्या एनिमल किंगडम की बात करते हैं बेटा। अगर एनिमल किंगडम में बात करते हैं तो इसमें जो प्रश्न बनते हैं, तीन सवाल ध्यान रखिएगा, इसमें तीन मेन सेगमेंट है। क्वेश्चन तो इस बार चार पांच क्वेश्चन लेकर जाएगा। अगर हम बात करते हैं इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आधार। पहले क्या है, आधार याद रखना है, फिर नॉन कॉडेट याद रखना है, फिर कॉडेट याद रखना बेटा, ठीक है। तो आधार के बारे में, नॉन कॉडेटा के बारे में, कॉडेटा के बारे में क्या-क्या प्रश्न पूछे जाएंगे। तो अगर शुरुआत की बात की जाए इसमें बेसिस या आधार, उस पर एक क्वेश्चन क्या-क्या जनरेट हो सकता है। इसमें जो हम बात करते हैं, जो पहली चीज़ है इसके अंदर है ना, लेवल जो बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन लेवल की बात करते हैं बेटा। क्या ऑर्गेनाइजेशन लेवल की बात करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन लेवल की बात करते हैं तो आपको पता है इसमें कोशिकीय स्तर, उत्तक स्तर, अंग स्तर, अंग तंत्र स्तर पर जो जीव है उस पर सवाल बन सकता है। क्या उस पर पहला सवाल बनता है, एग्जाम्पल एग्जाम्पल याद रखना है बेटा। क्या सेल लेवल पर, टिश्यू लेवल पर, है ना, हम बात करते हैं इसके अंदर टिश्यू के बाद क्या आएगा, ऑर्गन, और ऑर्गन सिस्टम लेवल पर हम बात करेंगे। क्या ऑर्गन सिस्टम लेवल पर हम बात करेंगे तो इसमें क्या-क्या चीजें हो सकती है, ठीक है। तो यहां टू द पॉइंट याद रखना आपको, सेल के अंदर याद रखना बेटा पॉरीफेरा। क्या पॉरीफेरा मल्टी सेलुलर है, पर इनको सेलुलर लेवल की ही बात करते हैं। टिश्यू लेवल की बात करते हैं तो सिलेंट्रेटा का नाम आएगा। क्या सिलेंट्रेटा टीनोफोरा का नाम आएगा। ऑर्गन लेवल की बात करेंगे तो प्लेटी हेलमिन्थीस का नाम आएगा, और ऑर्गन सिस्टम की बात करेंगे तो एस्के हेलमिन्थीस टू कॉडेटा की बात की जाएगी। टू द पॉइंट एग्जाम्पल ही आपको यहां पर याद रखने होंगे। बस cell, tissue, organ, organ system, to the point, ये पहला आपको आधार याद रखना होगा। अगर मैं बात करता हूं दूसरा पॉइंट इनके अंदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सिमेट्री क्या होगी, यानी अगर हम बात करते हैं इनके अंदर सममिति की बात की जाएगी। क्या सममिति की बात की जाएगी तो क्या होगा इनके अंदर, सममिति के अंदर देखिए क्या होगा, ठीक है भाई। देखो फास्ट रिवीजन चल रहा है, जिसकी पढ़ा हुआ है तो उसको समझ में बेटा ये चीज है, पढ़ने के बाद ये क्लास का मजा आता है क्योंकि रिवाइज हो जाता है, ठीक है। सममिति की बात करते हैं, असमित है ना, त्रि इसमें बात करते हैं रेडियल सिमेट्री और बाइलेटरल, है ना बेटा, त्रिज्य समिति, और हम बात करते हैं इसके अंदर द्विपार्श्व समिति की बात करते हैं। तीन इसमें हिस्से दे रखे हैं, केवल एग्जाम्पल एग्जाम्पल पढ़ने आपको और कुछ नहीं करना है। अगर मैं कहूं ए सिमेट्री, क्या ए सिमेट्रिक की बात करूंगा, या मैं बात करता हूं रेडियल सिमेट्री की, या मैं बात करता हूं इसमें बाइलेटरल द्विपार्श्व समिति की, क्या द्विपार्श्व समिति की मैं बात करूंगा। उदाहरण सबसे इंपॉर्टेंट होंगे, जी हां, इसमें केवल पोरीफेरा के मेंबर याद रखिएगा, क्या पोरीफेरा का। रेडियल के अंदर जो बात करते हैं सिलेंट्रेटा, क्या सिलेंट्रेटा पढ़ा था, टीनोफोरा हम बात करते हैं, है ना, सीला टीना तारा, है ना, इकाइनोडर्मेटा, वो बाद में लिख देंगे इसमें, शीला टीना तारा, ठीक है ना, सम पोरीफेरा के जो मेंबर है बेटा वो भी आते हैं इसके अंदर। तो सिलेंट्रेटा टीनोफोरा के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट ये देखने को मिलता है। बायलेटरल में बाकी सब, क्या बाकी सब यहां ध्यान रखना है, क्या बाकी सब यहां पे क्या रखना है, ध्यान रखना है। तो सिलेंट्रेटा टीनोफोरा और कुछ मेंबर पोरीफेरा के भी होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है बेटा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इकाइनोडर्मेटा में अलग लिखना चाहता हूं मैं, फेवरेट क्वेश्चन है इकाइनोडर्मेटा का जो फेवरेट क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या इकाइनोडर्मेटा के अंदर जो एडल्ट होते हैं, जो एडल्ट होते हैं और जो लार्वा है, दोनों में अलग-अलग तरह की सममिति पाई जाती है। सवाल बस यही बना है और यही आता है। एडल्ट रेडी होते हैं, एडल्ट रेडी होते हैं, अर्य समिति को प्रदर्शित करेंगे और लार्वे के अंदर हम बात करते हैं द्विपार्श्व समिति पाई जाएगी। क्या द्विपार्श्व बेटा, इसे अर्य कहा जाएगा हिंदी में, क्या अर्य कहा जाएगा, इसे द्विपार्श्व कहा जाएगा, क्या द्विपार्श्व समिति कहा जाएगा। ठीक है, मोटा मोटा यही याद रखना और कुछ भी नहीं करना बेटा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और, और, और तीसरी चीज इसमें जो पूछी जाएगी वो है इसमें जर्म लेयर, जन्निक परतों की बात कर रहे हैं। दो चीजें याद रखनी है बच्चों इसमें, डिप्लोब्लास्टिक, क्या डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक। एग्जाम्पल एग्जाम्पल याद रखना बेटा, एग्जाम्पल एग्जाम्पल याद रखना और कुछ नहीं याद रखने का है। तो यहां पर दो परतें होगी, एक्टो और एंडो वाली। ट्रिप्लो के अंदर एक्टो, मीजो, एंडो, यहां मीजोग्लिया भी पाई जाती है, याद रखिएगा। और ये आपके देखने को मिलेगा सिलेंट्रेटा, कहां सिलेंट्रेटा तक के मेंबर्स में देखने को मिलता है बच्चों। और ये कहां से शुरू होता है, प्लेटी हेलमिन्थीस से शुरू होता है। प्लेटी हेलमिन्थीस से कॉर्डेटा तक ये चीज आपको देखने को मिलेगी, याद रखिएगा। और यहां फिर बात करता हूं चौथी, एक्टोडर्म एंडोडर्म के अंदर, डिप्लो का मतलब दो, द्विकोरकीय, त्रिकोरकीय, एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म, प्लेटी हेलमिन्थीस से कॉर्डेटा तक के मेंबर के अंदर ये देखने को जाएगा बेटा, ठीक है ना। चलिए जर्म लेयर के बाद में जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है वो सिलोम का बेटा। क्या है? सिलोम का क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है। क्या है? सिलोम का। और सिलोम के बेसिस पे हम बात करते हैं, तीन चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है बेटा। क्या? ए सिलोमेट, ए सिलोमेट किसमें देखने को मिलेगा? सूडोसिलोमेट कहां देखने को मिला? आभासी गुहा। क्या? आभासी गुहा की बात करते हैं। और लास्ट हम बात करते हैं ट्रू सिलोम। क्या? ट्रू सिलोमेट की बात करेंगे। क्या? ट्रू सिलोमेट की बात करेंगे, पूर्ण गुहा देखने को मिलेगी। उदाहरण पे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ए सिलोमेट में याद रखना प्लेटी हेलमिन्थिस तक की बात करेंगे, प्लेटी हेलमिन्थिस तक, ठीक है, प्लेटी हेलमिन्थिस तक। एक ही एग्जाम्पल है, मेरा फेवरेट हो गया, स्टार लगा देता हूं, एसके हेलमिन्थिस। क्या? एसके हेलमिन्थिस के सदस्य याद रखिएगा बिल्कुल। और यहां हम बात करते हैं एनेलिडा से, very good, Annelida to Chordata, Annelida to Chordata याद रखना, ये सब ट्रू सिलोमेट होगा, ठीक है। ऐश के अंदर है ना, आभासी गुहा एसके हेलमिन्थिस में देखने को मिलेगी। ए सिलोमेट प्लेटी हेलमिन्थिस तक, सूडोसिलोमेट एसके हेलमिन्थिस में एक ही एग्जाम्पल है, ट्रू सिलोमेट एनेलिडा से कॉर्डेटा तक पाया जाता है। एग्जाम्पल याद करने का एक तरीका सिंपल सा याद रखने का है, ठीक है भाई, बिल्कुल। तो आगे बढ़ते हैं, पांचवी चीज जो है उसके बाद क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसमें सेगमेंटेशन का अच्छा सवाल है। क्या क्या है? सेगमेंटेशन का जो अच्छा सवाल बनता है वो याद रखना, दो चीजें ही है इसमें जो पूछी जा सकती है। क्या? दो चीजें ही है जो पूछी जा सकती है, या तो पूछा जाएगा है ना सेगमेंटेड, है ना सेगमेंटेड या मेटामियर सेगमेंटेड वाला, ठीक है। और दूसरा हम बात करते हैं नॉन सेगमेंटेड, नॉन सेगमेंटेड। उदाहरण ये आ चुका है, उदाहरण ये आ चुका है बच्चों। सेगमेंटेड में तीन नाम ध्यान रखिएगा, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और लास्ट हम कॉर्डेटा की बात करेंगे। किसकी? कॉर्डेटा की बात करेंगे, याद रखना। और नॉन सेगमेंट में बाकी सब, क्या बेटा? बाकी सब याद रखिएगा। सवाल आ चुका है NEET के अंदर, सवाल आ चुका है बेटा, ठीक है बेटा। तो यहां खंडन बेटा, हिंदी में से क्या कहेंगे? खंडन कहा जाएगा। क्या? खंडन कहा जाएगा, है ना। जो खंडित है और जिसके अंदर बात करते हैं खंडी भवन, है ना, खंडन या खंडी भवन कह सकते हैं। ये सेगमेंटेड है, खंड होते हैं। और एनिडा के अंदर तो आपने नाम सुना होगा मेटामियर। क्या मिलता है बेटा?
मेटामियर की बात कर सकते हैं, जो समान आकार के खंड होते हैं। याद रखना बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन अभी neet में अभी है ना फ्रेश क्वेश्चन पूछा गया। इसी के साथ मैं एक चीज जोड़ना चाहता हूं, ठीक है, यहां आ जाएगा छठा डाइजेशन या पाचन। क्या बेटा, पाचन की बात कर ली जाए तो यहां पर पूर्ण पाचन और अपूर्ण पाचन की बात की जाती है। क्या? पूर्ण पाचन और अपूर्ण पाचन की बात की जाती है। इनकम्प्लीट और कंप्लीट डाइजेशन, क्या इनकम्प्लीट और कंप्लीट डाइजेशन की बात की जाएगी। तो यहां ध्यान रखना, ये कहां तक बेटा, प्लेटीहेलमिन्थिस तक की बात करेंगे, है ना। और पूर्ण कहां से शुरू होता है, कंप्लीट कहां से शुरू होगा, एस से खाना शुरू होता है, एस के हेलमिन्थिस टू कॉर्डेटा। याद रखना, याद रखना, कंप्लीट डाइजेशन का मतलब ट्यूब विद इन ट्यूब होगा। कंप्लीट का मतलब यहां पर ट्यूब विद इन ट्यूब की बात करते हैं, नाल में नाल की बात करते हैं। और इनकम्प्लीट अपूर्ण का मतलब ब्लाइंड सैक की बात करते हैं। क्या? ब्लाइंड सैक, अंधकोश की बात की जाती है। अरे देखो भाई, समझ में आया? हाँ, तो हमारा कंप्लीट होता है एस्केलमिन्थिस टू कॉर्डेटा, और अपूर्ण या इनकम्प्लीट ब्लाइंड सैक अंधकोश होता है, जिसमें एक ही गुदा एक ही माउथ होता है, याद रखना, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ये सारी चीजें हैं इसके अंदर। हाँ, अब देखिए बेटा, ये सब होने के बाद हम बात करते हैं इसके अंदर जो लिस्ट दे रखी है, पोरीफेरा, सिलेंटेटा, टीनोफोरा, इनके, और लास्ट में कॉर्डेटा की बात की जाएगी, ठीक है। तो ये सारे जो चीजें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आधार है। पोरीफेरा की बात की जाती है तो साइकॉन, साइफा, स्पॉन्जिला एक ही है बेटा इसके अंदर, इंपॉर्टेंट है। फ्रेश वाटर का स्पॉन्ज क्या होता है, स्पॉन्जिला होता है। पोरीफेरा के अंदर जो क्वेश्चंस बनते हैं, जो पहला सवाल इसके अंदर है वह इसके अंदर मैं कहूंगा सिस्टम याद रखना है, वाटर कैनाल सिस्टम। क्या बेटा? जल नाल तंत्र। क्या बेटा? जल नाल तंत्र सबसे महत्वपूर्ण है। क्या? जल नाल तंत्र पाया जाता है। और दूसरी जो इसके अंदर हम बात करते हैं कोइनोसाइट सेल। क्या? कोइनोसाइट या कॉलर कोशिकाएं neet में दो बार सवाल आ चुका है, कशाभिका वाली। जी हाँ, फ्लेजिलेटेड सेल होती है बेटा। क्या? कशाभिका युक्त कोशिकाएं होती है जो इसकी स्पोंजोसिल गुहा को घेरने का काम करती है। यहां हम बात करते हैं इनके अंदर स्पोंजोसील गुहा होती है बेटा। क्या? स्पोंजोसील कैविटी देखने को मिलती है, स्पोंजोसील गुहा देखने को मिलती है। ये कुछ खास बातें हैं। और इनके अंदर स्पॉन्जिन तंतु होते हैं। क्या?
स्पॉन्जिन फाइबर होते हैं, स्पाइक्यूल्स होते हैं, कंटक बनाने का काम करते हैं। यहां जो पानी होता है वो ऑस्टिया में जाता है, ऑस्टिया से जो बात करते हैं वो कैविटी में जाता है, यानी मैंने ऊपर लिख दिया है। और इससे ये पानी कहाँ जाएगा? ऑस्कुलम से बाहर निकलेगा। क्या? ऑस्कुलम से पानी बाहर निकलता है। मोटी मोटी बातें याद रखनी है। इसी सिस्टम को कहा जाता है वाटर कैनाल सिस्टम, जल नाल तंत्र। जी हाँ, पानी ऑस्टिया में गया छिद्रों में, फिर गुहा में गया स्पॉन्जोसिल गुहा, फिर ऑस्कुलम से बाहर निकल गया वाटर। ठीक है, जलनाल तंत्र, कोइनोसाइट कोशिकाएं, कॉलर कोशिकाएं फ्लेजिलेटेड होती है, कशाभिका, स्पॉन्जोसिल कैविटी होगी, स्पॉन्जिन फाइबर होंगे, ये उदाहरण होंगे। सवाल यही पूछे जाएंगे पॉरीफेरा के अंदर। और ये उभयलिंगी होते हैं, क्या हर्माफ्रोडाइट माने जाते हैं? क्या है? हर्माफ्रोडाइट होते हैं, याद रखिए उभयलिंगी होते हैं। क्या होते हैं ये? उभयलिंगी माने जाते हैं। कैसे होते हैं ये? उभयलिंगी होते हैं, सही है। और उदाहरण आपके सामने हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, सिलेंट्रेटा की बात करते हैं। सिलेंट्रेटा के अंदर देखिए Hydra, Obelia, Aurelia, Physalia, Portuguese man of war, पुर्तगाली लड़ाकू जिसे कहते हैं फाइसेलिया। एडम्सिया को सी एनिमोन कहा जाता है, है ना। पेनेटुला पेन से लिखते हैं सी पेन, सी फैन, गोर, गोरी के सब फैन होते हैं, sea fan, gorgonia, mind brain, Meandrina brain, mind brain, Meandrina brain, fan गोरी, है ना, सी फैन, पेन, पेनेटुला, इजीली याद हो जाएंगे। अब सवाल क्या बनता है सिलेंट्रेटा के अंदर जो हम बात करते हैं, हटकर बात क्या होती है? हटकर बात की बात करते हैं सिलेंट्रेटा के अंदर नीडोब्लास्ट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, नीडोब्लास्ट होगा। दंश कोरक, क्या भाई? दंश कोरक की बात करते हैं, दंश कोरक की बात की जाती है जिसके अंदर निमेटोसाइट कोशिकाएं होती है। ये दंश कोरक टेंटेकल्स जो है ना, स्पर्शक, स्पर्शक के ऊपर पाए जाते हैं। ये नीडोब्लास्ट जो होते हैं स्पर्शक के ऊपर पाए जाते हैं। कैप्चर द प्रे, शिकार को पकड़ने के अंदर, स्थानबद्ध होने में, एनकरेज होने के अंदर, ठीक है, सुरक्षा के अंदर, तीन काम होते हैं इनके। कितने? तीन काम होते हैं इनके, शिकार पकड़ने के अंदर, ठीक है, स्थानबद्ध होने के अंदर, और हम बात करते हैं सुरक्षा के अंदर। नीडोब्लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, पहली इसमें याद रखना है। दूसरा सिलेंट्रेटा के अंदर जो याद रखिएगा, पॉलिप और मेडुसा की बात करते हैं। क्या सवाल आएगा? पॉलिप जो होता है वो मेडुसा में बदल जाता है और मेडुसा जो है वो पॉलिप में बदल जाता है। ऐसा कैसे होगा? यहां बात करते हैं, इसमें अलैंगिक जनन होगा।
और यहां हम बात करते हैं लैंगिक जनन होगा। याद रखना एक पीढ़ी के अंदर पॉलिप और दूसरी जनरेशन में मेडुसा होता है, तो इसे कहा जाता है मेटाजेनेसिस। क्या कहा जाता है? मेटाजेनेसिस कहा जाता है, इसे मेटाजेनेसिस कहा जाता है। और ये ओबेलिया के अंदर देखने को मिलता है। कहां? ओबेलिया के अंदर देखने को मिलता है। दूसरा नीडोब्लास्ट याद रखना, और कुछ जो कोरल है कैल्शियम कार्बोनेट होता है इनके अंदर, ये चीज याद रख सकते हैं। दो ही सवाल है जो बहुत ही प्यारे सवाल है, बाकी इसमें कुछ अच्छा क्वेश्चंस बनता नहीं है। नीडोब्लास्ट से पूछा जा सकता सवाल और ये मेटाजेनेसिस से क्वेश्चन पूछा जाएगा। बाकी हाइड्रा के अंदर टेंटिकल्स होते हैं, आप सबको पता है। चलिए आगे बढ़ते हैं टीनोफोरा की तरफ। और टीनोफोरा के अंदर जो हम बात करते हैं टोटल समुद्री, क्या टोटल समुद्री होते हैं, यानी समुद्री का मतलब सी वाटर, मरीन है ना, ये सारे के सारे समुद्री है, टोटल समुद्री है। दूसरी बात, इन्हें कॉम्ब जेली कहा जाता है। क्या? इन्हें कॉम्ब जेली कहा जाता है, ठीक है। इन्हें हम कह सकते हैं गूज बेरी कह सकते हैं, क्या? गूज बेरी कह सकते हैं, बहुत सारे नाम आते हैं, ठीक है। और हम बात करते हैं इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है सीलिएटेड एट कॉम्प्लेट, सीलिया युक्त सीलिएटेड एट कॉम्ब प्लेट होती है जो इनके गमन में सहायता करती है। क्या? जो इनके गमन में सहायता करती है। कहाँ? लोकोमोशन के अंदर इनकी सहायता करेगी। इनके अंदर दो टेंटिकल्स होते हैं। क्या? इनके अंदर केवल दो जो होते हैं स्पर्शक होते हैं, पर नीडोब्लास्ट नहीं पाए जाते बच्चों। क्या? नीडोब्लास्ट नहीं पाए जाते, ध्यान रखना, नो नीडोब्लास्ट। दंश कोरक यहां पर देखने को नहीं मिलेंगे, याद रखना। दो स्पर्शक होंगे पर नीडोब्लास्ट नहीं होंगे। आठ कॉम्प्लेट्स होगी, कॉम्ब जेली कहेंगे, टोटल समुद्री होंगे। जैव प्रदीप्ति, जी हाँ, बायोलुमिनेसेंस को उत्पन्न करते हैं। क्या? जैव प्रदीप्ति को उत्पन्न करते हैं, रोशनी देंगे। जुगनू है, है ना, जुगनू की तरह चमकेंगे भाई। क्या? जुगनू की तरह चमकेंगे। तो जुगनू की तरह चमकेंगे। ये बायोलुमिनेसेंस केवल लैंगिक जनन होता है, केवल लैंगिक जनन ही देखने को मिलता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही देखने को मिलेगा, याद रखिएगा इसके अंदर। तो समुद्री अखरोट कहा जाता है, कॉम्ब जेली कहा जाता है, और हम बात करते हैं वॉलनट भी कह सकते हैं। अखरोट है ना, सी वॉलनट के नाम से, समुद्री अखरोट के नाम से। दो उदाहरण याद रखना है, टीनोप्लेना, प्लूरोब्रेकिया, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है।
समुद्र में ही होंगे बेटा। ये जैव प्रदीप्ति को उत्पन्न करते हैं, केवल लैंगिक जनन पाया जाता है, इनके अंदर दंश कोरक नहीं होंगे, दो स्पर्शक होंगे, आठ कॉम्ब प्लेट होगी जो गमन में सहायता करेगी, इन्हें कॉम्ब जेली या सी वॉलनट अखरोट की तरह दिखते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो ये सबसे ज्यादा पुनरुद्भवन क्षमता सबसे ज्यादा यहाँ, ठीक है ना, प्लेनेरिया के अंदर ए I P M T 2014 का क्वेश्चन था। प्लेटी हेलमिन्थीस के जो सदस्य होते हैं फ्लैट होते हैं, इस चपटे होते हैं, तो इन्हें कहते हैं फ्लैट वर्म या चपटे कर्मी कहा जाता है। क्या इन्हें चपटे कर्मी कहा जाता है? ये ऊपर से भी चपटे, नीचे से भी चपटे, पृष्ठ आधारित चपटे होते हैं। दूसरा एफ से चुराते हैं, इनमें फ्लेम सेल होती है। एफ से याद रखना, फ्लेम सेल जो है वो एक्सक्रीशन या उत्सर्जन का काम करती है। फेवरेट क्वेश्चन है, ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन, परासरण नियमन और उत्सर्जन का काम फ्लेम सेल करती है। अच्छा सवाल है क्योंकि ये परजीवी है। क्या है? एंडोपैरासाइट की तरह काम करते हैं बेटा। क्या ये एंडोपैरासाइट होंगे, आंतरिक परजीवी होंगे, तो इनके अंदर हुक होंगे जिससे ये चिपकेंगे, है ना, शक्कर चूसकांग होंगे, ठीक है। तो इनमें हुक और शक्कर होते हैं क्योंकि एंडोपैरासाइट है, पर भोजन का अवशोषण ये सतह से चिपक कर ही करते हैं, ठीक है, बॉडी सरफेस से खाने को ग्रहण करते हैं, याद रखना बेटा, याद रखना, ठीक है। तो ये चीजें सबसे इंपॉर्टेंट है। फ्लैट वर्म, फ्लेम सेल होगी, एंडोपैरासाइट होगे, हुक होगा, शक्कर होगा। कुछ हटकर बातें हैं जो आपको याद रखनी है, बाकी नॉर्मल चीजें हम पहले ही पढ़ चुके हैं। देखिए टैप वर्म, फीता कर्मी की बात कर रहे हैं, उभयलिंगी होते हैं। क्या होते हैं ये? ये सब हर्माफ्रोडाइट मानते हैं। क्या है ये? हर्माफ्रोडाइट का मतलब ही होता है उभयलिंगी। क्या? उभयलिंगी। टीनियसिस की बात करते हैं, याद है, टीनिया सोलियम, टीनिया सेजिनेटा, है ना, पॉर्क वर्म, ठीक है ना, बीफ वर्म की बात करते हैं। तो ये कुछ मोटी मोटी चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, जहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं एसके हेलमिन्थीस की तरफ बेटा। क्या एसके हेलमिन्थीस की तरफ बढ़ते हैं, जिन्हें राउंड वर्म कहा जाता है। क्या? जिन्हें राउंड वर्म कहा जाता है। और गोल कर्मी के अंदर ncert कहती है Ascaris, Ancylostoma, hook worm, Wuchereria filarial worm, हाथी पांव रोग होता है, डिजीज में पढ़ा होगा, है ना, हाथी पांव, एलिफेंटियासिस के लिए बात करते हैं। क्या होता है? एलिफेंटियासिस रोग होता है, इंपॉर्टेंट है। ncert के एग्जाम्पल ही याद रखना बेटा, मैच द कॉलम में क्वेश्चन आ सकता है। एसके हेलमिन्थीस की जो सबसे पहली बात है, ये सूडोसिलोमेट होते हैं। क्या सूडोसिलोमेट होते हैं? आभासी गुह्य होते हैं। क्या आभासी गुह्य होते हैं? ये अच्छा क्वेश्चन बनता है। उसके बाद एसके हेलमिन्थीस में बात करते हैं, इसमें जो क्वेश्चन बन सकता है, है ना, रेनेट कोशिकाएं होती है। क्या रेनेट सेल जो होती है वो उत्सर्जन का काम करती है। क्या उत्सर्जन का काम करती है, ये याद रखना है। या इसमें दे रखा है ncert ने जो सबसे पहले कंप्लीट डाइजेशन की बात कर सकते हैं। स्टार्ट यहीं से होता है बेटा, पूर्ण पाचन जो है, कंप्लीट डाइजेशन जो स्टार्ट होता है वो यहीं से होता है। ncert ने दे रखा है क्योंकि यहाँ मस्कुलर फेरिंग्स आती है। क्या यहाँ मस्कुलर फेरिंग्स की बात करते हैं, ncert कहती है यहाँ पर मस्कुलर फेरिंग्स आ जाती है, पेशीय ग्रसनी की बात की जाती है। और यहाँ द्विलिंगीता है ना, या हम कह सकते हैं जो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म होते हैं, ठीक है ना, जो हम कह सकते हैं मेल और फीमेल एस्केरिस की बात की जा रही है, अलग-अलग होते हैं, मेल और फीमेल एस्केरिस की बात की जा रही है, जहां कह सकते हैं सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, लैंगिक द्विरूपता क्या है, यहां पर लैंगिक द्विरूपता देखने को मिलती है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म जिसे कहते हैं, है ना। मेल छोटा है, फीमेल बड़ी होती है, फीमेल कॉइल्ड होती है, याद रखिएगा। फीमेल एस्केरिस जो है लंबी होती है, मोटी होती है और मुड़ी भी होती है। मेल की बात करते हैं, मेल जो होते हैं उसके पीछे पीनियल सीटा होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, पीनियल सीटा होते हैं। तो ये कुछ चीजें ncert कहती है, प्रैक्टिकल सिलेबस में दे रखा है जो याद रखना है बेटा, क्लियर है। एसके हेलमिन्थीस के यही चीजें हैं जो आपको याद रखना है, बाकी कॉमन चीजें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है, ये सवाल पूछे जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं एनेलिडा की तरफ। फेरेटिमा अर्थवर्म आता है, केंचुआ, हिरुडिनेरिया ब्लड सकिंग, या ध्यान रखना लीच कहते हैं जिसे, क्या है बेटा ये लीच की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है। और नेरिस की बात करते हैं, नेरिस को कहते हैं सैंडवर्म, क्या बोलते हैं, सैंडवर्म कहा जाता है, क्या सैंडवर्म कहा जाता है, याद रखिएगा। हिरुडिनेरिया की बात करते हैं और इसकी बात करते हैं, दोनों के दोनों जो एक चीज कॉमन चीज मैं कह सकता हूं, क्या है ये, उभयलिंगी है, क्या उभयलिंगी यानी हर्माफ्रोडाइट है दोनों, क्या है ये हर्माफ्रोडाइट है, जबकि वो एक लिंगी होता है, यूनिसेक्सुअल होता है, याद रखना ये यूनिसेक्सुअल होता है, याद रखना। इसी नेरिस के अंदर बच्चों पैरापोडिया है, क्या पैरापोडिया स्ट्रक्चर होती है, और ये पैरापोडिया बच्चों दो काम करता है, गमन में लोकोमोशन में काम करेगा, क्या लोकोमोशन में काम करेगा, और रेस्पिरेशन श्वसन में भी काम करेगा, क्या श्वसन में भी काम करता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है। और ब्लड सकिंग की बात कर रहे हैं तो ये खून चूसने वाले लीच होते हैं, याद रखना। ओपन सर्कुलेशन मिलेगा, क्या ओपन सर्कुलेशन मिलेगा, खुला परिसंचरण तंत्र देखने को मिलता है, जबकि अर्थवर्म के अंदर क्लोज सर्कुलेशन मिलता है, क्या बंद परिसंचरण तंत्र देखने को मिलता है। हटकर बात है, केंचुए के अंदर बंद परिसंचरण तंत्र होगा, लीच के अंदर ओपन सर्कुलेशन होता है, दोनों के दोनों उभयलिंगी होते हैं, है ना। नेरिस एक लिंगी है, पैरापोडिया है। और पता है फेरिटीमा के अंदर तो सीटा होते हैं जो गमन में सहायता करते हैं, लोकोमोशन में सहायता करते हैं। तो ये मोटी मोटी बातें आपको एनिलिडा में याद रखना है। और ncert कहती है नेफ्रीडिया, जी हाँ सवाल यही है और कोई नया सवाल नहीं बनता है। नेफ्रीडिया इनके अंदर उत्सर्जन का, एक्सक्रीशन का काम करता है। क्या एक्सक्रीशन का काम नेफ्रीडिया संरचना करेगी? तो ये क्वेश्चन एनिलिडा से मिल सकते हैं। बाकी सेगमेंट हमने पहले ही पढ़ लिया है, इनमें मेटामियर सेगमेंटेशन होता है। क्या एनिलिडा के अंदर मेटामियर सेगमेंटेशन यानी खंडी भवन देखने को मिलता है। तो ये मोटी मोटी लाइनें आपके सामने हैं जो प्रश्न बन सकते हैं। चलिए आगे बढ़े आर्थ्रोपोडा की तरफ। Spider, scorpion, crab, prawn, insect. Arthropoda एक बड़ी लंबी बात कर सकते हैं, सबसे बड़ा है ना, बिगेस्ट फाइलम है। ऐसे देखें तो ये सबसे बड़ा संघ होता है, बिगेस्ट फाइलम होता है, सबसे बड़ा संघ माना जाता है। इसके अंदर बहुत सारी क्लास होती है जिसमें हम कह सकते हैं इंसेक्टा। क्या भाई, इंसेक्टा जो है सबसे लार्जेस्ट क्लास है। क्या सबसे लार्जेस्ट क्लास मानी जाती है? ये सारे इंसेक्ट इसी में आते हैं। कौन सा इंसेक्ट है जो उड़ नहीं सकता? याद रखना, एक्सेप्शन में हम बात करते हैं जिसमें हम कहते हैं सिल्वर फिश। क्या है, हटकर सवाल भी याद रखना, सिल्वर फिश की बात की जाती है। विंगलेस, क्या पंख रहित है? क्या विंगलेस इंसेक्ट है, पंख रहित होता है, बाकी सबके पंख होते हैं। और ncert के ये सवाल मैच द कॉलम में अभी पूछे गए हैं। एपिस मधुमक्खी की बात करते हैं, बॉम्बिक्स सिल्कवर्म की बात करते हैं, लेसीफर लाख कीट की बात करते हैं। याद रखना मधुमक्खी का नाम है एपिस, सिल्कवर्म की बात करते हैं, है ना, सिल्कवर्म, और ये लेक इंसेक्ट है, लाख कीट होता है, ठीक है। तो ये सवाल पूछे जा सकते हैं। मॉस्किटो एनाफिलिस मलेरिया के लिए, क्यूलेक्स की बात करते हैं, फिलेरिसिस हाथी पांव के लिए, एडिस डेंगू के लिए जाना जाता है, है ना। ग्रेगेरियस का मतलब है समूह में रहने वाले। क्या समूह में रहने वाले लॉकस होते हैं? क्या समूह में रहने वाले को ग्रेगेरियस कहा जाता है। लिविंग फॉसिल जीवित जीवाश्म में लिमुलस या किंग क्रैब ncert में दे रखा है। यहां हम बात करते हैं इनके अंदर काइटीन का एक्सोस्केलेटन होता है। क्या काइटीन का एक्सोस्केलेटल या एक्सोस्केलेटन की बात करें, काइटीन का बाह्य कंकाल तंत्र होगा और इनके अंदर हेड थोरैक्स और एब्डोमन की बात की जाती है, है ना। कॉकरोच में आपने पढ़ा, कॉकरोच आता है तो ये पूरा का पूरा आता है आपको आर्थ्रोपोडा के बारे में। काइटिन का एक्सोस्केलेटल होगा और ये एग्जाम्पल ही है और कुछ भी नहीं है, क्योंकि एनसीईआरटी क्या कहती है, इनके अंदर मेलपीगियन नलिकाएं होती है। क्या बेटा, मेलपीगियन ट्यूब्यूल्स जो है वो एक्सक्रीशन का काम करती है। इंसेक्ट पे ही सवाल आएगा, क्या इंसेक्ट पे ही सवाल पूछा जाएगा, एक्सक्रीशन यानी उत्सर्जन का काम करती है, ठीक है। और एनसीईआरटी कहती है अगर बुक, बुक गिल्स की बात की जाएगी बीजी, तो याद रखना कौन, किंग क्रैब आएगा। क्या किंग क्रैब आएगा, याद रखिएगा। दे रखे हैं एनसीईआरटी में नाम तो सवाल बनेगा। बुक हम बात करते हैं लंग्स, तो स्पाइडर की बात करेंगे। क्या बेटा, स्पाइडर की बात करेंगे, जो दे रखा ऊपर स्पाइडर और स्कॉर्पियन बिच्छू, इनके अंदर जो है वो ये मिलेंगे, ठीक है। ये बड़े बड़े क्वेश्चन यही है जो पूछे जाएंगे, ध्यान रखना, यहीं से सवाल पूछे जा सकते हैं बेटा। एनसीईआरटी, प्रॉपर एनसीईआरटी चीजें हैं, आपको ध्यान रखनी है, जहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं बेटा, ठीक है। तो ये सारी चीजें रहेगी बेटा। हाँ, तो ये हिंदी में बेटा काइटिन का बाह्य कंकाल है, सिर है, वक्ष है, उदर है, ठीक है। मेल पीगे नलिका है, उत्सर्जन में काम करेगी। बुक गिल्स है किंग क्रैब के अंदर, बुक लंग्स है वो मकड़ी के अंदर और बिच्छू के अंदर देखने को मिलते हैं बेटा। चलिए आगे जो बात की जाएगी इसके अंदर वो है मोलस्का के अंदर। क्या भाई, मोलस्का की बात करते हैं। मोलस्का के अंदर एक निक नेम याद रखना, पाइला एप्पल स्नेल है ना, इसमें बात करते हैं Achatina land snail, Pinctada pearl oyster मोती, क्या मोती जिसे कहते हैं, ठीक है। सीपिया अच्छा है, कटल फिश, और इंपॉर्टेंट जो बात करते हैं ऑक्टोपस, डेविल फिश, ठीक है, और लॉलीगो स्क्विड के नाम से जानते हैं। निक नेम बहुत इंपॉर्टेंट है जो आ सकते हैं। मोलस्का सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम होता है, दूसरा सबसे बड़ा संघ माना जाता है। मोलस्का के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो आपको याद रखनी है बच्चों इसके अंदर, है ना। यहां जो बात करते हैं हेड होता है, फिर हम बात करते हैं हम्प होता है और मस्कुलर फुट होता है। तीन भागों के अंदर इनमें शरीर होता है। जो इनका बॉडी होता है, शरीर होता है। क्या शरीर तीन भागों में, शीर्ष भाग, हम्प और फुट की बात करेंगे। हम के ऊपर बात करते हैं मेंटल लेयर होती है। क्या मेंटल लेयर होती है? ध्यान रखना, ये मेंटल लेयर एक मेंटल कैविटी बनाएगी। क्या मेंटल गुहा बनाएगी। इस गुहा के अंदर गिल्स होते हैं। क्या गिल्स होते हैं, है ना, पंख वाले गिल्स होते हैं। और ये गिल्स के दो काम है बच्चों। क्या इस गिल्स के दो काम हैं? ये उत्सर्जन में भी सहायता करती है, एनसीईआरटी कहती है उत्सर्जन में भी सहायता करती है, और, और श्वसन के अंदर भी इसकी भूमिका होती है। क्या श्वसन के अंदर और उत्सर्जन के अंदर ये गिल्स काम में आएंगे। ये पहला अच्छा सवाल यहां से बनता है। इनके माउथ की बात करते हैं, फिर ncert कहती है इनके माउथ के अंदर अगर हम बात करें, इनके माउथ के अंदर रेडुला होता है। क्या रेडुला की बात करते हैं, जो फाइल लाइक ऑर्गन्स होते हैं, जीवा है, रेती जीवा जिसे कहते हैं। क्या इसे रेती जीवा कहा जाता है? क्या इसे रेती जीवा कहा जाता है? ये एक तरह से दांत या जीभ की तरह काम करते हैं, भोजन को पीसने का काम करते हैं। रेडुला माउथ के अंदर होगा। मेंटल याद रखना, मेंटल गुहा जिसमें गिल्स उत्सर्जन और शोषण से संबंधित होगा। मोलस्का के अंदर ये दो खास बातें जो आपको ध्यान रखनी है, जहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक है, बाकी कोई नई चीज यहां देखने को नहीं मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं इकाइनोडर्मेटा की तरफ। Starfish, Asterias, Echinus sea urchin, Echinocardium, Antedon important है, sea lily, Ophiura, brittle star, sea cucumber, Cucumaria, ये कुछ ncert वाले एग्जाम्पल है, वो अच्छी तरह से ध्यान रखने हैं बेटा। ठीक है, स्टारफिश, इकाइनस सी अर्चिन, ठीक है ना, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं हुआ इतना, इसको याद मत करना। एंटीडॉन सी लिली, ठीक है ना, Cucumaria sea cucumber, Ophiura brittle star. Echinodermata मैं पहले कह चुका हूं, इसमें जो हटकर बात क्या है, इसमें जो हटकर बात है, पहली चीज तो यहाँ के मेंबर में देखें स्पाइनी स्किन है। क्या है? स्पाइनी स्किन होती है, ये इसलिए नाम इनका पड़ा इकाइनोडर्मेटा, है ना, कांटे वाली त्वचा। क्या? कांटे वाली त्वचा। क्या कांटे वाली त्वचा देखने को मिलती है? ये एक अच्छा सवाल बनता है। दूसरा जो बात करते हैं इनके अंदर ऑसिकल्स का, क्या? कैलकेरियस, क्या? कैलकेरियस ऑसिकल्स, कैल्शियम का अंदर जो है कंकाल होता है, अंतः कंकाल तंत्र। जी हाँ, अंतः कंकाल तंत्र कैल्शियम का, अंतः कंकाल तंत्र कैल्शियम का होता है। ये कुछ दूसरी हटकर बात है। तीसरी चीज मैं बता चुका हूं, दो तरह की सममिति, टू टाइप्स ऑफ सिमेट्री, ये मैंने लिखवा दिया है। दो तरह की सिमेट्री यहां भी एक अच्छा सवाल लेकर जाती है। तीसरी चीज जिसमें याद रखनी है वो इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें इकाइनोडर्मेटा के अंदर देखें है ना, वाटर वैस्कुलर सिस्टम। क्या वाटर वैस्कुलर सिस्टम, जल संवहन तंत्र पूछा जाएगा, किसमें पाया जाता है? जल संवहन तंत्र, क्या जल संवहन तंत्र पूछा जाएगा, किसमें मिलेगा? इसी के अंदर ट्यूब फीट होती है, नालपाद। क्या होते हैं? ट्यूब फीट स्ट्रक्चर होती है, नालपाद होते हैं। लोफर है ये, लोफर, ट्यूब वाले क्या है? Loafer, L O F R, locomotion, feeding, ठीक है, रेस्पिरेशन, यानी गमन के अंदर, भोजन ग्रहण करने के अंदर, ठीक है, और श्वसन के अंदर इन संरचनाओं की भूमिका मानी जाएगी। तो कांटे वाली त्वचा है, अंतः कंकाल तंत्र है, ठीक है बेटा। और जो हम बात करते हैं बेटा, ठीक है ना, दो तरह की समिति होगी बेटा, जल संवहन तंत्र पाया जाएगा, ट्यूब फीट होगा। ये इकाइनोडर्मेटा के बेहतरीन सवाल है। आप देख सकते हैं मुख जो होता है वो नीचे की तरफ होगा, गुदा ऊपर की तरफ होगी जब ये इकाइनोडर्मेटा की बात की जाएगी। तो ये कुछ खास बातें हैं। और पता है स्टारफिश के अंदर तो रीजनरेशन का पावर भी अच्छा होता है। चलिए हेमिकॉर्डेटा की बात करते हैं। बेलेनोग्लोसस, जीवकर्मी और सेकोग्लोसस। बेलेनोग्लोसस और सेकोग्लोसस की बात करते हैं। कॉर्डेटा और नॉन कॉर्डेटा दोनों के बीच में कौन आता है? हेमिकॉर्डेटा आता है। पहला सवाल जो इसमें अच्छा बनेगा, इसमें देखें हेमिकॉर्डेटा के अंदर, तो इसमें हम बात करते हैं तीन बार बेटा, है ना, प्रोबोसिस, है ना, पीसीटी याद रखना, प्रोबोसिस क्या है, प्रोबोसिस की बात करते हैं, कॉलर की बात करते हैं, ट्रंक की बात करते हैं। पीसीटी याद रखना, क्या शरीर जो है वो पीसीटी में होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है प्रोबोसिस ग्रंथि जो है वो एक्सक्रीशन का काम करती है। क्या एक्सक्रीशन का, उत्सर्जन का काम करती है प्रोबोसिस ग्रंथि, ये याद रखने का है। एक हेमिकॉर्डेटा में जो बात करते हैं गिल्स होते हैं बच्चों, क्या होते हैं इसमें, श्वसन गिल्स द्वारा होगा, ध्यान रखना बच्चों इसमें बाकी कोई नई चीज यहां देखने को नहीं मिलती है, बाकी सारी चीजें जो आपने पढ़ी है वो सारा सिस्टम ऐसा ही रहेगा। गिल्स के द्वारा शोषण होगा बेटा, क्या होगा, गिल्स के द्वारा हम बात करते हैं इसमें शोषण देखने को मिलता है, राइट। तो बाकी कुछ नई चीज हेमिकॉर्डेटा में नहीं है। स्टोमोकोड कह सकते हैं, जो हम बात करते हैं इनके अंदर स्टोमोकोड होते हैं। क्या होते हैं, स्टोमोकोड की बात कर सकते हैं। क्या स्टोमोकोड की बात कर सकते हैं, क्योंकि अंदर जो कशेरुक दंड की बात करते हैं, जो नोटोकॉर्ड होती है उसका नाम स्टोमोकोड कहा जाता है। क्या स्टोमोकोड की बात की जाती है, सही है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज है। प्रोबोसिस एक्सक्रीशन का, गिल्स शोषण का काम करेगा हेमिकॉर्डेटा के अंदर, ठीक है। और सी वाला कॉन्सेप्ट याद रखना, कॉर्डेटा, साइक्लोस्टोमेट्स, ठीक है, सिफेलोपोडा, है ना, और इसमें बात करते हैं सिफेलो, कॉर्डेटा, सब में क्लोज सर्कुलेशन या ओपन होगा। क्या होगा बेटा, ओपन सर्कुलेशन देखने को मिलेगा। क्या, खुला परिसंचरण देखने को मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं, ncert कहती है कॉर्डेटा और नॉन कॉर्डेटा की बात करती है बेटा। अगर मैं बात करता हूं कॉर्डेटा के अंदर बच्चों, तो नोटोकॉर्ड भ्रूण अवस्था में देखने को मिलेगी। क्या भ्रूण अवस्था के अंदर देखने को मिलेगा, जबकि नॉन कॉर्डेटा में तो एब्सेंट है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र देखिए कॉर्डेटा में डोर्सल होता है, होलो खाली होता है, सिंगल होता है, जबकि यहां उल्टा करना है, अदर सतह पे होगा, ठोस होगा और डबल होगा। यहां पर गिल्स देखने को मिलेगा, नॉन कॉर्डेटा में नहीं होगा। हमारा हार्ट आगे की तरफ होता है बच्चों, और इनके अंदर हार्ट अगर हो तो पीछे की तरफ होगा। इनके अंदर टेल वाला भाग उपस्थित होगा और यहां नहीं मिलेगा। तो ये कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट के अंदर इंपॉर्टेंट चीज रहेगी।
चलिए बच्चों, फिर ncert क्या कहती है, यूरोकॉर्डेटा सिफेलोकॉर्डेटा की बेटा बहुत इंपॉर्टेंट, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा, याद हो जाएगा। प्रोटोकॉर्डेटा की बात की जाएगी तो यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। Notochord only in larval tail, larva की पूंछ में ही देखने को मिलती है। लार्वा की पूंछ में ही अगर नोटोकॉर्ड पृष्ठ रज्जु देखने को मिलती है यूरोकॉर्डेटा में, जबकि यहाँ हेड से टेल तक मिलेगी और पूरी लाइफ मिलेगी ता उम्र। क्या ता उम्र मिलेगी इसके अंदर नोटोकॉर्ड। यहां बात करते हैं ट्यूनिसिन का आवरण है, वहां नहीं होता है। दोनों ही समुद्री होते हैं बच्चों, और सबसे महत्वपूर्ण है इनमें मेटामॉर्फोसिस होता है, इनमें लार्वा एडवांस होता है, विकसित होता है, वयस्क से ज्यादा विकसित होता है, और ये उभयलिंगी होते हैं बच्चों, ठीक है। एसाइडिया, साल्पा, डोलियोलम, हर्डमानिया, ठीक है। और यहां एक ही एग्जाम्पल दे रखा है, ब्रैंकियोस्टोमा एम्फीऑक्सस। ये सवाल तो यही पूछा जाएगा, सिफेलोकॉर्डेटा में जो पृष्ठ रज्जु है वो सिर से पूंछ तक पूरी उम्र मिलेगी, जबकि यहां केवल लार्वा की पूंछ में ही मिलेगी। चलिए साइक्लोस्टोमेट्स की बात की जाती है बेटा। साइक्लोस्टोमेट्स के अंदर जो बात की जाती है इसमें हैक फिश का जो नाम आता है, जिसे मिग्जीन कहते हैं। क्या? जिसे मिग्जीन कहा जाता है। दूसरा बच्चों इसमें बात करते हैं पेट्रोमाइजॉन। क्या? पेट्रोमाइजॉन की बात करता हूं, जिसे लैम्प्रे कहा जाता है। क्या? जिसे लैम्प्रे कहा जाता है, ठीक है बेटा। हाँ, अब जो इंपॉर्टेंट चीज क्या है बेटा, याद रखना, पेट्रोमाइजॉन है वो स्पाउनिंग को प्रदर्शित करती है बेटा। क्या स्पाउनिंग का मतलब क्या है? मछलियां जो है, मछलियों जैसे लगते हैं बेटा, ठीक है, फॉल्स फिश कहते हैं। ये बेटा समुद्र से, सी वाटर से कहां जाते हैं? फ्रेश वाटर की तरफ जाते हैं। कहां जाते हैं? फ्रेश वाटर की तरफ जाते हैं, और वहां इनकी क्या हो जाती है? डेथ हो जाती है, ठीक है। तो ध्यान रखना, सी वाटर से फ्रेश वाटर की तरफ जाएंगे जनन के लिए और मर जाएंगे, लार्वा फिर लौट कर आएगा, इसे कहते हैं स्पाउनिंग, जो केवल लैम्प्रे के अंदर देखने को मिलेगा, ध्यान रखना, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। साइक्लोस्टोमेट जो होते हैं बेटा एक्टोपैरासाइट है। क्या है बेटा? एक्टोपैरासाइट होंगे, ये इंपॉर्टेंट चीज है। और यहां 6 से 15 बेटा जो पेयर गिल्स की बात करेंगे, क्या होते हैं? गिल्स होते हैं, याद रखना बेटा, ठीक है। तो बेटा इसमें जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, एक्टोपैरासाइट होंगे, 6 से 15 जोड़ी गिल्स होंगे, पंख नहीं होते, डिवॉइड ऑफ फिन्स की बात कर सकते हैं, इनमें पंख नहीं होते हैं। क्या पंख नहीं पाए जाते हैं? युग्मित पंख की बात करते हैं, क्या होंगे? अनुपस्थित होंगे। क्लोज सर्कुलेशन होगा बेटा, क्या होता है? बंद परिसंचरण मिलेगा। क्या?
बंद परिसंचरण देखने को मिलेगा। क्या? बंद परिसंचरण देखने को मिलेगा। ये मोटी मोटी बातें साइक्लोस्टोमेट्स में आपको ध्यान रखनी होगी, है ना। तो ये साइक्लोस्टोमेट्स में बड़ी बड़ी बातें आपको ध्यान रखनी है। और उसके बाद जो हम बात करते हैं बच्चों, उसके अंदर फिश है। फिश के अंदर जो सबसे बात चीज देख सकते हैं, मोटी मोटी बात याद रखनी है, जो बात करते हैं उपास्थिल मछलियां और बात करते हैं बच्चों अस्थिल मछलियों की बात करें। ये चार्ट है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो हम बात कर सकते हैं उपास्थिल और अस्थिल में। समुद्री होती है उपास्थिल, जो अस्थिल होती है वो समुद्री और स्वच्छ जल दोनों में रहती है बेटा। यहाँ उपास्थि का कंकाल तंत्र बना होगा, मुख जो होता है नीचे की तरफ होता है। इंपॉर्टेंट चीज देखिए, पांच से सात जोड़ी गिल्स होते हैं। और अस्थिल मछलियों के अंदर जो बात करते हैं बेटा, क्या अस्थिल मछलियों के अंदर जो बात करते हैं वो चार जोड़ी गिल्स होते हैं। क्या? चार जोड़ी गिल्स होते हैं और ऑपरकुलम से ढके होते हैं। यहाँ साइक्लोइड और टीनोइड सल्क होते हैं। यहाँ ध्यान रखिए प्लेकोइड स्केल्स होते हैं, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एयर ब्लेडर नहीं होता है, जबकि यहाँ एयर ब्लेडर होते हैं जिनको हल्का बनाते हैं बच्चों। ये भी कॉल ब्लेडेड है, ये भी कॉल ब्लेडेड है, यानी हम बात करते हैं तापमान को नियत नहीं कर सकते हैं। शीत रुधिरहारी, क्या बोलते हैं? शीत रुधिरहारी कहा जाता है बेटा, ठीक है। दूसरी जो चीज में ध्यान रखना बेटा, दो चैम्बर हार्ट, यहां भी दो चैम्बर हार्ट रहेगा। और बेटा इसमें एक neet में क्वेश्चन आ चुका है, उपास्थिल मछलियों के अंदर जो बात करते हैं मेल के अंदर जो ध्यान रखना क्लैस्पर होते हैं। क्या होते हैं? क्लैस्पर होते हैं। जो मेल होती है ना शार्क, इसमें शार्क आती है, शार्क यानी मेल शार्क के पेल्विक श्रोणी पंखों के अंदर, क्या श्रोणी पंखों के नीचे क्लेस्पर छिद्र होते हैं जहां जननांग पाए जाते हैं। क्या जननांग पाए जाते हैं, ठीक है। ये विविपेरस होंगे बच्चों, इसमें शार्क आएगी, क्या शार्क याद रखना है ना, जरायुज होगी। जबकि ये कैसे होते हैं बच्चों? ओविपेरस होते हैं, अंडज माने जाते हैं। क्या अंडज माने जाते हैं, ठीक है। उसके बाद ये ncert की जो टेबल है बेटा, उपास्थिल मछलियों की और अस्थिल मछलियों की बात कर सकते हैं बेटा। क्या ये उपास्थिल के अंदर और ये अस्थिल के अंदर जो दे रखा है इसमें आप ध्यान रखिएगा। Dog fish, Pristis sawfish, great white shark, ये अच्छा है, ये सवाल आएगा। ट्राइगॉन को क्या कहते हैं? स्टिंग रे कहा जाता है। टॉर्पीडो को क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रिक रे कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, example direct match the column में पूछे जाते हैं, मैच द कॉलम में पूछे जाते हैं। जबकि यहाँ समुद्र के अंदर एक्सोसिटीज फ्लाइंग फिश है, दरियाई घोड़ा सी हॉर्स हिप्पोकैम्पस है, ठीक है बेटा। फ्रेश वाटर में लेबियो, कतला, क्लेरास, मागूर की बात करेंगे। कौन सी एक्वेरियम में यूज करते हैं fish? Betta, fighting fish, Pterophyllum, angel fish की बात की जाएगी। तो ये कुछ एग्जाम्पल है। मेन मेरे हिसाब से ये अच्छा क्वेश्चन है, ये सवाल ज्यादा पूछा जाएगा। ट्राइगोन, स्टिंग रे याद रखना, टॉर्पीडो, इलेक्ट्रिक ऑर्गन इंपॉर्टेंट है neet के लिए।
क्लियर? चलिए अंतिम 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 चीज, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, बर्ड्स और मैमेलिया में अंतर क्या होगा? अगर हम बात करते हैं एम्फीबिया जो जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं बच्चों, रेप्टिलिया के अंदर स्केल्स, स्क्यूट्स, मगरमच्छ देखो, छिपकलियों की बात करते हैं, पक्षियों में पंख होते हैं, चोंच होती है बच्चों। और मैमल्स के देखो मेमोरी ग्लैंड होगी, सी सेवन, ग्रीवा कशेरुकाएं सात, कॉर्पस कैलोसम, बॉडी हेयर और ईयर पीना इंपॉर्टेंट है। ये अच्छा सवाल बनेगा, मैमल्स के अंदर क्या कैरेक्टर है। मेमोरी ग्लैंड, स्तन ग्रंथियां, सात ग्रीवा कशेरुकाएं, कॉर्पस कैलोसम, बॉडी हेयर और ईयर पीना इंपॉर्टेंट है। यहां देखिए मॉइस्ट स्किन है, नम त्वचा होती है विदाउट स्केल। यहां बात करते हैं सांप और छिपकलियां अपनी त्वचा को छोड़ती है। और यहां ऑयल प्रीन ग्लैंड आया हुआ सवाल है, प्रीन ग्लैंड पंछियों के, पक्षियों के पूंछ वाले भाग में होता है, याद रखना, ऑयल या प्रीन ग्लैंड। यहां स्किन विथ हेयर होगा। और हम बात करते हैं टिम्पेनम, जो बाह्य कर्ण की बात करते हैं या कर्ण की बात कर सकते हैं, tympanum ear, tympanum ear, tympanum ear. जबकि हमारे अंदर हम बात करते हैं पीना होते हैं, क्या पीना होते हैं, याद रखना हमारा ही गुण है। अगर हम बात करते हैं हार्ट की, तो आप देख सकते हैं उभयचरों में तीन चैम्बर, फिर देखिए तीन चैम्बर पर मगरमच्छ के अंदर एक्सेप्शन है चार चैम्बर, पक्षियों में चार, हमारे अंदर चार। पोइकिलोथर्मल है ना, शीत रुधिरहारी, कॉल ब्लडेड, कॉल ब्लडेड, ठीक है ना, इसका मतलब क्या है, कॉल ब्लडेड है, है ना, ठंडे खून वाले, अपने तापमान को नियत नहीं कर सकते। और ये वार्म ब्लडेड कहलाते हैं, गर्म रुधिरहारी, क्या गर्म खून वाले, यानी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकते हैं। कौन? पक्षी और हम, मैमल्स, और हम बात कर सकते हैं बर्ड्स की बात करेंगे। यहां बात करते हैं बच्चों क्लोका, फ्रॉग के अंदर क्लोका छिद्र होता है, अवस्कर छिद्र होता है। यहां पर आप देख सकते हैं पक्षियों में का क्वेश्चन आ चुका है, क्रॉप और गिजार्ड, यानी संग्रहणी जो बात करते हैं भोजन का संग्रहण होता है और पेशनी होती है बच्चों। पक्षियों के अंदर क्रॉप और गिजार्ड पाया जाता है, neet का सवाल आ चुका है। यहां हेट्रोडोंट, थीकोडोंट, डाईफायोडोंट मिलेगा। और बाकी बच्चों मेंढक में हमने पढ़ाई है, गिल्स, लंग्स, स्किन है। यहां रेस्पिरेशन की बात कर रहे हैं बेटा, एयर सेक की बात कर सकते हैं बेटा, यहां लंग्स है, ठीक है। और ये हम बात करते हैं लास्ट जो स्लाइड है बेटा, है ना, ओविपेरस होते हैं, मेंढक वगैरह में बात करते हैं, बाह्य निषेचन की बात करेंगे, ये ओविपेरस है, ये भी ओविपेरस है, और यहां वीवीपेरस और एक्सेप्शन ध्यान रखिएगा, एक्सेप्शन प्लेटिपस की बात करते हैं इकिडना की, जो ओविपेरस होते हैं। मैमल्स वीवीपेरस होते हैं, प्लेटिपस और इकिडना।
ओविपेरस होते हैं, अपवाद है, प्रोटोथीरिया के मेंबर माने जाते हैं। बाकी आप सब देख रहे हैं ओविपेरस, ओविपेरस अंडज है। और ये ncert के एग्जाम्पल है बच्चों जो आपको ध्यान रखने होंगे, ठीक है। तो इसी के साथ बच्चों, हाँ, ग्रीन ग्लैंड प्रॉन के अंदर देखने को मिलती है विवेक जी। क्या ग्रीन ग्लैंड कहां मिलती है? प्रॉन के अंदर, झींगा के अंदर। तो बच्चों ये पूरी टैक्सोनॉमी का पार्ट था, थोड़ा फास्ट था, जिसके पढ़ा हुआ था तो उसको रिवाइज करने में बड़ा बेनिफिट होगा। आप इसको सुनना बेटा, जब भी हो फ्री टाइम हो तो एकदम रिवाइज हो जाएगी चीजें आप लोगों की, ठीक है। तो all the best, thank you so much, good luck.